हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो? आई होप सब सब अच्छा कर रहे होंगे। सो, आज हम मॉक टेस्ट नंबर सेवन के फंडे जानना शुरू करेंगे, ठीक है। इसके अंदर कई सारी चीज़ें हैं जो शायद आपको पता होंगी, शायद आपको पता नहीं भी होंगी। So let us start with mock test number seven. पहला क्वेश्चन हमारे को क्या रखा है कि हमारे पास एक कन्वेक्स लेंस है, फोकल लेंथ हमारे पास गिवन है उस कन्वेक्स लेंस की, और जो ये कन्वेक्स लेंस है एक्चुअली ये five times magnified real image produce कर रहा है। हमें ये बताना है कि ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कितना होगा। मुझे पता है वैसे ये तुम सब लोगों ने कर लिया होगा, तो जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी ये मैं बता देता हूँ, ठीक है। मुझे पता है निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे परसेंट बच्चों का आंसर इसमें करेक्ट आया होगा। तो हमें मैग्निफिकेशन दे दी, कितनी दे दी? फाइव। अब ये मैग्निफिकेशन पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी? ये मैग्निफिकेशन हमारी नेगेटिव होगी क्योंकि कन्वेक्स लेंस मैग्नीफाई कर रहा है, and we know that convex lens जब हमारी रियल इमेज बनाता है तो वो इन्वर्टेड बनती है। नाउ सेकंड थिंग इज, हम यहाँ पर कौन सा लेंस मेकर फॉर्मूला लगा देंगे, one by V one by U one by F वाला। हम जानते हैं मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला वी अपॉन में यू होता है, तो वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस फाइव यू। इसे हम यहाँ पर प्लेस कर देंगे। प्लेस करने के बाद जब हम यहाँ पर डेटा लिखेंगे, डेटा हमारे पास दे रखा है कि फोकल लेंथ की वैल्यू है थर्टी, तो यू की वैल्यू आ जाएगी माइनस थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। तो इसका आंसर आ जाएगा कि ऑब्जेक्ट जो हमारा पड़ा है वो थर्टी सिक्स सेंटीमीटर पर पड़ा है। Is that clear? Next, हमारे पास जो लाइट रे है वो डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है। स्पीड ऑफ लाइट हमारे को इन द रिस्पेक्टिव मीडियम्स दे रखी है one point eight ten to the power eight in the denser and in the rarer two point four ten to the power eight. हमसे पूछा गया कि क्रिटिकल एंगल क्या होगा। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना, sine critical is one upon mu relative. हम डायरेक्टली यहाँ म्यू रिलेटिव निकाल सकते हैं। क्या होगा, टू पॉइंट फोर। देखो यहाँ स्पीड्स तुम्हारे को दे रखी है, जिस मीडियम में तुम हो और जिस मीडियम के अंदर तुम जा रहे हो, तो स्पीड हमारे पास वहाँ पर गिवन है, तो हम स्पीड से डायरेक्टली निकाल सकते हैं कि speed in the rarer medium upon में speed in the denser medium. क्या ये बात क्लियर है? तो हम ये रिलेटिव म्यू निकाल सकते हैं। जब हम म्यू रिलेटिव निकाल लेंगे तो बस हमें थोड़ी सी काट छाट कर देनी है, तो हमारे पास आंसर कुछ ऐसा फॉर्म में दिखने लग जाएगा। And we know that sine critical is nothing but it is one upon mu relative. आपको इसे बस यहाँ पर रख देना है, तो ये आ जाएगा eighteen by twenty four sine critical, that is critical angle will become sine inverse of eighteen by twenty four. अब इसे चाहो तो आप काट वाट सकते हो, जैसा आपका मन करे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तीन चिंग अट्ठारह, तीन अट्ठे चौबीस, दो तिया छः, दो चौका आठ, तो आंसर आएगा साइन इनवर्स ऑफ थ्री अपॉन में four. That will be the complete solution for the following problem. Clear? Next हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्या कह रहा है, phenomena of polarization of light indicates that, हमारा जो पोलराइजेशन ऑफ लाइट है वो क्या इंडिकेट करता है कि लाइट एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है, नहीं। लाइट एक ट्रांसवर्स वेव है, यस। लाइट एक वेव ही नहीं है, गलत जवाब। लाइट है तो एक ट्रांसवर्स वेव। और light travel with a velocity of three into ten to the power eight, गलत। देखो पोलराइजेशन से आप क्या करते हो, आप जो इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है उसके एक डायरेक्शन को रिस्ट्रिक्ट करते हो। अब electric field vector transverse direction में ऐसे ऐसे ऑसिलेट करवा रहा होता है, हाँ या ना। तो जैसे मान लो हमारे पास ये अनपोलराइज्ड लाइट है, ये ऐसे इस इस डायरेक्शन में ये क्या कर रही है, ऑसिलेट कर रही है इधर उधर। अब तुमने कहा कि भाई मैं चाहता हूँ कि मेरी लाइट यूनिडायरेक्शनल हो जाए, वो बस इस डायरेक्शन में आगे ट्रैवल करे, तो तुम इन सारी चीज़ों को जितने भी ये डायरेक्शंस हैं उनको रिस्ट्रिक्ट कर देते हो after passing it through a polarizer. ठीक है, मैं कोई बेसिक डेफिनेशन भी नहीं दे रहा मैं यहाँ पर, मैं सिर्फ इतना समझा रहा हूँ जितना तुम्हारे दिमाग के अंदर बैठ जाए, क्योंकि at the end of the day उस बेसिक डेफिनेशन का फायदा ही क्या होगा जब हम एग्जाम में जाकर उसे भूल जाए। तो सिर्फ उतना याद रखते हैं जितना याद रखने की जरूरत है। पोलराइजर एक रोड प्रोवाइड करता है तुम्हारे को कि तुम यूनिडायरेक्शनल इसी रोड में जाओगे, इधर उधर जाने की कोशिश करोगे टकराओगे और तुम्हारी वो वाली वाइब्रेशंस क्या हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी, डिसिपेट कर जाएंगी। तो यहाँ पर जो हमारी वाइब्रेशन है वो ट्रांसवर्स एक्सिस में होती है। अब ट्रांसवर्स एक्सिस तो कोई सा भी हो सकता है, एक्स हो सकता है, वाई हो सकता है, जेड हो सकता है, एक्स वाई वाई जेड, बहुत सारे होते हैं थ्री डायमेंशन में। तो, तो यहाँ पर ये, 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 ये तीनों ट्रांसवर्स डायरेक्शन को वो खत्म कर देता है, सिर्फ इस डायरेक्शन में आपको जाने देता है। इससे हमें क्या पता चला, इससे हमें ये पता चला कि जो लाइट वेव है वो ट्रांसवर्स वेव है, क्योंकि पोलराइजर यही तो कर रहा है, एक ट्रां-, एक ही डायरेक्शन में आपको ऑसिलेट करने दे रहा है, एक ही ट्रांसवर्स डायरेक्शन में आपको क्या करने दे रहा है, ऑसिलेट करने दे रहा है। क्लियर? बहुत छोटी सी थ्योरी थी। इस वाले का आंसर तो सबने लगा लिया होगा, मुझे लगाने की जरूरत भी नहीं है शायद। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि consider the following statement concerning the electrons. Electrons are universe, universal constituent of the matter. Thomson received the very first Nobel Prize in physics for discovering the electron. The mass of the electron is about 1 upon 2000 of a neutron, and according to the Bohr, linear momentum of electron is quantized in hydrogen atom. देखो सुनो मेरी बात, मान लो मुझे फैक्ट नहीं पता, मान लो एक पल के लिए मैं भूल जाता हूँ कि मुझे हिस्ट्री नहीं पता फिजिक्स की, जो कि सच में नहीं पता। अब मैं इसका आंसर कैसे दूँ? इसका आंसर देने का एक ही तरीका है, तुम ये देखो वह स्टेटमेंट जो तुम्हारे कॉन्टेक्स्ट में है, जो तुम्हें पढ़ाई गई होगी कभी भी कॉलेज या स्कूल के अंदर या फिर इंस्टीट्यूट के अंदर। देखो कभी किसी टीचर ने बताया है कि इलेक्ट्रॉन यूनिवर्सल कॉन्स्टिट्यूएंट है मैटर का या नहीं है? क्या तुम्हारे टॉपिक था यूनिवर्सल कॉन्स्टिट्यूएंट? नहीं था। तो मतलब ये एक पॉसिबल आंसर नहीं होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि ये आंसर नहीं है, पॉसिबल नहीं होगा। J J Thomson received the very first Nobel Prize in the physics for discovering the electron. यार जे जे थॉम्सन ने जे जे थॉम्सन ने मॉडल ऑफ एटम दिया था, ये बात तो हम सब जानते हैं, ठीक है। अब क्या उसने फिजिक्स का पहला नोबेल प्राइज, क्योंकि इसने क्लेम कर रखा है फर्स्ट नोबेल प्राइज जीता होगा, हमें नहीं पता, ठीक है। Mass of electron is one upon two thousand then that of the neutron. इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हमें डेटा पता होना चाहिए कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है और मास ऑफ न्यूट्रॉन कितना होता है। लेकिन जो चौथी स्टेटमेंट है वो तो हमने पढ़ी है ना बोर के अंदर। भाई बोर ने हमें बताया था कि एल की वैल्यू किसके बराबर होती है, N H over two pi, it is an integral multiple of h over two pi. तो according to Bohr linear momentum is quantized in the hydrogen atom. N मतलब जो एंगुलर मोमेंटम है वो N H over two pi है, that is it is quantized. ये एन क्या है तुम्हारे पास, इंटीजर है, क्वांटाइज्ड है, ये ये इंटीग्रल मल्टीपल है किसका, h over two pi where h is the Planck's constant. तो एटलीस्ट ये तो हमने सेकंड लॉ में पढ़ा है, जब बोर मॉडल था उसका सेकंड पोस्टुलेट में हमने ये चीज़ पढ़ी है। तो ऑब्वियसली ये स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट करेक्ट स्टेटमेंट होगी। तो बाकी की सारी स्टेटमेंट भले ही वो करेक्ट है या इनकरेक्ट है मुझे नहीं पता मान लो, लेकिन ये मैंने पढ़ी स्टेटमेंट है, ये बिल्कुल एग्जैक्ट स्टेटमेंट है जो मुझे थ्योरी में पढ़ाई गई थी। तो मैं क्या कहूँगा कि भाई मेरी फोर्थ स्टेटमेंट जो है वो क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट है। क्लियर। नेक्स्ट देखो ये वाला, इस पे मार्क कर लो, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कुछ करो ना करो मगर इस पे मार्क करना ये इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि तुम्हारे पास एक प्रिज्म है जिसका प्रिज्म एंगल ए है, जब तुमने लाइट इसमें से पास करी तो जो डिविएशन एंगल निकल कर आ रहा है वो आ रहा है थर्टी फोर डिग्री का। क्लियर। अब तुमने क्या करा, आधे प्रिज्म को काटा और फेंक दिया। नॉक ऑफ का मतलब यहाँ पर हुआ अचानक से वो आधा प्रिज्म था वो अचानक से गायब हो गया, ठीक है। जैसे तुमने मूवीज वगैरह में नहीं देखा, भूत वाली मूवीज होती है उसके अंदर अचानक से चीजें गायब हो जाती है, भड़म गायब हो गई, अचानक से उत्पन्न हो जाती है। तो यहाँ पर वही हुआ कि आधा जो हिस्सा है अचानक से गायब हो गया। तो हमें जो नया डेल्टा आ रहा है वो निकालना है। अब भाई नया डेल्टा निकालना तो कुछ ज़्यादा ही आसान हो जाएगा, क्योंकि तुम्हारा सिर्फ एंगल हाफ हुआ है तो तुमने उसे हाफ कर दिया। तो इन दोनों को डिवाइड कर देना, थर्टी फोर अपॉन में delta nu that will be equal to mu minus one A and mu minus one A by two. तो डेल्टा न्यू कितना आ जाएगा तुम्हारे पास, जो डिविएशन एंगल है वो आ जाएगा सेवनटीन डिग्री। तो सफ़र है डिविएशन ऑफ सेवनटीन डिग्री, ये सिंपल सा हमारे पास आंसर आ जाएगा। क्लियर। देन हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है when the angle of incidence on a material is sixty degree the reflected light is completely polarized, the velocity of refracted ray inside the material is. कोई एक मटेरियल था, लाइट रे वहां पर आई, रिफ्लेक्ट हुई, रिफ्लेक्ट होने के बाद जब वो चली गई तो वो टोटली पोलराइज हो गई, मतलब पोलराइजेशन बाय रिफ्लेक्शन। अब तुम सोचोगे पोलराइजेशन बाय रिफ्लेक्शन हमने कहाँ पढ़ा था, ब्रिवेस्टर लॉ में। तो ब्रिवेस्टर लॉ क्या पढ़ा था, tan I P equal to mu. अगर तुम एक पर्टिकुलर एंगल पर, जिसे हम I P कहते हैं, इंसिडेंस एंगल कहते हैं फॉर द पोलराइजेशन, अगर एक पर्टिकुलर एंगल पर तुम अपनी लाइट को फेंकोगे तो ये जो पोलराइजर होगा by the method of reflection वो पोलराइज कर सकता है।
तो हम यहाँ पर कह सकते हैं क्या कि भाई जो हमारे पास एंगल दे रखा है वो कितना दे रखा है, 60 डिग्री। ये एंगल कितना दे रखा है, 60 डिग्री। ये चीज़ खत्म हो गई हमारे पास। अब म्यू की बात करते हैं। म्यू का मतलब क्या होता है, speed of light in air upon में speed of light in medium. तो speed of light in medium अगर आप निकालेंगे तो वो कितना आएगा, three into ten to the power eight upon में रूट, वो सॉरी रूट, हाँ रूट थ्री, क्योंकि टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाती है, रूट थ्री हो जाती है। तो आपके पास आंसर आएगा root three ten to the power eight metre per second. तो velocity of the refracted ray inside the material will be your option number 3। Clear. Next हमसे क्या कह रहा है कि the de Broglie wavelength lambda associated with an electron having a kinetic energy E is given by the expression. देखो ये मुझे बताने की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए क्योंकि एक्चुअली में ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला है, lambda is equal to H upon में टू एम ई का। लेकिन अगर फिर भी, फिर भी किसी को नहीं आता तो बता देता हूँ। यहाँ पर उसने किसके साथ कहा है, इलेक्ट्रॉन के साथ। काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है, हाफ एम वी स्क्वायर, ये हो गई हमारी काइनेटिक एनर्जी। ज़रा ध्यान से देखना आप। और हमें पता है P equal to H by lambda होता है, P का मतलब होता है एम वी। अब मैं यहाँ एक चतुराई वाला काम करूँगा, मैं m से मल्टीप्लाई और m से डिवाइड कर दूंगा तो मेरे पास आ जाएगा half M square V square upon में m, that is half P square upon में m। ये चीज़ क्लियर है। अब मुझे क्या करना है, P की वैल्यू निकाल लेनी है, टू एम काइनेटिक एनर्जी का अंडर रूट, उसे यहाँ पर प्लेस कर देना है। तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी h upon में under root two M kinetic energy. बात खत्म, सिंपल एज that, ठीक है ना। मगर याद रखना प्लीज, इस फॉर्मूले को रट कर रख लेना, काम आएगा तुम्हारे। कभी वो पूछेगा कि डायरेक्ट लैम्डा की वैल्यू निकालो for the given amount of kinetic energy of the electron, तो उसके अंदर डेटा जब तुम रखोगे वो आंसर आएगा ही आएगा। तो ये भी हमारा हो गया। नेक्स्ट हम क्वेश्चन करते हैं, कहाँ गया क्वेश्चन, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि there is an object which is placed at a distance of 10 centimetre from the convex lens of power 5D, find the position of the image. ये चीज़ क्लियर, हमें इमेज की पोजीशन निकालनी है। जब हमारे को एक कन्वेक्स लेंस दे रखा है जिसकी पावर क्या दे रखी है हमारे को 5D दे रखी है। सबसे पहले we know that कि फोकल लेंथ और पावर में एक रिलेशन होता है, focal length is equal to 1 upon power but in metre. अब हमें पावर दे रखी है डायो, डायोप्टर में, तो ये कितना हो जाएगा 1 अपॉन फाइव ऑफ मीटर। तो फोकल लेंथ को अगर सेंटीमीटर में निकाल सको तो अच्छी बात है, क्योंकि आंसर ही सेंटीमीटर में दे रखा है, तो 1 upon five into ten to the power two centimetre. ये बात क्लियर है। दैट इज फोकल लेंथ हमारे पास कितनी आ जाएगी बच्चों, 20 सेंटीमीटर आ जाएगी। अब हमसे क्या कहा जा रहा है, object is placed at a distance of 10 centimetre, मतलब ये हमारे पास u हो गया, तो 1 by v minus one by u equal to one by f के अंदर आपको डेटा डायरेक्टली रख देना है, 1 by v minus minus one by u equal to one by f. तो v की वैल्यू आपके पास आ जाएगी माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर डायरेक्टली कैलकुलेट करके, जिसकी वजह से हमारा ऑप्शन नंबर 1 क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ये भी खत्म हो गया।
नेक्स्ट हमसे क्या क्वेश्चन कहा जा रहा है? क्वेश्चन कहा जा रहा है in an interference experiment third bright fringe is obtained at a point on the screen with light of 700 nanometer. What should be the wavelength of the light? What should be the wavelength of the light source in order to obtain the fifth bright fringe at the same point? देखो इस पर लिख लो इंपॉर्टेंट क्यों, क्योंकि ये NCERT के अंदर as it is question given है, ठीक है, और ये क्वेश्चन हर टेस्ट सीरीज में आ रहा है। तो जब तुम्हारे को एक ऐसा क्वेश्चन दिखेगा जो हर टेस्ट सीरीज में आ ही रहा है, कांस्टेंट हो चुका है, मतलब पक्की बात है कि वो क्वेश्चन की आने की पॉसिबिलिटी बन जाती है। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर टीचर उस चीज़, उस क्वेश्चन के ऊपर बायस्ड हो रहे हैं, तो ऑब्वियसली बनाने वाला भी उस क्वेश्चन के ऊपर बायस्ड होगा कहीं ना कहीं, ये हमें ध्यान में रखना है। खैर हमसे कह रहा है कि भाई एक ही पर्टिकुलर पोजीशन पर, एक ही पर्टिकुलर पोजीशन पर हमारी दोनों फ्रिंजेस आनी चाहिए। किसके द्वारा? 700 नैनोमीटर वाली लाइट के द्वारा भी और हमारी अननोन लैम्डा वाली लाइट के द्वारा भी। कहने का मतलब है दो लाइट वेव यूज हुई, एक लैम्डा वन है, एक लैम्डा टू है, इसकी है 700 नैनोमीटर, इसकी हमारे को पता नहीं, ठीक है। एक ही पॉइंट पर इन दोनों की वजह से ब्राइट फ्रिंज बनेगी। जब आप साइमल्टेनियसली अलग-अलग करके, सॉरी, जब आप अलग-अलग करके इस स्क्रीन को इल्यूमिनेट करोगे, ठीक है, तो होगा क्या, दोनों की ब्राइट फ्रिंज यहाँ पर बनेगी, बस ऑर्डर अलग होगा। जैसे अगर मैं लैम्डा वन वाले की बात करूँ तो लैम्डा वन वाले की थर्ड ब्राइट फ्रिंज बन रही है और इसकी बन रही है फिफ्थ ब्राइट फ्रिंज। तो हमसे ये पूछा गया कि ये लैम्डा टू की वैल्यू हमारी क्या होगी, तो डायरेक्टली लिख लेना N one lambda one equal to N two lambda two. अब तुम कहोगे सर ये मैं क्यों लिखूँ भाई, खुद सोचो, यहाँ पर जो y की पोजीशन है with respect to the centre वो सेम है, मतलब y for lambda one is equal to y for lambda two, ये दोनों सेम होने वाले हैं। Y की वैल्यू क्या होती है, एन बीटा, क्या होती है, एन बीटा, तो N beta one, N one beta one, N one, N two beta two. क्या ये बात क्लियर है? देखो दोनों के लिए, सुनो मेरी बात, दोनों के लिए पोजीशन सेम रहने वाली है, तो y का फॉर्मूला दोनों के लिए सेम रहेगा। तो N one beta one equal to N two beta two, तो एन वन बीटा की वैल्यू क्या होगी, डी अपॉन में स्मॉल डी इंटू लैम्डा। अगर पहले वाले को हम देख रहे हैं, पहली वाली केस, पहली वाली वेवलेंथ को देख रहे हैं तो पहली वाली वेवलेंथ लगा दो, दूसरी वाली वेवलेंथ को देख रहे हो तो दूसरी वाली वेवलेंथ लगा दो। यहाँ से डी बाई डी दोनों में कांस्टेंट रहने वाले क्योंकि एक सेम सेटअप हम यूज कर रहे हैं, तो इसलिए ये फॉर्मूला आ रहा है N one lambda one is equal to N two lambda two. ये बात क्लियर है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर एन वन क्या है, थ्री है, लैम्डा वन कितनी है, seven hundred nanometre, lambda, lambda two निकालनी है और एन टू कितनी दे रखी है हमारे को, फाइव। यस, तो लैम्डा टू की वैल्यू हमारे पास डायरेक्टली अगर हम काट छाट यहाँ पर करेंगे तो ये सेवन एज इट इज़ रह जाएगा, सौ गया हमारे किस पे, पाँच दूनी दस, ठीक है, बीस पर आ जाएगा, तो तीन सत्ते इक्कीस और four twenty, four twenty nanometre. Okay, so four twenty nanometre which is your option number four must be the correct option. चलिए आगे बढ़ते हैं।
एक और यार देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ ये वाला question ultra ultra important question है, इसे लिख लो। क्यों अल्ट्रा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है? इनइक्वालिटी का क्वेश्चन है ये, फिर भी बता देता हूँ। कह रहा है तुम्हारे पास दो आइडेंटिकल मेटल प्लेट्स हैं एज शोन, वैसे शो तो कुछ नहीं कर रखा लेकिन ठीक है, तो दो आइडेंटिकल मेटेलिक प्लेट्स हैं आपके पास और ये दोनों ही फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखा रहे हैं for lambda A and lambda B. This is not lambda angstrom, that is this, this must be lambda A angstrom. Is that clear? मतलब आपने दो लाइट वेव वहां पर छोड़ी, जैसे मान लो ग्रीन कलर की और ब्लू कलर की छोड़ी, इज that clear? तो lambda A lambda B, lambda A जब आपने छोड़ा तो भी उसने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखाया, लैम्डा बी जब आपने छोड़ा तो भी उसने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखाया। हमसे ये बोल रहा है कि दोनों ही केसेस में कुछ आपकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकल कर आएगी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। इसे हम ए नाम देंगे, इसे हम बी नाम देंगे। ये जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है ये आपस में कैसे रिलेट होंगी, बस ये हमसे पूछा गया। चलिए शुरू करते हैं। पहले स्टेप नंबर वन तो यही है कि फॉर्मूला हम लिख लेते हैं एच न्यू माइनस फाइव। तो अगर मैं ए वाले की बात कर रहा हूं तो मैं लिखूंगा एच सी अपॉन में lambda A minus phi. Phi क्या होता है हमारा वर्क फंक्शन होता है। ऐसी के ई बी की बात कर रहा हूं मैं, क्या हो जाएगा H C upon lambda B minus phi. ये चीज़ क्लियर। अब इन दोनों को मैं कर दूंगा डिवाइड। यहां पर मेरे को एक चीज़ प्रोवाइड करी गई है कि lambda A lambda two times of lambda B है, तो kinetic energy A upon kinetic energy B that will be equal to H C upon में lambda A upon minus phi करना मत भूलना, एच सी अपॉन में two times, sorry two times ऊपर आएगा। इस लैम्डा ए को ना मिटा देना, इस लैम्डा ए को लिख देना तुम two times of lambda B. क्यों लिख रहा हूं अभी तुम्हारे को पता चल जाएगा। अब ध्यान से देखो, अगर तुम ऊपर वाले फैक्टर को देखोगे और नीचे वाले फैक्टर को देखोगे तुम्हें पता चल जाएगा ये जो वैल्यू आएगी ये लेस देन वन बाई टू आएगी। अब तुम कहोगे सर मैं नहीं निकाल पा रहा, मेरा जो कोर्स था वो बेसिक मैथ्स, इवन मैथ्स का तो था ही नहीं, मुझे कैसे पता चलेगा सर ये लेस देन वन बाई टू आ रही है या नहीं आ रही। मैंने कहा चलो ठीक है मान लो नहीं पता हमारे को। ये जो वर्क फंक्शन है, ये वर्क फंक्शन की वैल्यू आप एक काम करना, हम ज़ीरो तो नहीं ले सकते, ये तो बात पक्की होती है कि वर्क फंक्शन की वैल्यू जो होती है वो ज़ीरो कभी नहीं होती है। हमें इतना पता है अगर इस वाले फैक्टर में से इस वाले फैक्टर को माइनस करूंगा तो आंसर आना चाहिए पॉजिटिव, अदरवाइज तो काइनेटिक एनर्जी आएगी नहीं। तो मैं ये मान सकता हूँ कि वर्क फंक्शन की जो वैल्यू है वो H C upon two times of lambda B से भी कम है। क्लियर। अब एक ट्रिक यूज करेंगे हम, मान लो वर्क फंक्शन जीरो है, हाइपोथेटिकली, हाइपोथेटिकली जीरो है, होगा नहीं जीरो लेकिन हाइपोथेटिकली जीरो है, तो ये जो रिलेशन है ये कम से कम मस्ट बी सिमिलर टू और इक्वल टू वन बाय टू हो जाना चाहिए।
ये बात क्लियर है? अब एक चीज़ हम यहाँ पर ध्यान देंगे, अगर मैं मान लो यहाँ पर ये निकालना चाहता हूँ कि एक्चुअल में मेरे पास यहाँ साइन क्या है, लेस देन है, ग्रेटर है, इक्वल है, तो मैं कैसे निकाल सकता हूँ? मैं ऐसे निकाल सकता हूँ कि यहाँ वैल्यूज पुट करना शुरू कर दूँ। मैं एक वैल्यू पुट करूँ, मैं कहूँ H C by lambda B की जो वैल्यू है मेरे पास है दस, और जो मेरा वर्क फंक्शन की वैल्यू है वो है मेरे पास वन। वन भी क्या मानो तुम, ऐसे करो point zero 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 one मान लो। अरे कम माननी है ना, कम कुछ भी मान सकते हैं हम, जीरो तो नहीं मान रहे ना, एटलीस्ट सोचो, एटलीस्ट जीरो तो नहीं मान रहे। अब यहाँ पर इस आंसर को निकालने की कोशिश करो, तुम भूल जाओ कि यहाँ less than one by two था, तुम बस इस आंसर को निकालने की कोशिश करो। अगर मैं इस आंसर को निकालने की कोशिश करूंगा तो H C upon two lambda B कितना आ जाएगा, five minus zero point zero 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 one, और नीचे वाली जो वैल्यू आ जाएगी वो आएगी ten minus zero point zero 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 one. ठीक है, तो ये आंसर जो आएगा अप्रॉक्सीमेटली वन बाई टू के बराबर आएगा। अब वन बाई टू से ये बड़ा हो सकता है? कभी भी नहीं, कभी भाई नहीं, ये वन बाई टू से भाई कभी बड़ा नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि एक बात ध्यान से देखो, तुम इसमें कितना ही चेंज कर पाओगे, तुम कितना भी चेंज करके देखना, ये कभी भी फैक्टर वन बाई टू से बड़ा नहीं होने वाला। तो यहाँ से एक रिलेशन निकल कर आया कि के ई ए अपॉन में के ई बी की value less than one by two है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो हमारा के ई बी है अपॉन में टू, it is, देखो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना, it is greater than one by two. मेरे पास अभी शायद जगह खाली नहीं बच रही है, थोड़ी सी मैं देख लेता हूँ, अगर मैं थोड़ी इधर उधर हो गया तो जगह खाली बच जाएगी। तुम एक काम करना, तुम इस रिलेशन को ऐसे लिख देना, यहाँ पर से मैं इसको हटा देता हूँ, इसकी अब ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। देखो ऐसे क्वेश्चंस आएंगे और तुम फंसोगे, तो इसलिए मैं ये बात बोल रहा हूँ कि ये जो मेथड ऑफ अजम्पशंस मैं तुम्हारे को बता रहा हूँ, इसे हमेशा याद रखना कि कुछ भी वैल्यू पुट कर दो, रेलिवेंट होनी चाहिए वो वैल्यू। ऐसा ना हो कि बिजार वैल्यूज पुट कर रहे हो, रेलिवेंट तो हो, वो वैल्यू पुट करके तुम एक डिडक्शन निकाल लेना। अब यहाँ पर देखोगे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा, ये इधर चला जाएगा, तो kinetic energy A is less than one by two of kinetic energy B, that's it. ठीक है, बाकी मेरे बेसिक मैथ्स का कोर्स मैंने क्रैश कोर्स वाली उसमें डाल रखा है, तुम चाहो तो देख सकते हो। ठीक है, लेकिन फिर भी ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो जब चैप्टर करवाऊंगा तभी ये चीज़ें निकल कर आती है। आगे बढ़े, किसी का कोई भी प्रॉब्लम वगैरह हो बता देना, ठीक है, कि भाई नीचे लिख देना तो आपको बता दिया जाएगा। वैसे मुझे नहीं लगता कि इसमें अब किसी को भी प्रॉब्लम आने वाली है, ये क्वेश्चन हो चुका है। ऐसे कई सारे क्वेश्चन तुम्हारे को और देखने को मिलेंगे, तो यही टैक्टिक, यही ट्रिक आपको यूज़ करनी है इस चैप्टर के अंदर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल ट्रिक है जो मैंने यहाँ पर सिखाई। कुछ भी वैल्यूज़ रखो, रेलेवेंट हो, एंड then answer निकालने की कोशिश करो। Is that clear?
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे को क्या दे रखा है, two thin equiconvex lens each of focal length 0.2 are placed coaxially with optical center 0.5 meter apart. तो दो हमारे को देखो, दो हमारे को इक्विकॉन्वेक्स लेंस दे रखे हैं जो कि 0.5 मीटर अपार्ट है, clear. Then the focal length of the combination is, इसकी फोकल लेंथ निकालनी है। मैं इसका डायरेक्टली आपको फॉर्मूला बता देता हूँ, वन अपॉन एफ, इसे कर लो अल्ट्रा इंपॉर्टेंट पे मार्क क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है। One upon F equal to one upon F one plus one upon F two minus D F one F two. क्या ये चीज़ क्लियर है? अब यहाँ पर डी क्या होता है, distance in between the lenses. तो वन अपॉन एफ वन हमारे को कितना दे रखा है, वन बाई ज़ीरो पॉइंट टू, ये प्लस का होगा क्योंकि कन्वेक्स है, ठीक है। दूसरा भी क्या है, one upon zero point two, then minus D, D कितना दे रखा है हमारे को zero point five, then F one F two कितना है zero point two into zero point two. तो ये हमारे पास नेट एफ आना चाहिए, दैट इज टू अपॉन में zero point two minus zero point five upon में zero point two into zero point two. ये अगर हम करेंगे तो हमारे पास वन अपॉन एफ की, ये कह लो डायरेक्टली मैं एफ की वैल्यू यहाँ पर लिख देता हूँ। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो डायरेक्टली आपके पास एफ की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी minus of zero point four metre. इसे सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। सो ये हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चों, आंसर आ जाएगा। ऐसे करके हमारे को आंसर निकाल। एक और जिसे कह सकते हैं ना, एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, देखो क्या है, a beam with wavelength lambda fall on the stack of partial reflecting planes with separation d and at an angle of theta that the beam should make with plane so that the beam reflected from the successive plane may interfere constructively. बड़ी बात को छोटा बना देता हूँ। ये बीम गई, ठीक है, ये रिफ्लेक्ट हुई इस सरफेस से। हमें बस ये बताना है कि क्या ऐसी कंडीशन हो इस एंगल की, ये एंगल कितना होना चाहिए सच that, सच that कि जब ये दोनों बीम आगे जाके कहीं टकराएँगी तो ये इंटरफेरेंस प्रोड्यूस करे, और वो भी कैसा इंटरफेरेंस, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस प्रोड्यूस करे। अब इसमें मुझे पता है ज़्यादातर बच्चे अटके होंगे, ठीक है, और कुछ बच्चे होंगे जो नहीं अटके, अच्छी बात है आप अगर इस पर नहीं अटके। अब जो अटके हैं उनको मैं बता देता हूँ इसमें, इसलिए तुम थोड़ा सा परेशान हो रहे हो क्योंकि तुमने वाई डी एस सी की डेरिवेशन करना छोड़ दिया, तुमने सोचा वो इंपॉर्टेंट नहीं थी, मैं सिर्फ उसके रिजल्ट याद रखूँगा, ऐसा नहीं है। तुम एक बात बताओ, वाई डी एस सी की डेरिवेशन में पहली लाइन हमें क्या कहती है? वाई डी एस सी की पहली डेरिवेशन में हमें लाइन कहती है कि जो पाथ डिफरेंस है, कंस्ट्रक्टिव पाथ डिफरेंस है, वो एन लैम्डा के बराबर होता है, जहाँ पर एन कोई भी इंटीजर होता है, और इसका जो आंसर निकल कर आता था ये डी साइन थीटा निकल कर आता था, तुम्हें याद आएगा। अब वो डी साइन थीटा निकालने का प्रोसीजर क्या था वो मेन चीज़ है। भाई पाथ डिफरेंस का मतलब ये होता है कि किस लाइट वेव ने दूसरे के रिस्पेक्ट में ज़्यादा पाथ को कवर करा, ये मेन चीज़ है। अब मान लो ये पहली वेव है, ये दूसरी वेव है। अगर मैं पहली वेव की पाथ लेंथ देखूँ तो वो यहाँ से यहाँ तक की है, मतलब ए से लेकर बी तक की है, देन बी से लेकर सी तक की है, ये हमें ध्यान में रखना है।
और जो हमारे पास दूसरी वाली लाइन है उसकी पाथ लेंथ ये वाली है, एक यहाँ से इसे मान लो पी से लेकर क्यू, देन क्यू से लेकर आर तक, ठीक है, ये चीज़ क्लियर। अब मान लो किसने कितना ज़्यादा चला, अब ये ट्रैक की तरह होता है, जैसे रेस ट्रैक नहीं होते, ये बिल्कुल ट्रैक की तरह है, किसने कितना ज़्यादा ट्रैक कवर करा। अब वो मैं कैसे निकालूं, तो मैं हमेशा अपने बच्चों को बताता हूँ कि यार तुम उसे परपेंडिकुलर मेथड से निकाल सकते हो। तुम कहोगे सर परपेंडिकुलर मेथड कौन सा, यार तुमने एट्थ नाइन्थ में जब ज्योमेट्री थी तो वहाँ पर पढ़ा था ये मेथड, बस तुम्हें याद नहीं आ रहा, मैं याद दिला देता हूँ। देखो ये लाइन और ये वाली लाइन, इन दोनों लाइनों के बीच में सेम मतलब अगर मान लो मुझे ये वाली जो ऊपर ब्लू वाली लाइन है, मैं ये देखना चाहता हूँ कि इसके जितनी नीचे कितनी बड़ी लाइन आ जाएगी, तो मैं यहाँ ऊपर वाली लाइन से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दूंगा। अब जितनी ये लेंथ है उतनी ही ये लेंथ भी क्रिएट हो जाएगी। मैं फिर से एक बार इस चीज़ को रिपीट करना चाहूँगा, भाई तुम ये देखना चाहते हो कि ये जो दोनों लाइनें हैं, एक तो ये ब्लू वाली और एक ये येलो वाली, इन दोनों के बीच में किसने ज़्यादा लाइन लेंथ ट्रैवल करी है, किसने ज़्यादा लेंथ ट्रैवल करी है। तो तुम एक काम करना, तुम जो छोटी वाली लाइन होगी जो दिख रही है, छोटी वाली लाइन है, वहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देना, तो एक परपेंडिकुलर ऐसे ड्रॉप हो जाएगी। फिर ये वाली लाइन है, देखो छोटी सी दिख रही है, यहाँ से यहाँ नीचे एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देना, तो तुम्हारे पास कुछ ऐसा दिखने वाला एक डायग्राम सा बन जाएगा। मैं इसे इरेज कर देता हूँ यार, ठीक है, मतलब मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि डायग्राम बन कैसा रहा है, ऐसा सा एक दो ट्रायंगल से बनते हुए तुम्हारे को नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो, ये वाली जो लेंथ है, ये और ये, ये एक्स्ट्रा पाथ ट्रैवल है जो सेकंड लाइट वेव ट्रैवल कर रही है। ये बात समझ रहे हो? लॉजिकली देखा जाए तो ये एक्स्ट्रा पाथ है, तो मैं इसको नाम दे देता हूँ ई एफ जी। मुझे बस ई एफ जी की वैल्यू निकालनी है, लेकिन निकालूंगा कैसे? ये जो लेंथ दे रखी है मुझे, ये डी दे रखी है। अब एंगल निकालूंगा, देखो ये एंगल 90 डिग्री, ये एंगल 30, वो सॉरी ये एंगल थीटा है, ये एंगल कितना दे रखा है, थीटा दे रखा है। मैं बाकी सारी बेकार चीज़ों को हटा देता हूँ। ये एंगल थीटा दे रखा है, ये पिंक वाली जो लाइन थी 90 डिग्री की थी, तो ये वाली लाइन कितनी आ जाएगी, 90 माइनस थीटा। क्लियर? अब यहाँ पर से ये येलो वाली लाइन पर थोड़ा सा ध्यान देना, ये येलो वाली लाइन, अगर येलो नहीं दिख रहा तो अब दिखना शुरू हो जाएगा। ये भी 90 डिग्री है, अगर इसका इतना हिस्सा 90 माइनस थीटा है तो इतना हिस्सा कितना हो जाएगा, थीटा। इसका मतलब क्या है, ये वाली जो एंगल है ये भी थीटा हो जाएगा, और ये वाली जो एंगल है ये भी क्या हो जाएगा, थीटा एंगल हो जाएगा बाय द ज्योमेट्री।
ये डी है, ये थीटा है और ये परपेंडिकुलर है सामने वाला ई एफ, तो ये क्या हो जाएगा डी साइन थीटा, और ये भी कितना हो जाएगा डी साइन थीटा। तो जो पाथ डिफरेंस है वो कितना हो गया two D sine theta, that should be equal to N lambda. तो थीटा की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी sine inverse of N lambda upon में टू डी, ठीक है। That is your option number three जो कि करेक्ट ऑप्शन है। ऐसे करके इस आंसर को निकालना था, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा सा ना अच्छा क्वेश्चन है, अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो हर क्वेश्चन अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही अल्ट्रा अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है from the concept point of view. Next question हम पढ़ लेते हैं एक बार, क्या दे रखा है। A photon and electron have same de Broglie wavelength, ठीक है। Given that v is the speed of electron and c is the velocity of light, EE and EP are the kinetic energy of the electron and the proton, okay, PE PH are the momentum of electron and photon, then which of the following relation is correct? ये एक क्वेश्चन है जो कि कंसेप्चुअल बेसिस पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वैसे तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है न्यूमेरिकल बेसिस पर। हमसे कह रहा है कि ये हो गई काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन की, तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन कितनी होती है हाफ एम वी स्क्वायर, और ये हो गई किसकी, फोटॉन की, और फोटॉन की कितनी होती है हमारे पास एम सी स्क्वायर। ये तुम्हें याद होगा, मगर तुम्हारे को तो मास ही नहीं पता भाई फोटॉन का रेस्ट मास वगैरह डायनेमिक मास कितना होता है, तो हम इसे एज इट इज़ यहाँ पर छोड़ देंगे, हम इसे छुएंगे भी नहीं। अब हम फोटॉन की एक और फॉर्मूला लिखेंगे, कौन से वाला फॉर्मूला लिखेंगे, हम लिखेंगे E P that will be equal to H C upon में लैम्डा। अगर किसी को याद नहीं है तो मैं ये फॉर्मूला आपको एक बार याद दिला देता हूँ कि ये आया कैसे। देखो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर हम ये भी तो लिख सकते हैं, मगर मैं ये बोलना चाहूँगा लिख तो सकते हो, लेकिन तुम एम की जगह क्या लोगे, मास ऑफ फोटॉन लोगे, कौन सा मास लोगे, रेस्ट मास लोगे, डायनेमिक मास लोगे, रिलेटिव मास लोगे, है ना, रिलेटिविस्टिक मास भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, कौन सा मास लोगे ये तो बताओ। तो यहाँ फंस गए, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इस फॉर्मूले को यूज़ करना ही नहीं, इस वाले फॉर्मूले को यूज़ करना। तो हम एक चीज़ जानते हैं, देखो इस वाले फॉर्मूले को हम क्यों यूज़ कर रहे हैं, हम जानते हैं कि जो मोमेंटम होता है वो एच बाई लैम्डा के बराबर होता है, ये मोटी बात हम जानते हैं। देन हम यहाँ पर मोमेंटम को जो लिख सकते हैं फॉर the photon, वो हम एम सी लिख सकते हैं, और ई हमने क्या लिख रखा है, हमने लिख रखा है एम सी स्क्वायर। तो यहाँ पर से मैं एम सी डॉट सी कर दूंगा, एम सी का मतलब मैंने लिखा है एच बाई लैम्डा। तो अब ये एनर्जी ऑफ क्या आ गई, फोटॉन आ गई। देखो यहाँ पर मैंने एक चीज़ नहीं करी है कि भाई मैंने मास को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई नहीं करा जैसे मैंने पहले करा था। क्यों, मास का मुझे नहीं पता यार फोटॉन के, लेकिन उसकी स्पीड क्या होगी वो मुझे पता है, that is the speed of light. तो यहाँ पर इसलिए मैं ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर रहा हूँ, जगह मेरे पास कम है तो अब मैंने यहाँ पर से ये चीज़ मिटा दी। तो यहीं पर देखो तुम्हारे कंसेप्ट्स भी बिल्ड होते जा रहे हैं एक्चुअली, क्योंकि मैं मॉक टेस्ट जब सॉल्व करता हूँ तो मैं इसी तरीके से सॉल्व करता हूँ कि भाई तुम्हारे पास टोटल कंसेप्ट चला जाए।
तो ई ई ई पी हमने यहाँ पर निकाल लिया। अब हमें यहाँ पर से क्या करना है, अगर तुम कोई भी यहाँ पर क्वेश्चन देखोगे जो भी ये रेशोज वगैरह निकालने की कोशिश कर रहा है, उस रेशो के अंदर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन यूज नहीं हुआ तो जैसे तैसे करके हमें मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से छुटकारा पाना ही पड़ेगा। अब मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन से हम छुटकारा कैसे पा सकते हैं? देखो हमने अभी यही फॉर्मूला फोटॉन के लिए यूज़ करा था, क्या हम यही फॉर्मूला इलेक्ट्रॉन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं? यस। कैसे यूज़ करेंगे ध्यान से देखना। मैं लिख सकता हूँ E E is equal to half, या ऊपर ही लिख देता हूँ half M V into V, that is the momentum of photon, वो sorry electron, this is the momentum of electron into V. यहाँ तक ये बात क्लियर है? इसे मिटा देंगे। और मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन को अगर मैं लिखूं in the terms of de Broglie wavelength, what I can write, I can write it as h upon में लैम्डा। लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता? बताओ क्या लिख सकता हूँ मैं इसे? भाई we know that momentum is h upon में लैम्डा, तो ये क्या आ जाएगा, एच अपॉन में लैम्डा। अब यहाँ से सारी चीज़ें हमारी क्लियर होनी शुरू हो गई हैं, बाकी सारी चीज़ों को मैं इरेज कर देता हूँ। मान लो मैं इन दोनों की रेशो निकालना चाहता हूँ, ई ई अपॉन में ई पी, जैसा हमसे पूछा गया है, ई ई अपॉन में ई पी। हमसे एक चीज़ बोली गई है, फोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों की सेम डी ब्रोगली वेवलेंथ है, तो याद रखना ये जो लैम्डा हमने यहाँ पर लिखा है my dear students, this lambda will always be same, ये दोनों सेम होने वाले हैं। तो जब तुम यहाँ पर इसकी रेशो निकालोगे तो रेशो निकल कर आएगी v अपॉन में टू सी, जो कि कौन सा ऑप्शन है तुम्हारा, जो कि ऑप्शन नंबर वन है तुम्हारा, that will be the correct option. बाकी अच्छी एक्सरसाइज है अगर तुम लोग मोमेंटम के लिए भी ये चीज़ वेरीफाई कर सको तो, ठीक है, एक अच्छी एक्सरसाइज हो जाएगी, तुम्हें भी याद हो जाएगा कि यार यही फॉर्मूला हमारे को क्या करना है, यूज़ करना है, ठीक है। So moving to the next question. Next question हमारे को क्या कह रहा है कि there is an object which is placed at a distance 40 centimetre in the front of a concave mirror of focal length 20 centimetre, the nature of the image is. मतलब मुझे नहीं लगता कि इसका जवाब मुझे देना चाहिए, ये शायद टेंथ क्लास वाला बच्चा भी आराम से कर सकता था। लेकिन देखो कभी कभार क्या होता है, हमारी भी मेमोरी हम भूल जाते हैं कि भाई कभी पढ़ा था ये, है ना, हम भूल जाते हैं, कोई नहीं हम यहाँ पर कर लेंगे। मैं तुम्हें बता देता हूँ, जब तक मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए हूँ कोई टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। देखो क्वेश्चन हमसे कह रहे हैं कि एक ऑब्जेक्ट है जिसे हमने 40 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर रखा फ्रॉम अ कंकेव मिरर, रख दिया। फोकल लेंथ इस कंकेव मिरर की दे रखी है 20, तो इसका मतलब है सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया 40। अब जब हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या हो जाता है, 40 हो जाता है, और कोई ऑब्जेक्ट तुम सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही रख देते हो तो उसकी inverted and same length image बन जाती है। तो अगर इसकी इमेज एच, मतलब इसकी हाइट एच है तो इसकी इमेज की हाइट भी एच होगी, बस वो इन्वर्टेड बनेगी। और ये जो इमेज बनती है इसका जो नेचर होता है ये कैसा होता है बच्चों, रियल होता है। तो रियल बनी और फिर क्या बनी, इन्वर्टेड बनी, और फिर क्या बनी, सेम साइज की बनी। तो real inverted and of same size, that is your option number 1।
ये चीज़ क्लियर है, अब याद आ गया, ठीक है। तो ये याद रखना, और भी बहुत सारे केसेस होते हैं, वो सब याद रखते हुए हमारे को चलना है। वेरी इजी क्वेश्चन बच्चों, क्या दे रखा है हमारे को, हमारे को कैपिटल डी, मतलब हमसे क्वेश्चन पूछा गया कि यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है, उसमें कैपिटल डी की वैल्यू 2 मीटर है, स्मॉल डी की वैल्यू आपको दे रखी है 0.05 सेंटीमीटर। मैं इस 2 मीटर को 200 सेंटीमीटर लिख देता हूँ, एंड लैम्डा की वैल्यू दे रखी है 8.0 ten to the power minus five centimetre. हमसे ये कहा जा रहा है my dear students कि ये बताइए कि एक फ्रिंज से दूसरे फ्रिंज के बीच में जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा। क्लियर, इसे हम बीटा बोलते हैं। एक फ्रिंज से दूसरे फ्रिंज के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो फ्रिंज विड्थ जितना ही होता है, that is D lambda by D. बस आप यहाँ पर अपनी वैल्यूज़ को पुट कर दीजिए। डी की वैल्यू हो जाएगी 200, लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी 8 into ten to the power minus five, upon में स्मॉल डी की वैल्यू हमारे पास हो जाएगी 0.05। जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे ये answer in the terms of centimetre आएगा, 0.32 सेंटीमीटर आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, Bohr first orbit Bohr radius is R, पहले ऑर्बिट में बोर की रेडियस are दे रखी है, then find the radius in the third orbit. Third orbit के अंदर आपको रेडियस निकालनी है। We know that radius is directly proportional to N square. एक ही एटम के अंदर हम निकाल रहे हैं तो हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, R is directly proportional to N square by Z, वरना आपको डायरेक्टली फॉर्मूला याद होना चाहिए point five two nine N square by Z angstrom. तो मैं ये बोल सकता हूँ कि आर थर्ड अपॉन में R one that will be equal to N, N की वैल्यू लगा लेना, जब आप थर्ड ऑर्बिट में हो तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी 3, और जब आप फर्स्ट ऑर्बिट में हो तब आपके एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी my dear students, तब वो हो जाएगी 1। क्लियर, बाकी जेड की वैल्यू जितनी दे रखी है उतनी ही रहने वाली है। तो हमारे पास यहाँ पर आंसर आएगा 9, तो आर थ्री की वैल्यू आ जाएगी nine R one that is nine capital R. ये बात क्लियर है क्योंकि फर्स्ट ऑर्बिट की रेडियस आपको कैपिटल आर दे रखी है। Then हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। ये क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि आपको radius of nucleus with atomic mass number 7 is 2 fermi given है। तो radius when your atomic mass number is 7 कितनी गिवन है, 2 fermi. When your atomic mass number is 189 तो जो रेडियस होगी वो हमें निकालनी है। We know that radius is directly proportional to A to the power one by three, वरना तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला यूज कर सकते हैं R equal to R naught A to the power one by three where A R naught will be 1.2 fermi. तो यहाँ पर मैं ये बोल सकता हूँ radius at atomic number, atomic mass number 7 will be equal to 7 की पावर वन बाई थ्री, जो कि हमारे पास कितनी गिवन है, 2 फर्मी गिवन है। और यही चीज़ at A equal to 189 पर अगर मैं देखूँ तो 189 to the power one by three हमें निकालनी है, इसे मैंने x मान लिया। क्लियर, अब x की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा यहाँ पर तो जस्ट मैं ऐसे लिख सकता हूँ 2 अपॉन में x equal to seven upon में 189 to the power one upon three. Clear, cross multiply अगर हम यहाँ पर कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास क्या बचकर आ जाएगा, एक सेकंड में कलर चेंज कर लूँ। हाँ, तो x will be equal to 189 upon seven to the power one by three multiplied by 2। इसे कैलकुलेट करने पर डायरेक्टली हमारे पास आंसर, आंसर आ जाएगा 6 फर्मी। ये चीज़ क्लियर है।
तो ये आंसर आ गया हमारे पास। बस ऐसे आप अरेंज कर लीजिएगा एंड देन कैलकुलेट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है, in a Young's double slit experiment when violet light of 4358 angstrom is used, then 84 fringes are seen in the field of view, but when sodium light is used of certain velocity, uh, certain wavelength, then 62 fringes can be seen in that particular field of view. What is the wavelength of the sodium light which is being used? तो फील्ड ऑफ व्यू का मतलब बता देता हूँ। इसका मतलब है एक पर्टिकुलर हिस्से में, एक पर्टिकुलर पोर्शन के अंदर अगर आप 4358 एंगस्ट्रॉम की लाइट छोड़ते हैं तो आपको 84 फ्रिंजेस देखने को मिलती हैं। और अगर आप इसी पर्टिकुलर हिस्से के अंदर, इसी पर्टिकुलर हिस्से के अंदर एक एक्स एंगस्ट्रॉम की लाइट छोड़ते हैं जो कि सोडियम से बनी है, सोडियम के द्वारा निर्मित है, तो 62 फ्रिंजेस आपको देखने को मिलती है। आपको ये बताना है कि ये जो अननोन लाइट है इसकी वेवलेंथ क्या है। माय डियर स्टूडेंट्स, एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पर जो इसकी विड्थ है वही इसकी विड्थ भी है। तो मैं कह सकता हूँ विड्थ जो दोनों केस में है वो सेम है। विड्थ का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, number of fringes which are forming multiplied by the fringe width give you the width formula. तो मैं यहाँ कह सकता हूँ एन बीटा इज कांस्टेंट, क्योंकि वो सेम है दोनों के लिए। तो N one beta one equal to N two beta two मैं लिख सकता हूँ एंड देन यहाँ पर चीज़ों को हटा सकता हूँ। बीटा का मतलब क्या होता है, डी अपॉन में स्मॉल डी इंटू लैम्डा। पहले के बारे में बात कर रहा हूँ तो लैम्डा वन लगा दूंगा, दूसरे के बारे में बात कर रहा हूँ तो लैम्डा टू लगा दूंगा। बाकी इन दोनों को काट देना आप, तो N one lambda one N two lambda two का आपको रिलेशन देखने को मिल जाएगा। लैम्डा टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एन वन की वैल्यू आपके पास कितनी है भाई, 84 है। कितने एंगस्ट्रॉम की वो लाइट दे रखी है, 4358, हाँ 4358 एंगस्ट्रॉम की वो लाइट रे हमारे को दे रखी है। एन टू की वैल्यू हमारे को कितनी दे रखी है, 62 दे रखी है। देन जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो आंसर आ जाएगा 5904 एंगस्ट्रॉम, इसके आसपास आएगा मतलब, ठीक है। तो which is your option number 2, that will be the correct solution for the following problem, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे मूव करते हैं। देखिए क्या दे रखा है, there is a plane convex lens which is made up of a refractive index 1.6, the radius of radius of curvature of the curved surface is 60 centimetre, what is the focal length of the lens which is being used. हमें फोकल लेंथ निकालनी है लेंस की। सिंपल सा फॉर्मूला है, अगर किसी को याद है यूज कर लो, नहीं याद है मैं फिर भी बता देता हूँ। One upon F mu minus one, one upon में आर वन माइनस वन अपॉन में आर टू। अगर ये फॉर्मूला याद नहीं है, मैंने यहाँ पर लिख दिया है। यहाँ पर R one radius of curvature पहले, पहले सरफेस का है, R two radius of curvature हमारे दूसरे सरफेस का है, ये याद रखना। इसके अंदर आपको डेटा लगाना है। इसने कहा है there is a plane convex lens which is made up of a refractive index of 1.6। इसका मतलब है ये चीज़ हमारे पास कितनी आ जाएगी, 1.6 आ जाएगी, क्योंकि वो प्लेन कन्वेक्स लेंस है। प्लेन कन्वेक्स लेंस का मतलब क्या हो जाता है कि उसका एक सरफेस तो गिवन है, दूसरा सरफेस आपको गिवन नहीं है, मतलब इसकी एक रेडियस हमारे पास क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। तो जैसे ये पहली आर वन है और ये हमारी are to है, तो ये जो are to हो गई, अगर हम ध्यान से देखें ये हो गई इन्फिनिटी, क्योंकि एक प्लेन बन गई, एक लंबी सी लेंथ बन गई। क्या ये चीज़ क्लियर है सबको? तो यहाँ पर जब आप वैल्यूज़ लगाएंगे तो ये आंसर निकल कर आएगा, फार्मूला बनकर आएगा mu minus one, one upon में आर वन। तो एफ की वैल्यू आ जाएगी आर अपॉन में म्यू माइनस वन। बस देख लो क्या क्या गिवन है। देखो आर की वैल्यू गिवन है 60 सेंटीमीटर, ए, ए, म्यू की वैल्यू गिवन है 1.6, that is 0.6। इसे कैलकुलेट करेंगे सेंटीमीटर के अंदर ही हमारे पास आंसर 100 सेंटीमीटर आ जाएगा, which is your option number 2। तो धीरे धीरे फॉर्मूला भी लिखता जाऊंगा, उसे प्लीज नोट डाउन करते जाना किसी एक नोटबुक के अंदर, क्योंकि देखो ये क्वेश्चन गलत हुआ है, क्यों गलत हुआ है या फिर क्यों नहीं आ रहा, फॉर्मूला याद नहीं है, फॉर्मूला याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम मूव ऑन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है in the Bohr model of hydrogen atom the centripetal force is furnished by Coulomb attraction between the proton and electron. If A naught is the radius of the ground state of the orbit of mass m and m is the mass and E is the charge of the electron, epsilon naught is the permittivity, find the speed of electron. तो सब लोगों ने पहला बोर का पोस्टुलेट पढ़ा होगा, है ना, जिसके अंदर हम रेडियस निकाल रहे होते हैं। कैसे निकालते हैं भाई? हम ये बोलते हैं कि जो नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स है, जिस, जिस वजह से वो इलेक्ट्रॉन सर्कुलर मोशन दिखा पा रहा है around the nucleus of the atom, वो कौन मेंटेन करे हुए है? वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स मेंटेन करे हुए है। ये बात ध्यान आई। तो इसमें यही पूछा जा रहा है कि using that only, using that only आपको ये बताना है कि भाई ये जो इलेक्ट्रॉन है इसकी स्पीड कितनी है। देखो हमने कहा M V square by R, ये किसके बराबर होना चाहिए, K Q one Q two upon में आर स्क्वायर के, where Q1 and Q2 are the respective charges of electron and the net proton which are residing inside that of the nucleus. तो हम यहाँ पर क्या रखेंगे, एम वी स्क्वायर अपॉन में ए नॉट, जैसा भी है हमारे को गिवन है, क्योंकि हम पहले ही मतलब ग्राउंड स्टेट वाले, अ, इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर कंसिडर आउट कर रहे हैं। के की वैल्यू हो जाएगी one by four pi epsilon naught, Q one की वैल्यू हो जाएगी ई एंड क्यू टू की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी अगेन ई, क्योंकि हमारे पास हाइड्रोजन एटम है तो जितना इलेक्ट्रॉन उतना प्रोटॉन। ये तो आप मेरे से ज़्यादा अच्छे से जानते हैं, केमिस्ट्री के स्टूडेंट्स हैं आप लोग। अपॉन में क्या हो जाएगा हमारे पास R square which is A naught का होल स्क्वायर। हमें यहाँ पर वी की वैल्यू निकालनी है। जब आप थोड़ा सा इसे सॉल्व करेंगे, मैं ए नॉट से ए नॉट को यहाँ पर कैंसिल कर देता हूँ, one upon four pi epsilon naught M E square करके आ जाएगा एंड we square. Then आपको क्या करना है, बस दोनों तरफ आपको आराम से रूट चढ़ा देना है। अगर मैं यहाँ पर रूट चढ़ा देता हूँ तो ई स्क्वायर रूट के बाहर आ जाएगा, तो ई अपॉन में four pi epsilon naught M A naught answer आएगा, which is your option number कौन सा है, थर्ड। ठीक है भाई, ये आंसर आएगा। क्लियर। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, एक और यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का क्वेश्चन, ये आते रहेंगे, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कह रहा है in a Young double slit experiment with sodium vapour lamp of wavelength 589 nanometre, slit 0.589 millimetre apart, the angular width of the central maximum is. हमसे angular width of the central maximum पूछा जा रहा है। मैं डायरेक्टली यहाँ फॉर्मूला लिख देता हूँ। जो angular width of the central maxima हमारे पास होती है वो होती है लैम्डा बाय डी, तो साइन थीटा की वैल्यू, वो थीटा की वैल्यू आ जाएगी साइन लैम्डा अपॉन में डी, तो साइन इनवर्स लैम्डा अपॉन में डी। तो लैम्डा हमारे पास कितना दे रखा है, कहाँ गया लैम्डा, ये रहा। तो लैम्डा हमारे पास दे रखा है 589 नैनोमीटर, क्लियर। और स्लिट विड्थ दे रखी है 0.589 मिलीमीटर। देखो मैं यहाँ पर एक आदत बनाए हुए हूँ कि मैं जो भी अपनी कैलकुलेशन करूँगा उसको ज़रूर कन्वर्ट कर लूँगा, ठीक है, किसमें, मीटर में, नॉर्मल एसआई यूनिट में। तो मेरे पास साइन इनवर्स ऑफ आंसर कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट, ये कट गया यहाँ से, ये तीन आ जाएगा, ये तीन का छः हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन, ठीक है। That is your option number three will be the correct solution. Next, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे नोट डाउन कर लेना। ये कह रहा है कि भाई तुम्हारे पास थोरियम एटम है टू एट टू थर्टी टू और क्या दे रखा है नाइन्टी, और ये कन्वर्ट हो रहा है लीड में two hundred and eight and Z की वैल्यू कितनी दे रखी है एट्टी टू, ये इसमें कन्वर्ट हो रहा है। कितने अल्फा और बीटा पार्टिकल निकले? देखो पहले तो ये जो ए की वैल्यूज है ये मैं माइनस करके अंदाज़ा लगा सकता हूँ। ए की वैल्यू मैं माइनस करूंगा, स्टेप नंबर वन हमेशा ए की वैल्यू को माइनस करके बस एक अंदाज़ा लगाना कि कितने अल्फा पार्टिकल निकले या नहीं निकले। जैसे मैंने 232 को 208 में से मल्टीप्लाई माइनस करा तो मेरे पास 24 आ जाएगा। अब अल्फा पार्टिकल क्या होता है, ये होता है, इसका मतलब है अगर मैं अल्फा पार्टिकल के ए से जो हमारा डिफरेंस इन ए निकल कर आया उसे डिवाइड करूं तो मेरे पास आंसर कितना आ जाएगा 6। तो ये तो मुझे पक्का पता चल गया कि जब ये ट्रांजिशन हो रहा है, जब ये बन रहा है इस रिएक्शन में, तो यहाँ पर से छः अल्फा पार्टिकल निकले होंगे। लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो z की वैल्यू है वो 90 और फाइनल z की वैल्यू कितनी है 82। तो अगर मैं 90 में से 6 टाइम्स ऑफ ये 2 मल्टीप्लाई करके घटा दूँ तो मेरे पास आंसर आ जाएगा 78। देखो क्योंकि अगर ये छः अल्फा पार्टिकल निकाल रहा है तो इसका ए और जेड दोनों चेंज होंगे, तो इसका रिजल्टेंट जेड जो निकल कर आएगा वो आ रहा है 78, क्योंकि एक अल्फा पार्टिकल जेड की वैल्यू 2 लेकर निकल जाएगा। ऐसी छह अल्फा पार्टिकल कितने जेड की वैल्यू लेकर निकल जाएंगे, तो ये कम से कम 12 जेड की वैल्यू लेकर निकल जाएंगे। इसलिए मैंने 90 में से 12 को माइनस कर दिया तो मेरे पास आंसर आ रहा है 78। लेकिन क्या आंसर में 78 है? नहीं, आंसर में तो है 82। अब मुझे ये देखना है कि जो मैंने एक्सपेक्ट करा था और जो एक्चुअल आंसर आ रहा है उसमें कितना डिफरेंस है, क्योंकि यहीं पर घोटाला हुआ है किस वजह से, बीटा इमिशन की वजह से। तो अगर मैं देखूं फाइनल माइनस इनिशियल करके, ठीक है, तो ये मेरे पास आ जाएगा चार। अब इसका क्या मतलब हुआ, अगर तुम बीटा एमिशन को ध्यान से देखोगे तो बीटा एमिशन में क्या होता है, तुम्हारा जो न्यूट्रॉन होता है वो एक किस में टूट जाता है, तुम्हारे प्रोटॉन में टूट जाता है, एक एंटी प्रोटॉन में टूट जाता है, ठीक है, मैं एंटी प्रोटॉन को ऐसे लिख देता हूँ, और एक न्यूट्रिनो या एंटी न्यूट्रिनो में टूट जाता है। तो हम यहाँ मानकर चलते हैं न्यूट्रिनो में टूट रहा है वो। तो यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो ये जो प्रोटॉन होता है ये तो जाके फिक्स हो जाता है। कहने का मतलब है बीटा डीके के अंदर ए की वैल्यू चेंज नहीं होने वाली, क्योंकि न्यूट्रॉन भले ही टूटा लेकिन उसने प्रोटॉन के नंबर बढ़ा दिए, और जो ए होता है वो number of proton plus number of neutron दोनों लेकर बैठता है। तो अगर तुम न्यूट्रॉन कम कर रहे हो, प्रोटॉन भी सेम चीज़ सेम रेट से बढ़ा रहे हो, तो यहाँ पर ए की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आता। किसकी वैल्यू में चेंज आएगा, जेड की वैल्यू में चेंज आ जाएगा। तो यहाँ पर कम से कम तुमने चार प्रोटॉन ऐड कर दिए। तो अगर तुमने चार प्रोटॉन ऐड कर दिए, यहाँ देख रहे हो, ये देखो चार प्रोटॉन ऐड हो रहे हैं ना भाई, अठहत्तर में अगर तुम फोर ऐड कर दोगे तभी तो तुम्हारे पास बयासी निकल कर आएगा। तो इससे मुझे ये पता चल रहा है कि मेरे रिएक्शन के अंदर जब मेरा रिजल्टेंट निकलेगा, मैंने थोरियम लिखा टू थर्टी टू नाइन्टी, मैंने इसमें से छः अल्फा डीके कराए तो मेरे पास एक डॉटर न्यूक्लियाई बनकर आया एक्स, जिसकी कॉन्फ़िगरेशन है two hundred and eight and then seventy eight. अब इसमें क्या होगा, चार बीटा डीके होगा जिसकी वजह से चार प्रोटॉन यहाँ पर ऐड हो जाएगा और मेरे पास लीड बनकर आ जाएगा two hundred and eight and then seventy eight plus four eighty two. तो यहाँ पर छः अल्फा डीके हो रहे हैं और चार बीटा डीके देखने को मेरे को मिल रहे हैं। ये बात क्लियर है। देन हम आगे आएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हम इस क्वेश्चन में कह रहा है कि Bohr model of hydrogen atom, which of the following pair of quantities are quantized. कौन कौन सी ऐसी पेयर ऑफ क्वांटिटीज है यहाँ पर भाई जो क्वांटाइज्ड है? Energy, linear momentum, linear and angular momentum, energy and angular momentum. हमें पता है भाई एंगुलर मोमेंटम तो होता ही है, और फिर हमें ये भी पता है कि हर एक ऑर्बिट की, हर एक ऑर्बिट जो हम लेकर चल रहे हैं उसकी अपनी एक एनर्जी होती है। एन इक्वल टू वन की अलग, एन इक्वल टू टू की अलग, एन इक्वल टू थ्री की अलग, हर किसी की अपनी एक एनर्जी होती है। तो एक तो एनर्जी क्वांटाइज हो गई और एक एंगुलर मोमेंटम क्वांटाइज हो गया, तो ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। देन आगे आते हैं, क्या क्वेश्चन दे रखा है हमारे को, in Young double slit experiment the distance between the two coherent sources is two millimetre. मतलब स्लिट स्लिट जो दे रखी है हमारे को कि भाई स्लिट्स के बीच में जो डिस्टेंस दे रखा है वो दे रखा है two into ten to the power minus three metre. Then हमसे क्या कहा जा रहा है, the screen is at a distance of one metre. Screen का डिस्टेंस कितना हो गया, वन मीटर हो गया। Fringe width is found to be, beta की वैल्यू दे दी जीरो पॉइंट जीरो थ्री सेंटीमीटर, इसे मीटर में कन्वर्ट कर लेना, ठीक है, तो सेंटीमीटर है ना, तो जीरो Ten to the power minus two centi, ten to the power minus two से क्या कर देना, मल्टीप्लाई कर देना, आपके पास ये आंसर किसमें आ जाएगा बच्चों, मीटर में आ जाएगा। हमसे कहा जा रहा है find the wavelength of the light used. तो हमसे पूछा क्या गया है, हमसे पूछा गया है कि भाई जब आप विड्थ का फॉर्मूला लगाओगे डी लैम्डा बाई डी, इसमें ये जो लैम्डा की वैल्यू होगी, ये लैम्डा की वैल्यू कितनी होगी, बस इतना बताइए। यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में हमें स्लिट सेपरेशन दे दिया, distance in between the screen and the slit दे दिया, हमारे को फ्रिंज विड्थ दे दी। तो वो ये चाहता है कि बस लैम्डा की वैल्यू निकाले, वो तो हम आराम से निकाल सकते हैं, बीटा डी अपॉन में डी, सारे, सारा डेटा यहाँ पर गिवन है, zero point zero three ten to the power minus two, small D की value two into ten to the power minus three upon में कैपिटल डी की वैल्यू कितनी हो जाती है, वन मीटर। तो जब आप इसे लगाएँगे तो टोटल देखो तीन दूनी छः, तीन और माइनस पाँच हो जाएगा यहाँ पर आंसर, ठीक है। तो आंसर मीटर में आ रहा है हमारा, लेकिन हमें किसमें कन्वर्ट करना है, हमें कन्वर्ट करना है एंगस्ट्रॉम के अंदर। तो पहले आंसर निकाल लेते हैं, ये बनेगा तीन दूनी छः, टेन टू the power minus तीन और दो पाँच और एक छः और एक सात। मैं यहाँ पर टेन टू the power three से multiply, ten to the power three से डिवाइड कर दूँगा तो मेरे पास आएगा six thousand ten to the power minus ten metre. We know that ten to the power minus ten metre क्या होता है, एक एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है। तो आंसर कितना आ जाएगा, छः हज़ार एंगस्ट्रॉम। मतलब इसमें बस इतना याद रखना भाई मेरे कि one angstrom is ten to the power minus ten metre, और कुछ याद मत रखना, ठीक है। ये याद होना ज़रूरी है और मुझे नहीं लगता इसको बताने की भी ज़रूरत है यार, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कह रहा है कि the dependence of binding energy per nucleon with the mass number is, पहला वाला, बाकी तो कोई दिखते ही नहीं है, बाकी तो बिल्कुल इर्रेलेवेंट ग्राफ हैं, यही पहले वाला ही होता है जिसमें हमें पता ही है कौन सा होता है, फेरस आयरन आपका। Is that clear? तो ये तो बहुत ही ज़्यादा थियोरेटिकल है। बाइंडिंग एनर्जी वर्सेस जो मास नंबर है उसका ग्राफ कुछ आपको ये पहले वाला देखने को मिलता है, ये कंप्लीट थियोरेटिकल है, पहले ही बता दिया जाता है, इसे एक बार जाकर थ्योरी से देख लेना, ठीक है। जहाँ पर ए इक्वल टू फिफ्टी सिक्स आपका फेरस होता है, कह लो आयरन होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे को क्या दे रखा है, the ionization potential of hydrogen is 13.6 electron volt. Hydrogen atom in ground state are excited by monochromatic radiation of photonic energy 12.1 electron volt. According to Bohr theory, spectral line emitted by the hydrogen will be 2, 3, 4. हमसे बस ये पूछा जा रहा है कितनी स्पेक्ट्रल लाइन एमिट हो रही है। अगर आपको आयोनाइजेशन पोटेंशियल दे रखी है हाइड्रोजन एटम की, ठीक है, अगर आपको ये दे रखा है कि hydrogen atom in the ground state is excited by a monochromatic radiation of 12.1 electron volt. देखो अब यहाँ पर करना क्या है हमारे को, we know that कि भाई जो हमारा हाइड्रोजन एटम है वो ग्राउंड स्टेट में है, ग्राउंड स्टेट में है तो उसकी एनर्जी लेवल कितनी होगी, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये मानते हो। अब तुमने इसको एनर्जी दे दी कितनी, 12.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इतनी एनर्जी तुमने दी है। तो अगर मैं यहाँ पर एनर्जी को देखूं 13.6 प्लस 12.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो तुम्हारे इलेक्ट्रॉन के पास इतनी इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी क्या हो गई है, एक्स्ट्रा हो गई है। अब अगर इतनी एनर्जी एक्स्ट्रा हो गई है तो वो एक ऐसे ऑर्बिट में जा सकता है जिसके पास इतनी एनर्जी हो, मानते हो नहीं मानते? वो इसी उसी ऑर्बिट में जाएगा जिसके पास इतनी एनर्जी एग्जिस्ट करेगी। We know that energy per orbit is 13.6, मैं मॉडुलस ले लेता हूँ यहाँ पर क्योंकि मुझे सिर्फ और सिर्फ किससे मतलब है, किस ऑर्बिट में वो गया, प्लस और माइनस से मतलब नहीं है, अपॉन में एन स्क्वायर, और ये किसके बराबर हो जाना चाहिए, ये एक्स्ट्रा एनर्जी के बराबर हो जाना चाहिए। यहाँ से मैं एन की वैल्यू निकालूंगा, n will be equal to 13.6 1.51, और ये टोटल चीज़ क्या आ जाएगी बच्चों, अंडर रूट में आ जाएगी। जब मैं ये आंसर निकालूंगा तो आंसर आ जाएगा 3। तो अब यहाँ पर क्या है, मेरे पास आंसर आ रहा है n इक्वल टू 3। फिर मैं यहाँ पर लगाऊंगा n, n minus one upon में 2, इतनी स्पेक्ट्रल लाइन ये निकाल सकता है, ये फॉर्मूला याद रखना। तो 3, 3 माइनस वन अपॉन में 2 which is 3 by two into two that is 3। तो आंसर कितना आ जाएगा, 3 स्पेक्ट्रल लाइन ये निकाल सकता है। क्लियर, एन सी टू का कॉम्बिनेशन चलता है, मतलब ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि भाई इतनी लाइनें निकल जाती हैं। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है, the distance between the first and the sixth minima in a diffraction pattern of a single slit is 0.5 millimetre. Okay ठीक है, the screen is 0.5 metre away. Okay, if wavelength of the light used is 5000 angstrom then the slit width will be. ठीक है, तो हमसे पूछा जा रहा है, बस आप ये बताइए स्मॉल डी की वैल्यू क्या होगी, स्लिट विड्थ पूछी गई है। अगर आपको डेटा में क्या-क्या गिवन है पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ क्योंकि काफ़ी लंबा चौड़ा क्वेश्चन है। हमारे को डेटा में गिवन है कि भाई in the following diffraction pattern the distance in between the first and the sixth minima, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं first and the sixth minima के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना दे रखा है, 0.5 मिलीमीटर। देन हमसे क्या बोला गया है, the screen is 0.5 metre away, तो कैपिटल डी की वैल्यू कितनी दे रखी है, 0.5 मीटर। देन हमसे कहा गया है कि वेवलेंथ जो हम यूज़ कर रहे हैं वो कितनी यूज़ कर रहे हैं, 5000 एंगस्ट्रॉम वेवलेंथ हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं बच्चों, यूज़ कर रहे हैं। अब अगर तुम ध्यान दोगे तो मैं तुम्हें एक फॉर्मूला बताता हूँ, तुमने ये फॉर्मूला मतलब पढ़ा ही होगा कि भाई द जो हमारी आ, कह लो क्या कहते हैं उसे, फ्रिंज प्लेसमेंट होती है, वाई, वाई की value, fringe placement y is equal to n beta that is n d lambda upon में क्या है, स्मॉल डी। ये बात तुम्हारे को ध्यान में आएगी। तो ये हमारी फ्रिंज की पोजीशन है, पोजीशन, पोजीशन ऑफ फ्रिंज। अब इसने कहा पहली और छठी पोजीशन के बीच का जो डिफरेंस है वो आपको दे रखा है। तो मैंने यहाँ पर क्या करा बच्चों, मैंने कहा कि ये मेरी पहली पोजीशन है, ये मेरी छठवीं पोजीशन है, इन दोनों के बीच का जो ये डिफरेंस है ये मेरे को दे रखा है। तो मैंने यहाँ पर इस डिफरेंस को निकालने के लिए छठवीं में से पहले की पोजीशन को माइनस कर दिया, तो n equal to six में से n equal to one minus हो जाएगा, तो सिक्स डी लैम्डा अपॉन में d minus one d lambda upon में स्मॉल d, तो आ जाएगा फाइव डी लैम्डा अपॉन में स्मॉल d। तो ये मेरे पास डेल्टा वाई निकल कर आ जाएगा, जिसे हम x बोल रहे हैं प्रैक्टिकली। अब क्या करना है, बस वैल्यू पुट करनी है। x की वैल्यू दे रखी है zero point five ten to the power minus three, then equal to five, capital D की वैल्यू दे रखी है पॉइंट फाइव, देन हमारे पास लैम्डा की वैल्यू कितनी दे रखी है भाई, लैम्डा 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 पाँच हज़ार एंगस्ट्रॉम है, तो ten to the power minus ten upon में स्मॉल डी, स्मॉल डी निकालना है हमारे को। देन क्या करना है, बस इसे कैलकुलेट कर लेना है। कैलकुलेट करोगे तो आंसर आएगा two point five ten to the power minus three, और ये भी जो आंसर आएगा तुम्हारा मीटर में आएगा, क्योंकि हमने टोटली चीज़ें मीटर में कन्वर्ट कर रखी थी और आंसर किस में दे रखा है, मिलीमीटर में। तो two point five millimetre will be your correct solution. यहाँ तक ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है energy required to remove an electron from an aluminium surface is 4.2 electron volt, ठीक है। If light of 2000 angstrom is incident on the surface, the velocity of the fastest electron ejected from the surface is, okay. Photoelectric effect का क्वेश्चन है, velocity of the fastest electron ejected. हम यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी इक्वेशन का यूज करेंगे। Kinetic energy will be equal to h nu minus h nu naught, which is the कह सकते हो work function of the following system. तो हमें ये v की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि जो भी इलेक्ट्रॉन निकल कर आएगा उसके पास इतनी काइनेटिक एनर्जी होगी और इतनी वेलोसिटी होगी। तो हमसे पूछा गया the velocity of the fastest electron ejected from the surface. हमारे पास न्यू कितना दे रखा है, 2000, तो h इंटू सी अपॉन में लैम्डा, लैम्डा को आपको यहाँ रखना है 2000 एंगस्ट्रॉम, माइनस वर्क फंक्शन कितना दे रखा है 4.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसे चाहो तो कन्वर्ट कर देना 1.6 ten to the power minus nineteen से मल्टीप्लाई करके। H प्लैंक्स कांस्टेंट है 6.63 ten to the power minus thirty four, C की वैल्यू है 3 into ten to the power eight, half m, m की जो वैल्यू है वो होगी 9.1 ten to the power minus thirty one K G for electron and v square. V की वैल्यू आपको निकालनी है, बहुत लंबी चौड़ी कैलकुलेशन हो जाएगी। To make the calculation very straight forward over here you can use is, सब कुछ यहाँ कैलकुलेट कर लेना, तो वेलोसिटी की वैल्यू आपके पास आ जाएगी Lump sum lump sum ten to the power six के ऑर्डर की, या कह लो हाँ ten to the power six order की आ जाएगी मीटर पर सेकंड करके। तो ये यहाँ पर सारी चीज़ें लगा कर देख लेना, मैंने तो पहले ही लगा कर देख ली थी क्योंकि इतना बड़ा क्वेश्चन यहाँ पर तो मैं सॉल्व करने वाला नहीं। तो इसके मतलब है कि मेरा जो आंसर बनकर आएगा वो कितना आ जाएगा, none of the following above आ जाएगा। कैलकुलेटर का यूज़ करें और आंसर निकाल कर एक बार चेक ज़रूर करें, ठीक है। देन आगे बढ़े, आगे जो हमारे को क्वेश्चन दे रखा है, अरे बढ़ जा, हाँ बढ़ गया, ठीक है। आगे जो क्वेश्चन दे रखा है वो क्या दे रखा है कि the frequency of a photon having energy 100 electron volt is, भाई ये बताओ अगर एक फोटॉन की एनर्जी 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। We know that E is equal to क्या होता है, एच न्यू के बराबर होता है। तो यहाँ nu 100 electron volt upon H, ठीक है, ये रखेंगे तो इसे बस हमारे को कैलकुलेट कर लेना है। तो ये 1.6 से 3 से कट जाएगा, नहीं 2 से कट जाएगा ये, तो ये आ जाएगा 2.42 ten to the power minus नहीं प्लस सिक्सटीन, क्योंकि ऊपर के, हाँ ठीक है, हर्ट्ज, ठीक है। तो ये आ गया 2.42 ten to the power sixteen hertz, which is your option number 2। The question says कि the optical path of a monochromatic light is same if it is goes through 4 centimeter of glass और 4.5 centimeter of water. अच्छा, if refractive index of glass is 1.53, the refractive index of water is। देखो ये क्वेश्चन एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, क्यों मैं बताता हूँ। हमसे पहली बात है ऑप्टिकल पाथ लेंथ की बात करी गई है। क्या होता है ऑप्टिकल पाथ लेंथ? तुम ये मानकर चलो कि भाई मैंने क्या करा, तुम्हारे को एक कीचड़ भरे कीचड़ भरे स्वाम्प में कहा कि दौड़, कितना दौड़ सकता है दौड़, है ना। मैंने एक टाइमर लगा दिया, मैंने देखा तुम यहाँ से यहाँ तक गए, एक सर्टेन स्पीड से गए, तुमने यहाँ पर डिस्टेंस कवर करा, let us say x, is that clear. अब मैंने क्या करा, मैंने कहा चल ठीक है बाहर निकल अब, और तुम्हारे को एक सपाट बढ़िया वाली रोड दे दी जिसके ऊपर एथलीट दौड़ते हैं। मैंने कहा कि दौड़ भाई, अब तू कितना दौड़ सकता है। तुम दौड़े, बहुत तगड़ी तरीके से दौड़े, लेकिन मेरे हाथ में टाइमर है, मैंने तुम्हें समय उतना ही दिया जितना समय मैंने तुम्हारे को स्वैम्प में रहने के लिए दिया था, कीचड़ में रहने के लिए दिया था। उतने ही समय में देखा मैंने यार कि तुम कितना दौड़ गए। उस पर्टिकुलर पाथ लेंथ को हम ऑप्टिकल पाथ लेंथ कहते हैं। मतलब हमारी जो लाइट है, हमारी जो लाइट है वो हवा के अंदर कितना दौड़ लेगी, कितना डिस्टेंस कवर कर लेगी, उतने ही अमाउंट ऑफ टाइम में, जितने अमाउंट ऑफ टाइम में वो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस कवर कर रही है किसी एक मीडियम के अंदर, उसे हम कहते हैं ऑप्टिकल पाथ लेंथ। ये बहुत ध्यान से समझ लेना, इसे चाहो तो रिवाइंड कर करके देख लो, यही इसकी एक बेसिक डेफिनेशन हो जाती है। अब हम यहाँ पर क्या कहेंगे, हमने कहा कि ऑप्टिकल पाथ लेंथ निकाले तो निकाले कैसे, मैं तुम्हारे को बताता हूँ। देखो म्यू का मतलब क्या होता है, speed of light in air upon speed of light in medium. Speed of light distance के पर्याय है, डिस्टेंस अपॉन में time in air upon distance upon में टाइम इन मीडियम। तो अब टाइम तो सेम रहेगा दोनों जगह, तो मैं लिख सकता हूँ distance in air distance in medium. तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ distance travelled in air is distance travelled in medium multiply by mu. ये हमारे पास ऑप्टिकल पाथ निकल कर आ गया, the distance which is being travelled by the light in air for the given amount of time as that it have taken in the medium itself to cover a certain distance x। ठीक है, जाने तो सारी इंग्लिश की बातें, सब बेकार की बातें हैं, ठीक है, वही मैं चमका रहा हूँ तुम लोगों को ये दिखा कर कि देखो फटाफट से कैसे मैं इंग्लिश में डेफिनेशन बना देता हूँ। मेन बात तो ये है तुम्हारे को ये निकालना है, है ना। अब हमने यहाँ पर क्या करा, हमने बोला, स्टेटमेंट बोली, if it goes through 4 centimetre of glass और 4.5 centimetre of water, if the refractive index of glass is इतना, then refractive index of water is. देखो ये जो ऑप्टिकल पाथ है ये दोनों केसेस के लिए सेम है, चाहे वाटर के लिए ले लो या फिर तुम ले लो आ, इसके लिए ग्लास के लिए। तो अगर ये दोनों के लिए सेम है तो मैं लिख सकता हूँ glass multiply distance moved in glass, water multiply distance moved in water. ये चीज़ क्लियर। तो म्यू ऑफ वाटर मुझे निकालना है, म्यू ऑफ ग्लास मुझे गिवन है, कहाँ है 1.53, डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन ग्लास भी मुझे गिवन है, कितना गिवन है 4 सेंटीमीटर, ठीक है। वाटर के अंदर कितना डिस्टेंस गिवन है मुझे 4.5 सेंटीमीटर। ये क्लियर, बस क्रॉस मल्टीप्लाई करके आंसर आ जाएगा। तो ये एक्सप्रेशन मेरे पास देखने को मिल रहा है। अगर मैं इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करता हूँ नियर अबाउट तो 1.36 का आंसर आ जाएगा। That should be equal to your option number 2। Clear. Next question पर हम आगे बढ़ेंगे। क्या कह रहा है हमसे कि in which of the following decay, in which of the following decay element does not change. मतलब एलिमेंट की ए की और जेड की वैल्यू चेंज नहीं होती, किसमें नहीं होती? देखो बीटा डीके में भी होती है, अल्फा डीके में भी होती है, सिर्फ गामा डीके ऐसा होता है जिसके अंदर फोटोनिक डिस्चार्ज देखने को तुम्हारे को मिलता है, फोटॉन्स भागते हैं, तो उसके अंदर ए और जेड की वैल्यू चेंज नहीं होती है। तो कौन सा आंसर आ गया? सिर्फ और सिर्फ गामा डीके आ गया। क्लियर। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है कि भाई there is an alpha particle of energy 5 mega electron volt, it is scattered through 180 degree by a fixed uranium nucleus. The distance of closest approach is in order of. एक तो पहले ये देखो पूछा क्या गया है, ऑर्डर ऑफ, तुमने नहीं लगता कि भाई ये मैंने पढ़ा था फर्स्ट चैप्टर के अंदर order of a digit, order of, order of का मतलब क्या होता है, टेन की पावर, टेन की पावर। देखो तभी आंसर तुम्हारे को टेन की पावरों में दिया गया है। और क्वेश्चन में कंसेप्ट कहाँ से पूछा गया है, क्लोजेस्ट डिस्टेंस ऑफ अप्रोच से। सबने रदरफोर्ड का मॉडल तो पढ़ा ही है। तो अभी हम यहाँ पर एक फॉर्मूला लगाएंगे। हमने कहा क्लोजेस्ट डिस्टेंस ऑफ अप्रोच कैसे होगा, ये हमारा न्यूक्लियस है, ये हमारा अल्फा पार्टिकल है, कितनी पास तक अल्फा पार्टिकल हमारा पहुंच पाएगा उसे हम कहते हैं closest distance of approach. Is that clear? तो यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखूं, जब इन दोनों के बीच का distance closest distance of approach होगा, इन दोनों के बीच में सबसे ज़्यादा maximum amount of electrostatic force of repulsion लग रही होगी। तो मैं यहाँ पर एक चीज़ वो कंसिडर आउट करूंगा। दूसरी चीज़ मैं ये कंसिडर आउट कर सकता हूँ कि सारी की सारी जो मेरी एनर्जी है, जो alpha particle as an kinetic energy लेकर चला था, वो सारी की सारी एनर्जी कन्वर्ट हो जाएगी किसके अंदर, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन एनर्जी में। तो मेरा अल्फा पार्टिकल यहाँ से चला भागता हुआ बहुत तगड़ी वेलोसिटी से, फिर यहाँ आके मोमेंटरली वो हॉल्ट पर आ जाएगा। हॉल्ट पर आने के बाद क्योंकि वो सिस्टम के साथ इंटरेक्ट कर रहा है तो उसकी इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन एनर्जी बनेगी, कन्वर्ट हो जाएगी। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि भाई अगर मेरी total kinetic energy electrostatic potential energy में कन्वर्ट हो गई के Q one Q two upon में आर, तो ये जो आर होगा या कह लो ये जो डी सी तुम लोग लिख रहे हो, क्लोजेस्ट डिस्टेंस ऑफ अप्रोच लिख रहे हो, इसे हमारे को निकालना है, क्योंकि ये दोनों देखो आपस में सिर्फ और सिर्फ इतनी दूरी पर होंगे सच that कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ रिपल्जन इतनी ज़्यादा मैक्सिमम हो जाएगी कि इसे अंदर फर्दर पेनिट्रेट करने नहीं देगी। उस केस के अंदर क्या होता है, ये जो हमारा अल्फा पार्टिकल है ये यहाँ पर थम जाता है, थम जाता है तो सारी एनर्जी कहाँ चली गई, सारी काइनेटिक एनर्जी जो वो लेकर आया था वो पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई। तो हमें ये डीसी की वैल्यू निकालनी है। डीसी की वैल्यू आ जाएगी के Q one Q two upon में हाफ एम वी स्क्वायर। देखो क्या क्या गिवन है, अल्फा पार्टिकल की energy five mega electron volt given है, मतलब ये जो एनर्जी वो लेकर चल रहा है वो हमारे को गिवन है five mega ten to the power six electron one point six ten to the power minus nineteen, five mega electron volt. Charge number one और charge number two, charge number one एक अल्फा पार्टिकल है, alpha particle H E four two होता है, दैट इज इसके अंदर जो चार्ज होता है वो टू ई का होता है। तो हमने कहा जो चार्ज नंबर वन है उसका चार्ज है टू ई। चार्ज नंबर टू वो किस न्यूक्लियस से आकर टकराने वाला है, वो यूरेनियम न्यूक्लियस से आकर टकराने वाला है। यूरेनियम न्यूक्लियस के पास कम से कम बानवे प्रोटॉन्स होते हैं न्यूक्लियस के अंदर, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं भाई इसका जो चार्ज होगा वो नाइन्टी टू ई होगा। तो यहाँ पर के की वैल्यू आपको लगानी है nine into ten to the power nine. Is that clear? मैं इसे one by four pi epsilon naught में तोड़ने नहीं वाला। जब आप ये सारी की सारी वैल्यूज यहाँ पर लगाएंगे तो आपके पास एक एग्जैक्ट नहीं, मतलब लमसम लमसम जो आंसर बैठेगा वो बैठेगा five point थ्री के आसपास बैठेगा, मतलब मेरा तो इतना ही बैठ रहा है, माइनस फोर्टीन मीटर। तो जो आपका ऑर्डर ऑफ आ जाएगा यहाँ पर वो आएगा, देखो five point three ten to the power minus fourteen metre, order of centimetre में चाहिए तो मीटर को कन्वर्ट कर लेना सेंटीमीटर में, तो ये ऑर्डर ऑफ आ जाएगा ten to the power minus twelve, which is your option number three, ये आंसर आएगा। देन हमसे कहा जा रहा है when the forward bias voltage of a diode is change from 0.6 volt to 0.7 volt, the current changes from 5 milliampere to 15 milliampere, then its forward biased resistance is। ठीक है, तो फॉरवर्ड बायस्ड अगर रेजिस्टेंस की बात करें, मैं डायरेक्टली फॉर्मूला निकाल देता हूँ, that will be change in voltage upon में चेंज इन करंट। सारी चीज़ें हमारे पास गिवन है, चेंज गिवन है हमारे पास वोल्टेज का 0.6 टू 0.7, तो 0.7 माइनस 0.6, और हमारे पास करंट का चेंज भी गिवन है 5 टू 15, तो फाइनल 15 इनिशियल 5, देन मिली को ऐसे लिख देंगे, मिली को भूलना मतलब मिली को कन्वर्ट करना यहाँ पर मत भूलना, उसे ten to the power minus three कर देना। जब आप इसे कैलकुलेट करोगे तो आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, 10 ohm, which is your option number 3। Clear. Then हमसे क्वेश्चन दिया जा रहा है, a particle of mass 1 milligram has same wavelength as an electron moving with velocity 3 into ten to the power 6 metre per second, the velocity of the particle is. एक पार्टिकल है जिसका मास 1 मिलीग्राम है, तो हमने कहा कि let us say we are having a particle of M dash जिसका मास हमारे पास कितना दे रखा है, 1 मिलीग्राम दे रखा है। फिर उसने बोला कि it has the same wavelength as that of electron moving with a particular velocity of 3 into ten to the power 6 metre per second. इसकी जो वेवलेंथ है वो इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ के बराबर है जो कि इस पर्टिकुलर स्पीड से चल रहा है, जो हमें दे रखी है 3 into ten to the power 6। हमसे पूछा गया कि जो वेलोसिटी है इस पार्टिकल की वो वेलोसिटी कितनी होगी, बस ये बताइए। देखिए अगर मैं बात करूं लैम्डा का मतलब क्या होता है, एच अपॉन में पी, दैट इज एच अपॉन में एम वी। क्योंकि दोनों की वेवलेंथ सेम है तो मैं ये कह सकता हूँ एच अपॉन में M dash V dash of the particle, H upon में M V of the electron. यहाँ पर मैं कह सकता हूँ एच से एच कट जाएगा, M dash V dash equal to M E V E. फिर मैं लिख सकता हूँ कि जो हमारा पार्टिकल है we dash, जो उसकी वेलोसिटी हमारे पास निकल कर आएगी वो होगी M E V E upon में क्या हो जाएगा बच्चों, एम डैश हो जाएगा। सारा डेटा बस यहाँ पर हमें रख देना है। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन हमारे को याद होना चाहिए, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन उन्होंने खुद ही गिवन कर रखी है, मास ऑफ द पार्टिकल हमारे पास गिवन है। तो अब कोई मुझे बता सकता है कि इसका आंसर कितना आ जाएगा? देखो मिलीग्राम को कन्वर्ट करना मत भूलना, अगेन मैं बता रहा हूँ। तो जब आप लोग इसका आंसर निकालेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा लगभग लगभग तीन निम सत्ताईस, two point seven ten to the power, ये सब कुछ करा calculate, minus eighteen, that is your option number 3। ये चीज़ क्लियर है।
The following question says volume of the nucleus is directly proportional to, volume radius के प्रोपोर्शनल होती है, रेडियस के क्यूब के, क्योंकि देखो हम स्पेयर लेकर चलते हैं, जो हमारा न्यूक्लियस होता है ना उसे हम कहते हैं four by three pi r cube का एक स्पेयर है जिसकी volume four by three pi r cube है, मानते हो? तो अब हमें पता है कि भाई जो रेडियस होती है वो होती है a to the power one by three के प्रोपोर्शनल, तो वॉल्यूम हो जाएगी ए की पावर वन बाई थ्री की भी होल क्यूब के proportional, that is it is proportional to a to the power one which is your option number one. ये तो बेसिक थी। Next, potential in depletion layer is due to electron, electron की वजह से नहीं होता, होल्स की वजह से भी नहीं होता, फॉरबिडन बैंड ये तो कोई सेंस ही नहीं बन रहा। जो हमारी पोटेंशियल होती है डिप्लीशन लेयर के अंदर वो हमेशा बच्चों आयंस की वजह से होती है। देन नेक्स्ट पर हम पूछ-, बा-, बात करेंगे, the power obtained in a reactor of uranium 235 disintegration is 1000 kilowatt. अरे बाप रे, the mass decay of uranium 235 per hour is, हमसे पूछा जा रहा है कि मास डीके कितना होगा। देखो we know from the theory that E equal to क्या होता है, एम सी स्क्वायर होता है। तो मतलब अगर मान लो मैं एक एम अमाउंट ऑफ मास को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर दूं, एनहाइलेट कर दूं, तो उससे इतनी ई अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलेगी। अगर मैं इस दोनों तरफ डेरिवेट कर दूं तो ये आ गया मेरे पास रेट ऑफ मास, ठीक है, ये मास डीके होता जा रहा है और मुझे एनर्जी देता जा रहा है। यहाँ पर मेरे पास क्या है, ये एनर्जी आ रही है per unit time which is the power develop. कितनी पावर दे रखी है, एक हज़ार किलो वॉट। Is that clear? अब एक हज़ार किलो वाट को देखो तो एक हज़ार किलो का मतलब क्या होता है, हज़ार, वॉट का मतलब क्या होता है, जूल पर सेकंड। अब जूल पर सेकंड में आंसर मुझे दे रखा है, लेकिन मुझसे पूछा गया है पर आवर का आंसर आप बताइए। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं कहूंगा एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं, तो एक सेकंड के अंदर कितना हुआ, one by thirty six hundred of hour. तो अब मैं इस सेकंड को आवर्स में कन्वर्ट कर लूंगा, that is one thousand into one thousand. थोड़ा सा लंबा काम है लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, थर्टी सिक्स हंड्रेड जूल अपॉन में आर। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा one thousand into one thousand into thirty six hundred joule upon में hour is equal to D M by D T की वैल्यू निकालनी है। सी की value three into ten to the power eight का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो D M by D T की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर आ जाएगी कम से कम नहीं कम से कम कितनी, फोर्टी माइक्रोग्राम्स। ठीक है, कैलकुलेट करोगे तो फोर्टी माइक्रोग्राम आपका आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है the work function of a substance is four point zero electron volt, the longest wavelength of the light that can cause the photoelectric emission from the substance is approximately। हमें वर्क फंक्शन दे दिया है, कितना दे दिया, फोर पॉइंट जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे दिया। कह रहा है कि सबसे लंबी वेवलेंथ क्या हो सच दैट कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जस्ट शो हो सके। अब वो कौन निकाल कर देगा, वो हमारे को वर्क फंक्शन निकाल कर देगा। भाई वर्क फंक्शन से हमें पता चलता है देखो मैं तुम्हें बताता हूँ वर्क फंक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, एच न्यू मिनिमम, मतलब ये मिनिमम अमाउंट ऑफ, अ, वे, अ, फ्रीक्वेंसी जो हम दें एक पर्टिकुलर सरफेस को सच that वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखा सके, ये वो वाली फ्रीक्वेंसी हो गई। जो फ्रीक्वेंसी होती है वो लैम्डा के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, तो अगर फ्रीक्वेंसी कम हुई तो लैम्डा बढ़ जाएगा। तो मैं इसका फॉर्मूला ऐसे भी लिख सकता हूँ, H C by lambda max या लैम्डा सबसे बड़ा, और वैसे भी उसने पूछा भी यही है लॉन्गेस्ट वेवलेंथ, तो यह हो जाएगी ये लॉन्गेस्ट। तो यहाँ लैम्डा लॉन्गेस्ट अगर मैं लिखूंगा that will be H C upon में फाइव, एच का मतलब six point six three ten to the power minus thirty one, ठीक है, सॉरी थर्टी फोर, सी की value three into ten to the power eight और फाइव की वैल्यू कितनी दे रखी है फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बस अब हमें इसे कैलकुलेट करना पड़ेगा। देखो क्योंकि आंसर नैनोमीटर में दे रखा है तो इसे नैनोमीटर में हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। जब आप लोग ये करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा 310 नैनोमीटर के आसपास का आंसर आ जाना चाहिए। That is your option number three must be the correct option. ठीक है, कैलकुलेट आपको खुद करना पड़ेगा, उतना समय यहाँ पर हम बर्बाद नहीं कर सकते। कह रहा है the end product of the decay thorium 232 90 decay कर गया लीड 208 82 में, कितने पार्टिकल यहाँ पर एमिट हो रहे हैं अल्फा एंड बीटा रिस्पेक्टिवली। देखिए सबसे पहले हमें स्टेप नंबर वन क्या करना है, स्टेप नंबर वन यही है कि आपको जो ये ए की वैल्यू है फाइनल और इनिशियल माइनस करके देख लीजिएगा। 232 माइनस 208 मुझे मिल जाएगा 24। अब मुझे पता है एक हीलियम पार्टिकल के अंदर जो ए की वैल्यू होती है वो होती है 4, तो इसका मतलब है अगर मैं यहाँ 24 को देखूँ तो मैं ये बोल सकता हूँ 24 divide by this 4 gives me 6। इसका मतलब है थोरियम से लीड बनने के लिए कम से कम इसे 6 अल्फा पार्टिकल को निकालना पड़ा, लेकिन जैसे ही मैं 6 अल्फा पार्टिकल निकालूंगा उससे मेरे जेड की वैल्यू भी चेंज हो जाएगी। अब यहाँ पर एक हीलियम पार्टिकल के पास जेड की वैल्यू 2 होती है, तो 6 हीलियम पार्टिकल जब निकल जाएंगे तो उनके पास कितनी जेड की वैल्यू होगी, 12 होगी। तो 90 माइनस 12 आपको आंसर दे देगा बच्चों 78। अब हमसे क्या कहा गया, हमसे कहा गया कि भाई आपका तो लीड बनाए, लीड होता है जिसका z की वैल्यू कितनी है 82। अब यहाँ पर बीटा डीके भी तो हो रहा है, अगर हम बीटा डीके को देखें तो बीटा अपने एक न्यूट्रॉन को प्रोटॉन और एंटी प्रोटॉन में कन्वर्ट करवा देता है, जिसकी वजह से जो z की वैल्यू होती है वो चेंज नहीं होती। ये बात समझ आई, ओवरऑल z की वैल्यू चेंज नहीं होती, a की वैल्यू बढ़ जाती है। तो हम यहाँ पर ध्यान से देखें, जो आंसर मेरे पास आना चाहिए था वो था 78, आंसर क्या आ रहा है 82। अगर मैं इन दोनों को माइनस कर दूंगा 78 और 82 को, तो मेरे पास आंसर आएगा 4। इसका मतलब है मेरे पास कम से कम ऐसा हुआ है इस रिएक्शन के अंदर कि 4 बीटा डीके हुए हैं, जिसकी वजह से जो मेरे ए की वैल्यू थी जो घट रही थी 78 हो रही थी, वो बढ़कर कितनी हो गई है अब एट्टी टू हो गई है। तो कम से कम आंसर मेरे पास कितना होना चाहिए, छः अल्फा पार्टिकल एंड चार beta particle, which is your option number one. ये बात क्लियर है सबको? देन हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है कि भाई the total energy of an electron in the first excited state is minus three point four, the kinetic energy in this state. देखो टोटल एनर्जी तुम्हारे को दे रखी है, कितनी दे रखी है, माइनस थ्री पॉइंट फोर, और तुमसे काइनेटिक एनर्जी पूछी जा रही है। अब यहाँ पर अगर मैं तुम्हारे को एक चीज़ बताऊँ कि भाई जो टोटल एनर्जी होती है, मैं ऐसे ही लिख देता हूँ, total energy is half of potential energy and kinetic energy is modulus of half of potential energy, कि टोटल एनर्जी का मॉडुलस पोटेंशियल वो सॉरी काइनेटिक एनर्जी के बराबर हो जाता है। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, प्लस थ्री पॉइंट फोर। ये बेसिक थ्योरी है जो हमें कवर आउट करते हुए चलनी है, ज़्यादा इसमें कैलकुलेशन वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बेसिक थ्योरी है ये, बस याद रखना प्लीज़, तुम भगवान के भरोसे मतलब मत जाना प्लीज़, ये याद रख लेना, इसलिए मैं ये सारी थ्योरी यहाँ पर दिए जा रहा हूँ कम से कम समय में। नेक्स्ट हमारे को क्वेश्चन क्या दे रखा है, pure silicon at 500 kelvin has equal number of electron and holes, the concentration of 1.5 10 to the power 16 meter cube per meter cube doping by indium increases holes to 4.5 10 to the power 22, the doped semiconductor is of N type, P type, N type, P। मतलब यार देखो एक सेमीकंडक्टर उसने प्योर सिलिकॉन लिया, उसे डोप कर दिया, पूछा जा रहा है कि वो क्या बना, वो एन टाइप बन गया या फिर वो पी टाइप बन गया। हम इसमें अपना बेसिक लॉ लगाएंगे, क्या होता है हमारे पास, N I square N E N H, ये हमारे पास बेसिक लॉ है। अगर इंट्रिंसिक की बात करें तो जो होल्स और तुम्हारे इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन होती है वो सेम ही होती है, तो मैं यहाँ लिख दूंगा one point five ten to the power sixteen का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर मेरे को फाइनली क्या दे रखी है, होल्स की कंसंट्रेशन दे रखी है, इलेक्ट्रॉन की नहीं दे रखी, उन्हें कंपेयर करूँगा मैं। तो यहाँ पर जब मैं डोपिंग के बाद की बात करूँगा तो मेरे पास ये आ जाएगा लॉ ऑफ मास एक्शन से कि एन ई की जो मेरे पास वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी कम से कम लेटस से ये गया पैंतालीस, ठीक है, five into ten to the power nine आ जाएगी। अब मैं इसे कंपेयर करूंगा किसके साथ, हमारे होल वाले पार्ट के साथ। भाई होल की कंसंट्रेशन पर मीटर क्यूब इतनी है और इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन पर मीटर क्यूब हमारे पास कितनी आ रही है, इतनी निकल कर आ रही है। इसमें से कौन बड़ा है, होल बड़ा है या फिर इलेक्ट्रॉन बड़ा है? भाई होल मेरे इलेक्ट्रॉन से कुछ ज़्यादा ही बड़ा है, तो मैं ये बोल सकता हूँ ये कौन सा हो गया, पी टाइप हो गया, जिसमें जो इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन है वो कैसी हो गई, इतनी हो गई, five into ten to the power nine. P type इसलिए हुआ ना क्योंकि होल ज़्यादा है उसके अंदर। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे, कह रहा है there is a heavy nuclei which is at rest, break down and fly off with a velocity in the ratio eight ratio one. That is मैं ये बोल सकता हूँ वी वन अपॉन में V two is eight ratio one. Clear. Then फिर हमसे क्या बोला जा रहा है, the ratio of radii of the fragment, इन दोनों की जो रेडियाई होगी, फर्स्ट की पार्टिकल की और जो सेकंड पार्टिकल की रेडियाई होगी वो किस रेशियो में होगी। ठीक है, करते हैं इस क्वेश्चन को, कैसे करेंगे ध्यान से देखिए।
Initial momentum should be equal to final momentum, as we know that momentum हम कंजर्व कर सकते हैं। अब एक आगे जाएगा तो एक पीछे भी जाएगा, हाँ या ना। तो हम यहाँ लिखेंगे M one V one M two V two. तो यहाँ पर मैं देखूँ एम वन अपॉन में नहीं, एम वन अपॉन में एम टू मत करो, एक काम करो वी वन अपॉन में वी टू कर लो, क्योंकि हम पहले ही यहाँ पर लिख चुके हैं कि जो वेलोसिटियों की रेशो है वो एट रेशो वन है। अब तुम कहोगे सर आपको कैसे पता भैया एट रेशो वन है, भाई मैं तो टू अपॉन में वन भी तो कर सकता था, है ना। अब देखो मैं ये सब चीज़ें क्यों बताता हूँ, सुनो, ये मैं इसलिए बताता हूँ ताकि मैं तुम्हें कंफ्यूज कर पाऊँ, क्योंकि एग्जाम के अंदर ये छोटी छोटी कंफ्यूजन आती रहती है। मैं टू बाय वन भी कर सकता था, लेकिन फिर मुझे यहाँ पर स्पेसिफिकली लिखना पड़ जाता। अभी क्वेश्चन चल रहा है, उसने कहा कि दो में ब्रेक हुआ, जो हमारे को वेलोसिटीज की रेशो दे रखी है वो है एट रेशो वन, तो इसमें डिफॉल्ट ये पहला पार्टिकल हो जाता है और ये दूसरा, पहला दूसरा, तो we one upon में V two eight ratio one आ गया। तो we one upon में we to की रेशो मैंने निकाल ली, कितनी आई, एम टू अपॉन में एम वन। जो मास होता है वो कहीं ना कहीं वॉल्यूम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ये हमारे को पता है भाई, मास अपॉन में volume is directly proportional is equal to density. तो मास वॉल्यूम के प्रोपोर्शनल होता है, और जो वॉल्यूम होती है वो ए की पावर वन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ये हम जानते हैं। अब हमें निकालना है रेडियस, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ ये हो जाएगा मेरा ए टू अपॉन में ए वन। क्लियर भाई, इसका ए टू और इसका ए वन प्रोपोर्शनैलिटी के हिसाब से। तो we one upon में we to, eight upon में one, that is A two upon में ए वन, विच इज, ऐसे। अब मुझे यहाँ पर रेडियो, वो रेडियो कह रहा हूँ, <laughs> रेशो ऑफ रेडियाई निकालनी है। वो एकदम से मैंने रेशो और रेडियाई साथ में पढ़ा ना, तो रे डियो, समझ गए, जुबान फिसल गई। तो यहाँ पर हमारे को क्या निकालना है बच्चों, यहाँ निकालना है रेशो ऑफ रेडियाई। अब हम जानते हैं कि अगर मान लो मैं निकालना चाहता हूँ R two by R one या R one by R two, मैं निकालूंगा R one by R two, ठीक है। अगर मान लो मैं R one by R two निकालता हूँ तो मेरे पास आंसर कितना आ जाएगा, मेरे पास आंसर आएगा ए वन अपॉन में ए टू का होल वन बाय थ्री। अच्छा, तो तुम सोच रहे हो सर आपने R one by R two क्यों निकाला, आपने R two by R one क्यों नहीं निकाला। क्वेश्चन के अंदर जाओ, देखो क्वेश्चन के अंदर क्या गिवन है। क्वेश्चन के अंदर आपको वेलोसिटी की ratio V one by V two given है, ना कि V two by V one. तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये लिखा, तो आंसर मेरा कितना आ जाएगा वन अपॉन टू। तो R one by R two की जो मेरी वैल्यू हो जानी चाहिए वो कितनी हो जानी चाहिए, वन अपॉन टू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आगे बढ़ेंगे। अरे बढ़ जा, हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, the energy of electron in an excited hydrogen atom is minus three point four electron volt, the angular momentum is. Particular excited state में इलेक्ट्रॉन की एनर्जी इतनी है तो उसका एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, N H over two pi लगाया, हमें सिर्फ एन की वैल्यू चाहिए, बाकी सारी वैल्यू हमारे को पता है। तो हम यहाँ पर अगर देखें माइनस थ्री पॉइंट फोर ये कहाँ पर होती है, एन की वैल्यू यहाँ निकालेंगे 13.6 अपॉन में 3.4, मेरे पास आंसर कितना निकल कर आ जाएगा, एन इक्वल टू 2, क्योंकि ये जो एनर्जी होती है ये सेकंड एक्साइटेड स्टेट के अंदर होती है, वो सॉरी फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के अंदर होती है, ठीक है। एन इक्वल टू 2 हमारे पास क्या है, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट होता है, तो ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के अंदर हमारे पास ये एनर्जी होती है। बस आपको इस एन की वैल्यू को यहाँ पर लगा देना है, टू एच ओवर टू पाई। अभी भी ये क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, आपको एच की वैल्यू खोलनी है, कितनी होती है, 2 पाई। जब आप इसे सॉल्व करेंगे, टोटली सॉल्व करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा, देखो 2 से 2 कैंसिल यहाँ हो जाएगा, तीन दूनी छः, टू पॉइंट वन वन, क्योंकि ये थ्री पॉइंट वन फोर लगाओगे ना तो two point one one ten to the power minus thirty four joule second, that is this one will be your correct option. भाई अपने आप करना सारी कैलकुलेशन, ठीक है, मैं कैलकुलेशन नहीं करने वाला, कैलकुलेशन सब अपने आप करेंगे, कैलकुलेशन और मेरा रिलेशन बिल्कुल कुछ नहीं है, ये बात ध्यान से समझना, ठीक है। Temperature coefficient of resistance of semiconductor, temperature coefficient of resistance of semiconductor is always positive, गलत जवाब, ऑलवेज नेगेटिव सही जवाब, इज जीरो गलत, मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव और जीरो गलत जवाब। जो हमारे पास टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है किसी भी सेमीकंडक्टर का, याद रखना प्लीज याद रखना, वो हमेशा ही नेगेटिव होता है। Is that clear? ठीक है, नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे अपने क्वेश्चन पर। हमारे पास जो क्वेश्चन बोल रहा है, the strip of copper and another of germanium are cooled from room temperature to 80 Kelvin. The resistance of each of these decreases. Copper strip increases, then germanium decreases, copper strip decreases and that of germanium increases, each of the above increases. देखो यहाँ पर हमने कूलिंग करी है, क्या करी है साहब, कूलिंग करी है। हम जानते हैं सेमीकंडक्टर के लिए, फॉर सेमीकंडक्टर रेजिस्टेंस जो होता है वो टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ये चीज़ क्लियर है। और जो रेजिस्टेंस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके लिए, हमारे, अ, कंडक्टर्स के लिए। तो अगर मान लो मैं टेम्परेचर को बढ़ाऊंगा तो रेजिस्टेंस भी क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, टेम्परेचर घटाऊंगा तो रेजिस्टेंस भी क्या होता जाएगा, घटता जाएगा। तो कॉपर स्ट्रिप के लिए तो टेम्परेचर घटाने पर जो रेजिस्टेंस होगा वो क्या हो जाएगा, घट जाएगा। ये कॉपर स्ट्रिप के लिए ठीक है, लेकिन हमारे सेमीकंडक्टर के लिए ये बात सही नहीं है। देखो सेमीकंडक्टर में जैसे ही तुम टेम्परेचर बढ़ाते हो तुम उसके एनर्जी कैरियर्स को ज़्यादा करने की कोशिश करते हो, लेकिन अब तुम उल्टा काम कर रहे हो, तुम एनर्जी को घटा रहे हो। एनर्जी को घटाने से जो उसके एनर्जी कैरियर्स होंगे वो वापस बाउंड स्टेट में आ सकते हैं, आ सकते हैं, नहीं आ सकते। भाई देखो ये सेमीकंडक्टर था, तुमने थोड़ी सी गर्मी दी इसे, गर्मी देने से क्या हो गया सेमीकंडक्टर को, गर्मी देने से ये फ़ायदा हो गया कि जो होल्स और इलेक्ट्रॉन का पेयर था वो भी डिसोसिएट होने शुरू हो गए, तो ज़्यादा एनर्जी कैरियर तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। लेकिन अब तुम, तुम एनर्जी खींच रहे हो ना, तो उसका उल्टा इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर 3 हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Question says when boron is added as an impurity to silicon the resulting material is. Boron एक ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी है, अगर वो तुम सिलिकॉन के अंदर डालोगे, वो भी प्योर सिलिकॉन के अंदर, ऑब्वियसली एक पी टाइप सेमीकंडक्टर हमारे को देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, two energy level of an electron in an atom are separated by 2.3 electron volt, the frequency of radiation emitted by the electron to go from higher to lower level is. अगर हमारे पास जो एनर्जी लेवल यहाँ पर दे रखी है, एक सेकेंड, यहाँ कह रखी है एक लोअर एनर्जी लेवल है, एक हायर एनर्जी लेवल है, इन दोनों के बीच का जो गैप है वो कितना दे रखा है, 2.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे रखा है। मान लो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से उतरकर यहाँ पर आया तो कितने आ, कितनी फ्रीक्वेंसी का फोटोन वो रिलीज कर सकता है। We know that delta E equal to H nu, तो न्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, delta E which is 2.3 ten to the power minus sixteen into one point nine upon में एच, एच की वैल्यू कितनी है six point three six three ten to the power minus thirty four. अगर मैं इसको कैलकुलेट कर लेता हूं तो मेरे पास क्या आ जाएगी, न्यू की करेक्ट वैल्यू आ जाएगी which will be 5.5 into ten to the power fourteen hertz, which is your option number 3। Clear. Next हमसे क्वेश्चन क्या कह रहा है, depletion layer of PN junction diode. हाँ, तो डिप्लीशन लेयर के बारे में हमसे पूछा जा रहा है और कुछ नहीं कि भाई जो डिप्लीशन लेयर होती है वो कांस्टेंट है इररिस्पेक्टिव ऑफ द बायसिंग। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखो जब हम रिवर्स और फॉरवर्ड बायस करते थे तब क्या होता था, रिवर्स और फॉरवर्ड बायस करते हुए इसकी लेंथ चेंज होती थी। फॉरवर्ड बायस करते सिकुड़ गया, रिवर्स बायस करते ही बड़ा हो गया। तो ये तो गलत स्टेटमेंट इसने पास कर दी। कह रहा है एक्ट लाइक इंसुलेटिंग जोन। हाँ, अगर रिवर्स बायस में लगा हुआ है तो इंसुलेटिंग जोन की तरह एक्ट करता है क्योंकि करंट को ज़्यादा पास नहीं होने देता वो। Clear. Has a width that increase with an increase in forward bias. नहीं, जैसे ही हम फॉरवर्ड बायस बढ़ा देते हैं, फॉरवर्ड बायसिंग बढ़ा देते हैं, उसकी विड्थ और डिक्रीज हो जाती है। इज डिप्लीटेड ऑफ आयंस, नहीं, फुल ऑफ आयंस होती है। डिप्लीट कहाँ होती है, उसमें आयंस की कमी कहाँ है। Clear. Then next, N type semiconductor obtained when germanium is doped with. तो हमसे पूछा जा रहा है एन टाइप सेमीकंडक्टर कैसे ऑब्टेन होगा अगर मान लो मैं जर्मेनियम को डोप कर रहा हूँ, किसके साथ डोप करा, आर्सेनिक पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है, फॉस्फोरस पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है, एंटीमनी पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है, तो सारी की सारी ही पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है। तो हम ये बोल सकते हैं कि भाई जब हम जर्मेनियम को इन इनमें से किसी के साथ भी करें हमारा एन टाइप सेमीकंडक्टर बनना ही बनना है। तो any of these will be the correct solution for the following problem. Easy question कह रहा है refractive index of a material for a plano concave lens. ये प्लानो कनकेव लेंस है, एक साइड प्लेन होगी एक साइड कनकेव होगी। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 5/3 दे रखा है और जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है इस साइड का दे रखा है 0.3 metre. Find the फोकल लेंथ, तो फोकल लेंथ का डायरेक्टली फॉर्मूला आप लगा सकते हैं बच्चा, one by R one minus one by R two. You can see कि ये जो आर टू है ये ज़ीरो के बराबर है क्योंकि बिल्कुल प्लेन है, तो हम ये बोल सकते हैं वन बाई आर टू कितना हो जाएगा, ज़ीरो के बराबर नहीं, सॉरी इन्फिनिटी के बराबर है, प्लेन है ना, देखो प्लेन, प्लेन मतलब एक स्ट्रेट लाइन जैसे, तो इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है एक्चुअली इन्फिनिटी होता है, क्योंकि अगर तुम देखोगे एक सर्कल जिसकी अनंत रेडियस है, बड़ी रेडियस है, बड़ी इन्फिनाइट रेडियस है, तो उसकी जो आर्क होती है बहुत छोटी सी आर्क, वो हमारे को स्ट्रेट लाइन जैसी दिखाई देती है। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, धरती है, अपनी धरती कितनी बड़ी है, है तो गोल लेकिन है बड़ी, ठीक है, इतनी बड़ी है कि हमें ये सड़कें भी ऐसी दिखाई नहीं देती कि कर्वेचर पर, हमें तो सड़कें बिल्कुल स्ट्रेट दिखाई देती है। ये वाली फील देने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर बच्चों जो are to की वैल्यू है वो इन्फिनाइट हो जाएगी, जिसकी वजह से वन बाय are to कितना हो जाएगा, जीरो। तो हम रखेंगे one upon F, five upon में थ्री माइनस वन, वन अपॉन में आर वन, आर वन कितना दे रखा है वन अपॉन में जीरो पॉइंट थ्री। तो एफ की वैल्यू जब हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे तो ये आ, अच्छा एक और बात, आर वन का जो साइन है वो नेगेटिव होगा क्योंकि इसने कहा प्लानो कनकेव, तो आर वन का जो साइन है वो क्या हो जाएगा बच्चा, नेगेटिव हो जाएगा, कनकेव है ना, तो ये माइनस, क्योंकि ये देखिए ये कनकेव सरफेस है, कनकेव हमें पता है according to the sign convention जिधर से आए काम की रेस वो साइड नेगेटिव होती है, तो ये साइड नेगेटिव होगी क्योंकि काम की रेस इधर से आकर इधर जा रही है। और यहाँ पर अगर मैं अपनी पहली वाली साइड को देखूँ तो उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर इस साइड बनेगा, है ना, तो यहाँ पर ये क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो अगर मैं इसे कैलकुलेट करता हूँ तो मेरे पास आंसर कितना आएगा, two by three into negative of zero point nine, F equal to minus zero point five metre, which is this as your solution. So बच्चा पार्टी, हमने बहुत ज़्यादा मज़े करे यहाँ पर, हमने बहुत सारे फंडे सीखे, प्लीज़ उन सबको नोट डाउन कर लेना प्लीज़। मैं हर बार क्रैश कोर्स में भी यही कहता हूँ, एक नोटबुक बनाओ जिसमें चीज़ों को नोट डाउन करना सीखोगे, मिस्टेक नोटबुक बनाओगे। मिलेंगे नेक्स्ट आपके टेस्ट के अंदर।
Hello students, welcome to today's session. अब हम लोग मॉक टेस्ट 7 के केमिस्ट्री पोर्शन के क्वेश्चंस को सोल्व करने वाले हैं। So without wasting our time let's start with question number 1। Question number 1, Lucas reagent used to distinguish among primary, secondary and tertiary. ठीक है, लुकास रिएजेंट क्या रहता है? लुकास रिएजेंट होता है हमारा anhydrous ZnCl2 in HCl। ठीक है, तो देखो होता क्या है यहाँ पर, रिएक्शन होती है हमारी कि अल्कोहल का OH ग्रुप जो होता है क्लोरीन से रिप्लेस हो जाता है और हम लोगों को क्लोरो एल्केन मिल जाता है। ठीक है, रिएक्शन इंटरमीडिएट आती है यहाँ पर कार्बोकैटायन। तो टर्शियरी कार्बोकैटायन सबसे ज्यादा स्टेबल होता है, तो हमारे टर्शियरी अल्कोहल एकदम से रिएक्ट करते हैं, उसके बाद सेकेंडरी अल्कोहल, और सबसे धीरे से रिएक्ट करते हैं कौन से बेटा, हमारे प्राइमरी अल्कोहल।
जो हमारा क्लोरो एल्केन बनते हैं वो थोड़े से क्या रहते हैं, टर्बिड से रहते हैं, सोल्यूबल नहीं होते वाटर के अंदर, टर्बिड सा मिक्सचर बनता है, ठीक है, ठीक है, टर्बिड सा इनसॉल्युबल सा मिक्सचर बनता है। तो जैसे ही हम लोग अल्कोहल उसके अंदर डालते हैं तो टर्शियरी अल्कोहल क्या होता है, एकदम से रिएक्ट कर जाता है, तो हमें इंस्टेंट टर्बिडिटी देखने को मिलती है। इंस्टेंट टर्बिडिटी देखने को मिली है मतलब रिएक्शन एकदम से हुआ है, मतलब हमारा टर्शियरी अल्कोहल प्रेजेंट है। सेकेंडरी अल्कोहल धीरे धीरे रिएक्ट करता है, तीन से पांच मिनट लगभग लग जाते हैं, तीन से पांच मिनट में आप लोगों को अब पता कैसे चलता है रिएक्शन हो गई, टर्बिडिटी देख के, टर्बिडिटी आ गई मतलब रिएक्शन हो गई, ठीक है। सेकेंडरी अल्कोहल में हमें तीन से पांच मिनट देखने को मिलते हैं, और प्राइमरी अल्कोहल हमारे जल्दी से रिएक्ट नहीं करता, बहुत ज्यादा टाइम लेता है और सब टाइम आपको हीट करना पड़ता है, हीट करने के बाद ही वो रिएक्ट करता है, नहीं तो रिएक्ट ही नहीं कर रहा होता है। तो इसके बेसिस पे आप क्या कर सकते हो, आप बता सकते हो कि अल्कोहल जो है हमारा टर्शियरी है, प्राइमरी है या सेकेंडरी है, ठीक है। किसको बता सकते हो, आपका अल्कोहल्स को बता सकते हो, ठीक है, अल्कोहल्स के लिए यूज होता है, अल्कोहल्स के लिए होता है, तो ऑप्शन टू इज करेक्ट, ठीक है। अब करते हैं बेटा अगला question, ketone upon treatment with Grignard reagent gives, ठीक है। कीटोन ले लो आप, कोई कीटोन ले लो, ठीक है बेटा, कीटोन ले लिया हम लोगों ने, कोई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ले लो, R dash M G X, ठीक है। अब देखो आर डैश जो है यहाँ पे आर माइनस की फॉर्म में निकलेगा, आर डैश यहाँ पे किस फॉर्म में निकलेगा बेटा, आर माइनस। इस केस में हमारा कार्बन जो होता है, कार्बन के ऊपर निगेटिव पोलैरिटी होती है, कार्बन के ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में या ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड में कार्बन के ऊपर पोलैरिटी कैसी रहती है, निगेटिव पोलैरिटी रहती है, ठीक है। ये हमारा डेल माइनस, ये हमारा डेल प्लस, ये डेल माइनस, ठीक है। तो आर माइनस की फॉर्म में निकलेगा, अटैक करेगा, अटैक करेगा कहाँ पे, कहाँ पे, कार्बन पे करेगा या ऑक्सीजन पे? भाई ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है कार्बन से, तो ऑक्सीजन के ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज होगा, कार्बन के ऊपर हमारा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा। बहुत अच्छा न्यूक्लियोफिलिक सेंटर होता है, जो आपके कार्बोनिल ग्रुप होते हैं, कार्बोनिल ग्रुप का जो आपका कार्बन होता है, अच्छा खासा न्यूक्लियोफिलिक अटैक होता है। क्यों, एक तो देखो यहाँ पर पार्शियल आपका क्या आ गया, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से आर माइनस की फॉर्म में आपका कोई भी न्यूक्लियोफाइल, आर माइनस ही नहीं कोई और न्यूक्लियोफाइल होगा यहाँ पर अटैक कर सकता है। अटैक करने के बाद इसका पाई बॉन्ड शिफ्ट हो जाता है, अटैक करने के बाद इसका पाई बॉन्ड क्या हो जाता है बेटा, शिफ्ट हो जाता है। तो काफी अच्छा हमारा ये न्यूक्लियोफिलिक सेंटर होता है। तो बेटा यहाँ से हम लोगों को क्या मिला, आर सी ओ, ठीक है, आर, और इधर आ गया बेटा आर डैश। तो जब इसका हाइड्रोलिसिस करोगे तो आप लोगों को अल्कोहल मिलेगा, कौन सा मिलेगा, क्योंकि ये हमारा क्या था बेटा, यहाँ पे ऑलरेडी दो आर ग्रुप प्रेजेंट थे, एक तीसरा आ गया, तो हम लोगों को मिलेगा टर्शियरी अल्कोहल, ठीक है। हम लोगों को क्या मिलेगा बेटा, टर्शियरी अल्कोहल मिलेगा। That is option three is correct, option three is correct, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर यहाँ पर मेरा एल्डिहाइड होता है, एल्डिहाइड के केस में मेरे को सेकेंडरी अल्कोहल मिलता, कीटोन था, कीटोन के केस में मिल गया मेरे को क्या बेटा, कीटोन के केस में मिल गया मेरे को टर्शियरी अल्कोहल। अगर मेरे को प्राइमरी अल्कोहल चाहिए तो प्राइमरी अल्कोहल कैसे बनाऊं, प्राइमरी भी एल्डिहाइड क्या दे रहा है, सेकेंडरी, कीटोन दे रहा है टर्शियरी। प्राइमरी अल्कोहल बनाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, प्राइमरी अल्कोहल के केस में अपन फॉर्मल्डिहाइड यूज कर सकते हैं, क्योंकि उस पर एक भी आर ग्रुप प्रेजेंट नहीं होता है, दोनों तरफ हाइड्रोजन लगे होते हैं। तो अगर फॉर्मल्डिहाइड यूज करोगे उसी केस में आपको प्राइमरी अल्कोहल मिल पाएगा, बाकी केसेस में अल्कोहल, बाकी एल्डिहाइड के केस में प्राइमरी अल्कोहल नहीं मिलेगा, ठीक है। चलिए Tertiary butyl methyl ethyl, uh, ether on heating with anhydrous H I in ether gives, ठीक है बेटा, यहाँ आ गया बेटा हमारे पास क्या, tertiary butyl methyl ether H I, ठीक है। तो बेटा H प्लस आई माइनस की अगर मैं बात करूं, सबसे पहले अपन का इसका क्या हो जाएगा, प्रोटोनेशन हो जाएगा। अब जो मेरे पास आई माइनस ग्रुप है ना, अब जो बच्चों मेरे पास क्या है, ये आई माइनस ग्रुप है, ये इस वाले कार्बन पे भी अटैक कर सकता है और ये इस वाले कार्बन पे भी अटैक कर सकता है। स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से, स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से बेटा इस वाले कार्बन पे पॉसिबल नहीं है भाई। इस कार्बन पे देखो यार तीन तीन मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, बेचारा कहाँ से अटैक करेगा, जगह तो दो, जगह तो दो अटैक करने के लिए, जगह नहीं है इसके पास, नहीं अटैक कर पाएगा बेटा। अटैक कहाँ से होगा, अटैक होगा आपका, अटैक होगा आपका सिर्फ राइट वाली साइड से, ठीक है। तो आई माइनस हमारा सी एच थ्री पे अटैक करेगा, यहाँ से ये बॉन्ड हमारा क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। तो हम लोगों को क्या मिल गया बच्चों, हम लोगों को क्या मिला यहाँ से, क्या मिल गया, क्या मिल गया हम लोगों को, मिल गया बेटा एक तो टर्शियरी अल्कोहल और साथ में क्या मिल गया हम लोगों को, प्राइमरी हेलो एल्केन, ठीक है। चलिए ऑप्शन, ऑप्शन बोलो, ऑप्शन, ऑप्शन, ऑप्शन हमारा बी, ठीक है, ऑप्शन बी, ठीक है बेटा। कौन सा ऑप्शन आ गया हमारे पास, ऑप्शन बी। चलिए ठीक है, अब करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए ठीक है, अभी करते हैं हम लोग next question. In Williamson synthesis ethoxy ethane is prepared by, ethoxy ethane बताना है Williamson synthesis, Williamson ether synthesis की बात कर रहा है क्योंकि यहाँ पर क्या क्या बनना है हमारा, ईथर बनना है, ठीक है। कुछ याद आ रहा है, कुछ याद आ रहा है विलियमसन ईथर सिंथेसिस? अपन क्या लेते थे, एल्को एल्कोक्साइड लेते थे, एल्कोक्साइड के रिएक्शन कराते थे किसी एल्काइल हैलाइड के साथ, ठीक है। ओ माइनस अपने आर पे कार्बन सेंटर पे अटैक करेगा, हमारा leaving group that is halide हमारा निकल जाएगा और हम लोगों को क्या मिल जाएगा, हम लोगों को मिल जाएगा यहाँ पे एल्कोक्साइड और साथ में हम लोगों को मिल जाएगा क्या, सोडियम सॉल्ट, ठीक है। अब अपन को बनाना क्या, अपन को बनाना है इथॉक्सी इथेन। अपन को क्या बनाना है यहाँ पर, इथॉक्सी इथेन बनाना है, मतलब आर और आर डैश दोनों की जगह पे अपन को इथाइल ग्रुप लेना है। आर और आर डैश दोनों जगह पे हम लोगों को क्या लेना है यहाँ पर, इथाइल ग्रुप लेना है। चलिए ठीक है भाई, इथाइल ग्रुप ले लो। ये आ गया बेटा हमारा O minus N A plus, reaction करा दो बेटा इसकी किसके साथ, रिएक्शन करा दो इसकी सी एच थ्री, ठीक है, C H two B R के साथ, ठीक है। कार्बन सेंटर पे अटैक करेगा, ब्रोमीन हमारा निकल जाएगा और हम लोगों को क्या मिल जाएगा, C H three C H two O C H two C H three, ठीक है। तो बेटा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया हमारे पास, करेक्ट ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। Heating sodium ethoxide with ethyl bromide, heating sodium ethoxide with ethyl bromide, ठीक है। चलिए अब करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन।
The product obtained when anisole is heated in a sealed tube with HI, ठीक है, एनिसोल की रिएक्शन करानी है बेटा किसके साथ, HI के साथ। एनिसोल कैसा होता है हमारा, देखो ये बेटा हमारा एनिसोल का स्ट्रक्चर होता है, आप लोगों को पता ही है, ठीक है। HI के साथ अपन रिएक्शन करा रहे हैं, मतलब HI खुद में एक एसिड है, तो यहाँ पर हमारा क्या हो रहा है बेटा, एसिडिक क्लीवेज हो रहा है। यहाँ पर क्या होगा बेटा, एसिडिक क्लीवेज होगा। पहले हमारा एनिसोल क्या हो जाएगा बेटा, प्रोटोनेटेड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर H प्लस प्रेजेंट है, इसके पास लोन पेयर है, ठीक है, प्रोटोनेटेड फॉर्म में चला गया ये। चलो भाई इसको कर दो प्रोटोनेट, इसको कर दो बेटा प्रोटोनेट, ठीक है। सो इनके ऊपर आ गया प्लस चार्ज, ठीक है। अब ये जो HI का जो कॉन्जुगेट बेस है दैट इज आई माइनस, ये अभी भी हमारे पास सॉल्यूशन में है। HI का जो बेटा क्या है हमारे पास कॉन्जुगेट बेस है आई माइनस, ये हमारे पास अभी भी रिएक्शन में है। अब ये आई माइनस या तो इस कार्बन पे अटैक कर सकता है या इस कार्बन पे, ठीक है। करेगा किस पे, इस वाले कार्बन पे अटैक करेगा, स्टेरिक हिंड्रेंस वाला फैक्टर भी है और sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन पे यहाँ पर ये अटैक नहीं करता है, ठीक है। चलिए तो बेटा यहाँ से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, यहाँ पर हम लोगों को मिल जाएगा, एक तो मिल गया हमारा यहाँ पे हम लोगों को क्या मिल गया भाई, फिनोल, एक तो मिल गया हम लोगों को फिनोल, और साथ में क्या मिल गया हम लोगों को सी एच थ्री आई, साथ में हम लोगों को क्या मिल गया यहाँ पर सी एच थ्री आई मिल गया, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, option number, option number, option number, option number one, correct option is option number one, ठीक है। चलिए अब करते हैं बेटा next question. The correct order of ease of dehydration of following is, ठीक है, correct order of ease of dehydration of following is, ठीक है। ईज ऑफ डिहाइड्रेशन बताना है। देखो डिहाइड्रेशन में क्या रहेगा यहाँ पर बेटा, अगर मैं डिहाइड्रेशन की बात कर रहा हूँ, अगर मैं एसिडिक मीडियम में इसका डिहाइड्रेशन कराता हूँ तो OH निकलेगा, OH के O H two, sorry OH हमारा कन्वर्ट हो जाएगा ओ एच टू प्लस में, यहाँ से हमारा वाटर निकल जाएगा, ठीक है। वाटर निकलने के बाद, वाटर निकलने के बाद बेटा इनमें क्या बनेगा, कार्बोकटायन बनेगा। इनमें क्या बनेगा बच्चों, कार्बोकटायन बनेगा, ठीक है। ये ले लो हमारा पहला कार्बोकटायन, ये ले लो हमारा पहला कार्बोकटायन, ये लो बेटा हमारा क्या, ये ले लो बेटा दूसरा कार्बोकटायन, और ये रहा बेटा तीसरा कार्बोकटायन, ये रहा बेटा तीसरा कार्बोकटायन। सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा है, सबसे ज़्यादा स्टेबल हमारा थर्ड है, फिर सेकंड है, फिर फर्स्ट है। Third second first, third second first, that is option number two is correct, that is option number two is correct, ठीक है। चलिए करते हैं next question. Phenol can be distinguished from ethanol by the following reagent except. Phenol can be distinguished by can be distinguished from ethanol by the following reagent except. देखो अगर मैं बात करता हूँ तो बेटा यहाँ से पता चल सकता है अपन को, ठीक है। यहाँ अगर मैं बात करता हूँ आपका आयोडोफॉर्म टेस्ट, आयोडोफॉर्म से टेस्ट से पता चल जाएगा, इथेनॉल अपना दे देगा, फिनॉल हमारा नहीं देगा। FeCl3 की बात करूँ तो हमारा बेटा फिनॉल क्या होता है, ज़्यादा एसिडिक होता है, फिनॉल हमारा ज़्यादा एसिडिक होता है, तो हमारा फिनॉल रिएक्ट कर जाएगा और अपना किसके कौन रिएक्ट नहीं करेगा, हमारा फिनॉल रिएक्ट कर जाएगा, इथेनॉल हमारा रिएक्ट नहीं करेगा। सिमिलरली हमारा Br2 और H2O के साथ, बट अगर मैं बात करता हूँ सोडियम की, अगर मैं बात करता हूँ सोडियम की, सोडियम मेटल, भाई सोडियम मेटल इतने इलेक्ट्रॉन दे देगा बहुत ज़्यादा, सोडियम मेटल है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन दे देगा, और इलेक्ट्रॉन देके क्या करेगा, फिनोल, जो हमारा क्या है बेटा फिनोल, फिनोल की अगर मैं बात करूँ फिनोल की मैं बात करूं, और दूसरा क्या है हमारे पास, दूसरा हमारे पास इथेनॉल है, दूसरा बच्चों हमारे पास इथेनॉल है, सॉरी फिनोल गलत हो गया अभी, ठीक है, दूसरा हमारा इथेनॉल है। Na रिएक्ट करेगा, Na रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा दोनों के केस में, दोनों के केस में सॉल्ट बना देगा, दोनों के केस में क्या बना देगा बेटा, सॉल्ट बना देगा, और साथ में लिबरेट कर देगा हमारी हाइड्रोजन गैस, साथ में क्या निकाल देगा बच्चों, हाइड्रोजन की गैस निकाल देगा, ठीक है। चलिए, तो इसमें से कौन सा नहीं हमें, कौन सा करेक्ट ऑप्शन कौन सा है बेटा, कौन हेल्पफुल नहीं है डिस्टिंग्विश करने के लिए, सोडियम हमारा हेल्पफुल नहीं है, दोनों से रिएक्ट कर जाएगा, ठीक है। चलिए next question, what is the hybridization of carbon and oxygen in the electronic structure of ether. यार ईथर बना के देखते हैं भाई कौन सी हाइब्रिडाइजेशन आ रही है, कौन सी हाइब्रिडाइजेशन आ रही है यहाँ पे कार्बन की और बेटा किसकी, ईथर की। देखो अगर मैं ईथर की बात करूं, अगर मैं ईथर की बात करूं किसी, तो इसका स्ट्रक्चर और प्रिसाइजली इस तरीके से होगा, इसका स्ट्रक्चर और प्रिसाइजली कैसा होगा बेटा, ऐसा होगा, ठीक है, सही है भाई। देखो कार्बन कौन सा, कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगी यहाँ पे, कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन हमारी sp3 रहेगी, दूसरे कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन भी sp3 रहेगी। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर है, ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर, इसकी हाइब्रिडाइजेशन भी क्या है हमारे पास sp3 है, ठीक है। आपकी ऑक्सीजन की हाइब्रिडाइजेशन भी क्या है हमारे पास sp3 है, तो दोनों की ही हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगी बेटा, दोनों की हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगी हमारी sp3 रहेगी, that is option two is correct. चलिए ठीक है, अब करते हैं next question, how many structural isomers are known for C four H ten O. C four H ten O के लिए हमारे पास कितने डिफरेंट काइंड ऑफ आइसोमर्स हमारे पॉसिबल हैं। देखो सबसे पहले बेटा इसका डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट निकालो, सबसे पहले इसका डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट निकालो। डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट इसके लिए कितना आ जाएगा बेटा, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट आ जाएगा इसके लिए जीरो, इसके लिए जीरो। तो अब यहाँ पर देखो हमारा काम हो गया बहुत आसान, क्या कि इसके अंदर ना तो कोई डबल बॉन्ड है, ना तो इसके अंदर कोई पाई बॉन्ड प्रेजेंट होगा, और क्योंकि डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट इसका जीरो है तो इसके अंदर बेटा कोई रिंग भी प्रेजेंट नहीं होगी, रिंग की फॉर्म में भी यहाँ पर ये एग्जिस्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले इसका बेटा अल्कोहल बनाते हैं, Carbon carbon carbon, straight chain carbon ले लिया। फिर बेटा एक बार क्या करो, तीन कार्बन की चेन ले लो, ठीक है। इसके अलावा और तो आप कुछ चेंज नहीं कर सकते इसके अंदर, ठीक है। चार कार्बन की चेन बना सकते हो, तीन कार्बन की चेन बना सकते हो, दो कार्बन की चेन तो पॉसिबल नहीं है, दो कार्बन की चेन तो यहाँ पर नहीं बनेगी, ठीक है। अब बचा बेटा हमारे पास क्या, अब बचा बेटा हमारे पास OH ग्रुप। तो OH ग्रुप एक बार कहाँ लगा सकते हो आप, यहाँ लगा सकते हो और यहाँ, दोनों क्या बनेंगे, सेम ही देंगे, दोनों जगह पे लगाओगे तो क्या मिलेगा आप लोगों को, सेम मिलेगा, ठीक है। चलिए एक आइसोमर, ठीक है। दूसरा आइसोमर कहाँ पे बना सकते हैं कि हम का अपना OH ग्रुप यहाँ लगा दूं मैं, या फिर OH ग्रुप बेटा कहाँ लगा दूं, यहाँ लगा दूं। तो दो आपके आइसोमर यहाँ से आ गए, ठीक है। तीसरे की अगर मैं बात करूँ, चलिए अब अगर मैं OH ग्रुप इस कार्बन पे लगाऊं या इस कार्बन पे लगाऊं या इस कार्बन पे लगाऊं, तीनों के केस में मुझे एक ही तरह का अल्कोहल मिलेगा, क्योंकि तीनों कार्बन क्या है, तीनों कार्बन हमारे यहाँ पर सिमेट्रिकल आइडेंटिकल कार्बन है, ठीक है, आइडेंटिकल कार्बन है, तीनों एक जैसे ही हैं, आप डिस्टिंग्विश नहीं कर पाओगे कौन सा कार्बन कहाँ है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ बेटा ये वाला कार्बन अलग है, ये वाला कार्बन अलग है, तो एक आइसोमर मेरे को यहाँ से मिल सकता है, एक अल्कोहल का आइसोमर मेरे को यहाँ से मिल सकता है। टोटल मेरे को चार आपके आइसोमर मिल रहे हैं। इसके अलावा क्या बन सकता है, इसके अलावा भी ईथर भी तो बन सकता है, ईथर भी तो बन सकता है, जरूरी नहीं थोड़ी ना ऑक्सीजन के ऊपर हाइड्रोजन हो, ऑक्सीजन के ऊपर क्या लग सकता है बेटा, ऑक्सीजन के ऊपर हमारा, ऑक्सीजन के ऊपर हमारा दूसरा कार्बन ग्रुप, दूसरा एल्काइल ग्रुप भी तो अटैच हो सकता है, ठीक है। चलिए चार कार्बन, फिर वही सेम अपना तरीका, ईथर के लिए क्या करो, ऑक्सीजन ले लो, ऑक्सीजन ले लो, ऑक्सीजन के दोनों तरफ क्या लगा दो बेटा, ऑक्सीजन के दोनों तरफ एक एक कार्बन तो मिनिमम लगाओ, एक एक कार्बन तो ऑक्सीजन के दोनों तरफ लगाओ। अब देखो अलग अलग क्या क्या कॉम्बिनेशन बना सकते हो, अब देखो आप अलग अलग क्या क्या कॉम्बिनेशन बना सकते हो। एक कार्बन के बाद एक कार्बन के बाद क्या कर सकते हो बेटा, एक कार्बन के बाद एक कार्बन लेफ्ट लगा दो, एक कार्बन राइट लगा दो, ठीक है। एक तो ये आप कर सकते हो। दूसरा क्या कर सकते हो, दूसरा ये कर सकते हो कि भाई जो एक कार्बन एक तरफ है उसको छोड़ो, बाकी सारे कार्बन दूसरी तरफ ही लगा दो, बाकी तो सारे कार्बन क्या लगा दो, दूसरी तरफ लगा दो, तो एक तरफ तीन कार्बन हो जाएंगे, एक तरफ एक कार्बन हो जाएगा, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं, अब अगर मैं बात करूं ये दो कार्बन लगाने का तरीका यही थोड़ी ना है कि आप एक साथ ही लगाओ, स्ट्रेट चेन में ही लगाओ, भैया आप ब्रांचिंग करके भी तो लगा सकते हो, आप ब्रांचिंग करके भी तो लगा सकते हो, ठीक है। तो बेटा ईथर कितने आ गए हमारे पास, ईथर आ गए बच्चों यहाँ पर हमारे पास तीन ईथर। इसके अलावा कोई और कॉम्बिनेशन पॉसिबल है नहीं, इसके अलावा कोई और कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है। तीन हमारे पास बेटा आ गए ईथर, और चार हमारे पास क्या आ गए बेटा एल्कोहल। चार हमारे पास कितने आ गए बच्चों एल्कोहल। तो टोटल कितने हो जाएंगे, टोटल हो जाएंगे हमारे पास सात। टोटल हो जाएंगे बच्चों कितने हमारे पास सात। आपको बना के भी दिखा देता हूँ, कभी आप कंफ्यूज रहो, ठीक है। सातों के सातों C H three C H two C H two C H two O H C H three C H two C H O H C H three, ठीक है। ये ऊपर वाले के लिए हो गए दोनों। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ तो carbon O H C H three C H three, बेटा ये रहा सी एच थ्री, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा अगर इस वाले कार्बन की बात करें अपन तो carbon C H three C H two O H, ठीक है, सी एच थ्री और ये रहा हमारा सी एच थ्री। चलिए चार हमारे पास आ गए बेटा अल्कोहल, चार हमारे पास आ गए अल्कोहल। इसके अलावा C H three C H two O C H two C H three, C H three O C H two C H two C H three, ठीक है, C H three oxygen carbon hydrogen, एक सी एच थ्री ग्रुप गया इधर और एक सी एच थ्री ग्रुप गया इधर, ठीक है। तो आप देख सकते हो इजीली कि यहाँ पर कितने आ गए टोटल, सेवन आ गए बेटा। कितने आ गए हमारे पास टोटल, सेवन आ गए। One two three four five six and this one is seven, ठीक है। चलिए आप करते हैं बेटा next question. The end products in the Cannizzaro reaction of benzaldehyde. Benzaldehyde का क्या कराना बेटा आपको, कैनिज़ारो रिएक्शन कराना। देख लो भाई कैनिज़ारो हो भी रहा है, ऐसा ना हो कि आपका कैनिज़ारो हो ही ना, एल्डोल हो रहा हो, ठीक है। अल्फा हाइड्रोजन है क्या? अरे नहीं, बेचारे के पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, नहीं कर पाएगा ये एल्डोल रिएक्शन, नहीं कर पाएगा ये एल्डोल रिएक्शन। करा दो इसका कैनिज़ारो रिएक्शन। कैनिज़ारो रिएक्शन में क्या होता है बेटा, एक कार्बन का ऑक्सीडेशन तो दूसरे का रिडक्शन, एक का फायदा दूसरे का नुकसान, ठीक है, एक का फायदा दूसरे का नुकसान। तो एक का करा दो फायदा, दूसरे का करा दो बेटा क्या, दूसरे का करा दो नुकसान, ठीक है। तो बेटा क्या मिल गया हमको यहाँ पर, क्या क्या मिल गया, ठीक है। इसी का बेटा अगर आप हाइड्रोलिसिस कराएंगे, इसी का हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो ये कन्वर्ट किस में हो जाएगा, ये बेटा कन्वर्ट हो जाएगा तुम्हारा बेंजोइक एसिड में। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बेटा ये, बेंजोइक एसिड में। तो हम लोगों को क्या क्या मिल गया इसमें, हम लोगों को एक तो बेंजाइल अल्कोहल मिल गया और दूसरा हम लोगों को बेंजोइक एसिड मिल गया, ठीक है। That is option number, option number, option number one, option number one, ठीक है। P H C O two H and P H C H two O H, option one is correct. चलिए ठीक है, अब करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, अब करते हैं हम लोग next question. Which acid forms zwitter ions? इनमें से कौन सा एसिड हमारा ज्विटर आयन बनाएगा? ज्विटर आयन कुछ याद आ रहा है, कुछ याद आ रहा है ज्विटर आयन का क्या रहता है? ज्विटर आयन हमारे अमीनो एसिड्स के में देखा था आप लोगों ने, अमीनो एसिड में आप लोगों ने ज्विटर आयन को देखा था। ज्विटर आयन में क्या रहता है, हमारे पास एक एसिड होता है, एक हमारे पास बेस होता है। एसिड को H प्लस देना है, बेस को H प्लस लेना है। तो एसिड अपना H प्लस डोनेट कर देगा, बेस हमारा H प्लस ले लेगा, दोनों के ऊपर क्या आ जाएगा बेटा, चार्ज प्रेजेंट हो जाएगा, दोनों के ऊपर चार्ज आ जाएगा। एसिडिक ग्रुप के ऊपर निगेटिव चार्ज और बेसिक ग्रुप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज। ऐसी आयन जिसके ऊपर पॉजिटिव निगेटिव दोनों चार्ज प्रेजेंट होते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, ज्विटर आयन बोलते हैं। एक ही मॉलिक्यूल, उसके ऊपर क्या बेटा, पॉजिटिव पार्ट भी है, पॉजिटिव चार्ज भी है और निगेटिव चार्ज भी है, उनको क्या बोलते हैं अपन, ज्विटर आयन बोलते हैं, ठीक है भाई। ये क्या, इसके पास देखो सिर्फ एसिडिक ग्रुप है, क्या इसके पास कोई बेसिक ग्रुप है? नहीं, इसके पास सिर्फ एसिडिक ग्रुप है, बेसिक ग्रुप नहीं है। तो क्या ये ज्विटर आयन हमारा बना पाएगा?
नहीं, ये हमारा ज्विटर आयन नहीं बना पाएगा। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूँ बेटा किसकी, सैलिसिलिक एसिड की, अगर मैं बात करता हूँ सैलिसिलिक एसिड के, तो ये भी क्या है बेटा हमारा एक एसिड है, इसके पास भी क्या है बच्चों, सिर्फ हमारा, सिर्फ हमारे पास एसिडिक ग्रुप है, इसके ऊपर कोई बेसिक ग्रुप नहीं है, ये भी नहीं बना पाएगा। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ सल्फेनिलिक एसिड की, सल्फेनिलिक एसिड की बात करूँ तो बेटा इसका स्ट्रक्चर हमारा कैसा रहता है, इसका स्ट्रक्चर होता है देखो कुछ इस प्रकार, इसका स्ट्रक्चर कैसा रहता है हमारा, कुछ इस प्रकार, ठीक है, इसका स्ट्रक्चर होता है हमारा कुछ इस प्रकार। अब यहाँ से बेटा ये क्या करेगा, N H two, N H two, ठीक है, घर में ही चोरी करेगा, अपने ही भाई का प्रोटॉन चुरा लेगा, ठीक है, और खुद तो चला जाएगा प्रोटोनेटेड फॉर्म में, खुद तो चला जाएगा बेटा प्रोटोनेटेड फॉर्म में, एन एच थ्री प्लस बना लेगा और इसको भेज देगा कहाँ, इसका बना देगा एस ओ थ्री माइनस, इसका बना देगा बेटा S O three minus, and this is a zwitter ion, this is a zwitter ion. So correct option is option number 4। So correct option is option number 4, ठीक है। चलिए अब करते हैं बेटा next question. Acetaldehyde can not show, acetaldehyde can not show. बेटा एक बात बताओ, अभी मैंने आप लोगों को लुकास टेस्ट के बारे में पीछे बताया था, ठीक है, तो लुकास टेस्ट कौन देते हैं बेटा हमारे, आपके लुकास टेस्ट देते हैं अल्कोहल्स। लुकास टेस्ट क्या देते हैं, कौन देते हैं बेटा हमारे, अल्कोहल देते हैं, ठीक है, एल्डिहाइड नहीं देते हैं। तो बेटा ये कौन को एसिटल्डिहाइड कौन सा शो, आ, कौन सा टेस्ट शो नहीं करेगा, लुकास टेस्ट शो नहीं करेगा। सो ऑप्शन 2 इज करेक्ट, ठीक है। चलिए आप करते हैं next question. Which of the following compound A would have the smallest of pKa, ठीक है। अब देखो pKa स्मॉलेस्ट का मतलब क्या है यहाँ पे, देखो अगर कोई एसिड बहुत ज्यादा अच्छा एसिड है तो उसके अंदर बेटा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन की वैल्यू बहुत ज्यादा आती है, अल्फा की वैल्यू बहुत ज्यादा आती है, क्योंकि अगर अल्फा की वैल्यू ज्यादा आएगी तभी तुम्हारा H प्लस ज्यादा आएंगे, तो जब तुम्हारा H प्लस ज्यादा आएगा तभी तुम्हारा क्या होगा बेटा, पीएच कम आएगा, तभी तुम्हारा पीएच क्या आएगा बेटा, कम आएगा, ठीक है। अब देखो अल्फा ज्यादा होगा तो Ka ज्यादा होगा, Ka ज्यादा होगा तो pKa कम होगा, तो lower the value of pKa, lower the value of pKa, high will be the strength of acid, high will be the strength of acid. pKa जितना कम एसिडिटी उतनी ज्यादा, pKb, pKb जितना कम, pKb जितना कम बेसिसिटी उतनी ज्यादा, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज का। Ka Kb ज्यादा होंगे तब ज्यादा अच्छे एसिड बेस होंगे, और pKa pKb क्या होंगे, कम होंगे तो ज्यादा अच्छे एसिड बेस होंगे। क्यों? क्योंकि pKa हमारा minus of log of Ka होता है, Ka ज्यादा होगा तो pKa वैल्यू खुद कम आ जाएगी, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर देखो बेटा सबसे अच्छा एसिड कौन है, जो सबसे अच्छा एसिड उसका सबसे छोटा, उससे उसके pKa की सबसे कम वैल्यू, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर देखो बेटा आपके इसमें देखो देखने में क्या लग रहा है, सारे आपके क्या है सेम से ही हैं, सारे सेम से ही, कोई खास डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस क्या आ रहा है, फ्लोरीन की पोजीशन का डिफरेंस आ रहा है, फ्लोरीन की पोजीशन का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर पहले वाले में भी जो सी एच थ्री सी जो आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, सी डब्ल्यू एच ग्रुप है, उसके पहले ऑप्शन में उसके alpha beta gamma, gamma position पे फ्लोरीन लगे हुए हैं, गामा पोजीशन पे फ्लोरीन लगे हुए हैं। दूसरे के ऊपर, दूसरे में क्या है, यानी कि थर्ड पोजीशन पे। दूसरे की अगर मैं बात करूं तो बेटा फर्स्ट पोजीशन पे जस्ट बगल वाले कार्बन पे ही दोनों फ्लोरीन लगे हुए हैं। अब हमें पता है इंडक्टिव इफेक्ट जो है ना, इंडक्टिव इफेक्ट डिस्टेंस के साथ कम होता रहता है। इंडक्टिव इफेक्ट हमारा डिस्टेंस के साथ कम होता रहता है, जितना ज्यादा डिस्टेंस उतना ही आपका वीक इंडक्टिव इफेक्ट। तो हमारा बेटा जैसे जैसे हमारा फ्लोरीन क्या होगा, कार्बन से दूर जाना शुरू करेगा, इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता रहेगा हमारा, कम होता रहेगा। सबसे स्ट्रॉन्ग इंडक्टिव इफेक्ट किसमें रहेगा, सबसे स्ट्रॉन्ग इंडक्टिव इफेक्ट हमारा यहाँ पर देखने को मिलेगा। और इंडक्टिव इफेक्ट ज्यादा होगा तो निगेटिव चार्ज को हमारा, निगेटिव चार्ज क्या करेगा बेटा, ज्यादा स्टेबलाइज हो जाएगा फ्लोरीन के इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से, और प्रोटॉन आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। So option two is correct, option two is correct. इन चारों के अंदर सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड जो है हमारा सेकंड वाला है, और इसके लिए हमारा पीके क्या आएगा आपका सबसे कम आएगा। अब करते हैं बेटा next question. C H three C H two C H O dilute N A O H डाल दिया आप लोगों ने, और क्या मिल गया, अरे यहाँ पे तो कोई एल्कली मिल गया। यहाँ पे क्या मिल गया हमें, कोई एल्कली मिल गया। The product in the above reaction, इसके अंदर बेटा प्रोडक्ट क्या मिलेगा, एल्डिहाइड। एल्डिहाइड में डाइल्यूट NaOH, एल्डिहाइड में डाइल्यूट NaOH। तो बेटा जहां पे भी एल्डिहाइड देखो वहां पे एल्डोल देखने की कोशिश जरूर करो, यहाँ पर भी एल्डिहाइड देखो वहां पर एल्डोल देखने की भी कोशिश जरूर करो। डाइल्यूट NaOH है, डाइल्यूट NaOH है तो यहाँ पर एल्डोल के चांसेस हो सकते हैं, बशर्ते इसके पास कोई अल्फा हाइड्रोजन हो। पता चला बेचारे के पास अल्फा हाइड्रोजन ही नहीं है, यहाँ हम एल्डोल के सपने देखने शुरू कर दें। ठीक है, C H three C H two C double bond O H, ठीक है। देखो अब यहाँ पर क्या होगा बेटा, डाइल्यूट NaOH की वजह से यहाँ पर टोटोमेरिज्म देखने को मिलेगा, टोटोमेरिज्म देखने को मिलेगा। चलिए भाई टोटोमेरिज्म भी करा देते हैं इसका, C H three C H double bond C O H, ठीक है। बेसिक मीडियम है, बेसिक मीडियम है हमारे पास, तो बेटा इसको रहने दो O माइनस एन ए प्लस की फॉर्म में, ठीक है। अब बेटा हमारे पास क्या है, दूसरा तुम्हारे पास दूसरा भी एक एल्डिहाइड पड़ा है, ठीक है। निगेटिव चार्ज इधर आएगा, ये निगेटिव चार्ज कार्बन पर अटैक करेगा, ठीक है। डबल बॉन्ड हमारा शिफ्ट हो जाएगा, हम लोगों को क्या मिल जाएगा, हम लोगों को मिल जाएगा C H three C H two, ठीक है, सी ओ एच, ठीक है। चलिए यहाँ से क्या आया हमारे पास, यहाँ से आ गया बच्चों।
चलिए ठीक है, इसका हाइड्रोलिसिस कराते हैं, इसका हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो अपन को क्या मिल जाता है यहाँ पर, C H three C H two C C H two O H C H C H three C double bond O H. ठीक है, चलो भाई देखो, देखो किसमें एल्डोल प्रोडक्ट हम लोगों को देखने को मिल रहा है, देखो किसमें हमें एल्डोल प्रोडक्ट देखने को मिल रहा है, ऑप्शन टू, ऑप्शन थ्री, लेकिन ऑप्शन टू में क्या है हमारा सी एच थ्री गायब है, ऑप्शन टू में हमारा, ऑप्शन थ्री में हमारा क्या है सी एच थ्री गायब है। तो correct option is, correct option is option number four, correct option is option number four. ठीक है, चलिए आप करते हैं बेटा next question. C H three C double O H and C six H five C double O H can be distinguish by ethyl alcohol और बेंजाइल अल्कोहल को आप किस तरीके से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। ठीक है, तो पहला बेटा फ्लेम टेस्ट, हाँ फ्लेम टेस्ट की हेल्प से हम लोग कर सकते हैं, फ्लेम टेस्ट की हेल्प से हम लोग कर सकते हैं, दोनों अलग अलग कलर शो करेंगे। सोलिबिलिटी इन वाटर, हाँ इथाइल अल्कोहल हमारा वाटर में सोल्यूबल होता है, जबकि बेंजाइल अल्कोहल इतना सोल्यूबल नहीं होता है। फिजिकल स्टेट की बात करूं तो बेटा ये लिक्विड स्टेट में होगा हमारे इथाइल अल्कोहल, और बेंजाइल अल्कोहल हमारा सॉलिड स्टेट में होता है। तो बेटा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा, option D, that is all of these. Next question, which of the following compound does not have carboxyl group. इनमें से किसके पास कार्बोक्सिल ग्रुप नहीं है? मिथेनोइक एसिड में है, इथेनोइक एसिड में है, बेंजोइक एसिड में है, पिक्रिक एसिड। पिक्रिक एसिड क्या होता है बेटा हमारा? पिक्रिक एसिड होता है हमारा two four six tri nitrophenol, two four six tri nitrophenol, ठीक है, क्योंकि तीन तीन NO2 ग्रुप लगे होने की वजह से ये बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग एसिड की कैटेगरी में आ जाता है, तो इसलिए इसका नाम रख दिया गया है पिक्रिक एसिड। बट इसके अंदर कोई भी कार्बोक्सिलिक ग्रुप, COOH ग्रुप इसके अंदर नहीं होता है, इसके अंदर फिनोलिक ग्रुप प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो correct option is option number three. Next question, the acetophenone can be converted to ethyl benzene. Acetophenone से क्या बना दिया हम लोगों ने? एसिटोफिनोन से बच्चा हम लोगों ने क्या बना दिया? एसिटोफिनोन से हम लोगों ने बना दिया इथाइल बेंजीन। एसिटोफिनोन से हम लोगों ने क्या बना दिया? इथाइल बेंजीन। अरे ये रिएक्शन कुछ याद सा आ रहा है आपको? ये तो क्लेमेंसन रिडक्शन है ना, ये तो हमारा क्लेमेंसन रिडक्शन है। किसमें होता है? जिंक अमलगम और HCl से होता है। किससे होता है? जिंक अमलगम और HCl से होता है। ऑप्शन फोर इज करेक्ट. ठीक है, चलिए next question, which of the following would produce secondary alcohol. देखो बेटा कीटोन है, कीटोन का अपन किसके साथ, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन कराएंगे, यहाँ से सी एच थ्री माइनस निकलेगा, अटैक करेगा तो अपन को मिल जाएगा टर्शियरी अल्कोहल। यहाँ पर मिलेगा बेटा टर्शियरी अल्कोहल। कीटोन का रिडक्शन कराएंगे with A L I, L I A L H four, तो बेटा यहाँ पर क्या मिल जाएगा हम लोगों को? सेकेंडरी अल्कोहल मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा हम लोगों को? सेकेंडरी अल्कोहल मिल जाएगा, सी सिक्स एच फाइव, ठीक है, सी ओ एच, ठीक है, सी ओ एच, और बेटा एक एच हमारे यहाँ पर लेके हो गया सी एच थ्री, यहाँ पर मिल गया हम लोगों को सेकेंडरी अल्कोहल। यहाँ पर ऑप्शन थ्री में एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड का हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन कराते हैं, एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड का हम ग्रिग्नार्ड एजेंट के साथ अगर रिएक्शन कराएंगे तो बेटा यहाँ पर हम लोगों को क्या मिल जाएगा, यहाँ पर बच्चों हम लोगों को मिल जाएगा C six H five C O minus M G B R H, ठीक है। रिडक्शन कराएंगे बेटा, इसका रिडक्शन कराएंगे, इसका रिडक्शन कराएंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, एक सेकेंडरी अल्कोहल मिल जाएगा, सेकेंडरी अल्कोहल मिल जाएगा। कौन सा सेकेंडरी अल्कोहल मिल जाएगा, C six H five C O H C H three, ठीक है। यहाँ पर क्या मिल गया हम लोगों को, एक सेकेंडरी अल्कोहल मिल गया, ठीक है बेटा। एल्डिहाइड, एल्डिहाइड का अपन क्या कराएंगे, रिडक्शन कराएंगे विद एल एल एच फोर, तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, यहाँ पर हम लोगों को मिल जाएगा प्राइमरी अल्कोहल। हम लोगों को यहाँ क्या मिल जाएगा, primary alcohol. So option two, option two and option three both are correct, ठीक है। Option two and option three both are correct, ठीक है। चलिए करते हैं next question. Choose the amide which on reduction with L L H four yields a secondary amine, ठीक है। देखो बेटा हमें चाहिए सेकेंडरी अमाइन। सेकेंडरी अमाइन मेरे को कब मिलेगा, जब मैं किसी सेकेंडरी अमाइड का रिडक्शन कराऊंगा तब मेरे को सेकेंडरी अमाइन मिलेगा, ठीक है। तो देख लो इनमें से सेकेंडरी अमाइड कौन सा है हमारा, सेकेंडरी अमाइड हमारे पास बेटा N methyl ethanamide, N methyl ethanamide, ethanamide, और बेटा इस पे क्या लगा देना है अपन को, एक मिथाइल ग्रुप लगा देना है, ठीक है। इसका रिडक्शन कराएंगे आप लोग, इसका रिडक्शन कराएंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, C H three C H two N H C H three and this is a secondary amine, ठीक है। ऑप्शन टू इज करेक्ट, ठीक है। चलिए अब करते हैं next question. Alkyl halide R X on treatment with K C N followed by reduction leads to the formation of, ठीक है। देखो बेटा हमारे पास एक एल्काइल हैलाइड है, इसकी रिएक्शन करा देंगे अपन किसके साथ, के सी एन के साथ, तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, हम लोगों को मिल जाएगा आर सी एन, ठीक है। हम लोगों को क्या मिल जाएगा, आर सी एन मिल जाएगा, हम लोगों को एल्काइल साइनाइड मिल जाएगा। अगर यहाँ पर के सी एन की जगह ए जी सी एन होता तो हम लोगों को साइनाइड की जगह आइसोसाइनाइड ग्रुप हमारा अटैच होता है, एन सी मिलता, आर एन सी हम लोगों को मिलता है, ठीक है। इसका कराना है बेटा आप क्या, अब अपन को इसका करा देना है रिडक्शन, इसका करा देना हम लोगों को रिडक्शन, रिडक्शन कराएंगे, रिडक्शन कराएंगे तो बेटा क्या होगा, हम लोगों को मिल जाएगा आर सी एन से R C H two N H two, हम लोगों को क्या मिल जाएगा बच्चों, R C H two N H two, ठीक है। Cyanide group C N group के रिडक्शन पे हम लोगों को क्या मिल जाता है, C H two N H two हम लोगों को मिल जाता है, यानी कि हम लोगों को प्राइमरी अमीन मिल जाता है। तो यहाँ पर हमारा क्या बन गया, एक प्राइमरी अमीन बन गया, विच इज ऑप्शन टू। हम लोगों को क्या बन गया, option two, R C H two N H two हम लोगों को मिल गया, ठीक है। चलिए अब करते हैं next question. C H C L three and K O H on heating with the compound form a bad smelling product, ठीक है। कंपाउंड is C H C L three, ठीक है, C H C L three chloroform की हम रिएक्शन करा रहे हैं बेटा किसके साथ, के ओ एच के साथ। ये कुछ जाने पहचाने से रिएक्शन नहीं लग रहा आपको, ये कुछ जाने पहचाने से रिएक्शन नहीं लग रहा बेटा, ये हमारा कार्बोलामिन रिएक्शन की बात चल रही है यहाँ पे, या कार्बोलामिन टेस्ट भी बोल सकते हो, ठीक है। ये प्राइमरी अमीन को आप डिस्टिंग्विश करने के काम आता है, ठीक है, प्राइमरी अमीन्स को डिस्टिंग्विश करने के काम आता है। तो प्राइमरी अमीन्स क्या करती है बेटा, इसके साथ रिएक्ट करके हमारा आइसोसाइनाइड बनाती है, which is a bad smelling compound, ठीक है। प्राइमरी अमीन्स क्या करती है बेटा, इसके साथ रिएक्ट करके एक आपका आइसोसाइनाइड्स बनाती है, which is a bad smelling compound. तो देखो बेटा इसमें से कहाँ पर है हमारे पास प्रोडक्ट, क्या बनेगा हमारे पास, प्रोडक्ट बनेगा आपका isocyanide, that is option two is correct, that is option two is correct, ठीक है। चलिए next question, which will not go for diazotization. Diazotization मतलब डाइजोनियम सॉल्ट बनाना हमें। डाइजोनियम सॉल्ट बनाने की कंडीशन क्या होती है, हमारे पास प्राइमरी एरोमेटिक अमीन होना चाहिए, उसी का अपन डाइजोटाइजेशन करा सकते हैं, ठीक है। प्राइमरी सेकंड प्राइमरी एरोमेटिक अमीन होगा, उसी का अपन डाइजोटाइजेशन करा सकते हैं। तो देखो इसमें से हमारे पास कहाँ पर है बेटा primary amine, primary aromatic amine, देखो ये हमारा प्राइमरी हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा सेकेंडरी हो जाएगा, ठीक है, ये बेटा प्राइमरी हो जाएगा और ये भी हमारा क्या हो जाएगा, प्राइमरी हो जाएगा। तो सारे देंगे एक्सेप्ट टू, ठीक है, सभी डाइजोटाइजेशन में जाएंगे एक्सेप्ट टू, ठीक है। चलिए next question, Hinsberg's method to separate amines is based on the use of, ठीक है। देखो बेटा हिंसबर्ग मेथड में हम लोग क्या करते थे, हिंसबर्ग मेथड में हम लोग एक बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड लेते थे। तो बेटा यहाँ पर हमें क्या मिलता था, यहाँ पर हम लोगों को सल्फोनामाइड प्रोडक्ट मिलता था, ठीक है। देखो प्राइमरी प्राइमरी अमीन अगर हम लेते थे, प्राइमरी अमीन हम लोग लेते थे तो बेटा उसमें क्या रहता था, प्राइमरी अमीन के केस में हमें जो प्रोडक्ट मिलता था, ठीक है, प्राइमरी अमीन के केस में जो प्रोडक्ट मिलता था वो बेटा सोल्यूबल होता था, सोल्यूबल होता था एल्कली के अंदर, सोल्यूबल होता था हमारा एल्कली के अंदर। सेकेंडरी के केस में हम लोगों को जो प्रोडक्ट मिलेगा, सेकेंडरी अमाइन अगर हम लोग लेते हैं तो जो हम लोगों को प्रोडक्ट मिलता था वो बेटा क्या होता था हमारा इनसॉल्यूबल होता था, इनसॉल्यूबल होता था एल्कली के अंदर। चलिए, और टर्शियरी अगर हम लोग अमीन लेते थे तो टर्शियरी अमीन के केस में हमें कोई प्रोडक्ट ही नहीं मिलता था, कोई रिएक्शन ही नहीं मिलता था। तो इसकी हेल्प से, इसकी हेल्प से क्या कर सकते थे अपन, सेपरेट आउट कर सकते थे, डिस्टिंग्विश कर सकते थे तीनों अमीन को, ठीक है। चलिए, तो बेटा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारे पास, option number one, option number one benzene sulfonyl chloride हम लोगों को इसके अंदर लेना होता है, ठीक है। चलिए next question, which of the following is strongest base. इसके अंदर बेटा स्ट्रॉन्गेस्ट बेस हमारा कौन सा होगा, स्ट्रॉन्गेस्ट बेस हमारा कौन सा होगा, पहला C six H five N H two, para N O two C six H four N H two, meta night N O two C six H four N H two और लास्ट में हमारे पास आ जाता है C six H five C H two C H two, यहाँ पे एक एन एच टू भी होगा आई थिंक, ठीक है। तो चलिए इनमें से सबसे अच्छा स्ट्रॉन्गेस्ट बेस हमारा कौन सा होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कौन सा बेटा हमारे पास, ये देखो पहले वाले केस में हमारे पास क्या है, यहाँ पर तो बेटा अब देखो पहला, दूसरा और तीसरा, ये सारे के सारे हमारे पास क्या है, ये सारे के सारे हमारे पास एरोमेटिक अमीन्स है, ये सारे क्या है हमारे पास एरोमेटिक अमीन्स है, ठीक है। And the last one is aliphatic amine, ठीक है। बेटा देखो फर्क क्या आ रहा है एरोमेटिक अमीन और एलिफेटिक अमीन में, डिफरेंस क्या आ रहा है। एरोमेटिक अमीन के अंदर आपका जो NO2 है उसका लोन पेयर रेजोनेंस में रहेगा, NO2, NH2 का, सॉरी, आपके पास जो NH2 का लोन पेयर है हमारे एरोमेटिक अमीन के केस में, वो क्या रहेगा बच्चों, हमारा रेजोनेंस में रहेगा, रिंग के अंदर जाएगा, ठीक है। जिसकी वजह से, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से क्या होगा बच्चों, जिसकी वजह से इसका लोन पेयर उतने अच्छे से अवेलेबल नहीं है फॉर डोनेशन, इसकी वजह से इसकी क्या हो जाएगी बेटा, बेसिसिटी, बेसिसिटी आपकी डिक्रीज कर जाएगी। तीनों केसेस में बेसिसिटी आपकी डिक्रीज कर जाएगी। NO2 group लगा दोगे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, वो और ज़्यादा लोन पेयर को खींचेगा तो इसकी बेसिसिटी और ज़्यादा कम हो जाएगी, ठीक है। स्ट्रॉन्ग बेस हमारा कौन सा निकल कर आएगा फिर the aliphatic one, aliphatic one, क्योंकि इसके अंदर बेटा इसका जो लोन पेयर कॉन्जुगेशन में नहीं है, रेजोनेंस में नहीं है, ये ज़्यादा फ्री है फॉर डोनेशन, तो ये ज़्यादा अच्छा स्ट्रॉन्ग बेस होगा, ठीक है। चलिए अब करते हैं next question. What is Z in the following reaction. देखो हमारे पास क्या है बेटा, हमारे पास नाइट्रोबेंजीन है, हमारे पास नाइट्रोबेंजीन है, SnHCl के साथ रिएक्शन कराओगे तो इसका हो जाएगा रिडक्शन। की रिएक्शन कराते हैं बेटा हम लोग किसके साथ, NaNO2 के साथ। किसके साथ बेटा, NaNO2 के साथ। अच्छा इसके साथ है ना HCl भी होगा और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम भी होगा, ठीक है। HCl और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम होगा तभी हमारा क्या होगा यहाँ पर डाइजोनियम सोल्ट हम लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। हम लोगों को क्या मिल गया यहाँ पर, डाइजोनियम सोल्ट मिल गया। डाइजोनियम सोल्ट का अपन रिडक्शन करा दें विद NaNH2, तो हम लोगों को वापस क्या मिल जाएगा यहाँ पर, हम लोगों को वापस मिल जाएगी एनिलीन। वापस हम लोगों को क्या मिल जाएगा यहाँ पर, एनिलीन मिल जाएगा, ठीक है। तो X and Z both are aniline, that is option 4 is correct, ठीक है। चलिए करते हैं next question. The action of nitrous acid on a primary amine gives. देखो हम लोग किसी प्राइमरी अमीन की नाइट्रस एसिड के साथ अगर रिएक्शन कराते हैं तो हम लोगों को बेटा डाइजोनियम सोल्ट मिल जाता है, और डाइजोनियम सोल्ट जो होता है हमारा बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है, ठीक है। तो डिकम्पोज हो जाएगा, नाइट्रोजन गैस निकल जाएगी और कन्वर्ट हो जाएगा बेटा किसमें, अल्कोहल में। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा हमारा, अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन 3 इज करेक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हमें बताना है बेटा वाई कौन है, हमें बताना है वाई यहाँ पर क्या प्रोडक्ट फॉर्म हुआ है, ठीक है। ये रहा बेटा हमारे पास, ये रहा बेटा हमारे पास सियानोबेंजीन, ठीक है। इसकी रिएक्शन करा रहे हैं अपन किसके साथ, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ। तो हम लोगों को क्या मिलेगा बेटा, देखो पोलैरिटी की बात करूं तो इसके ऊपर डेल पॉजिटिव, इसके ऊपर डेल माइनस, सी एच थ्री से सी एच थ्री माइनस निकलेगा, किस पे अटैक करेगा, कार्बन सेंटर पे अटैक करेगा। कार्बन सेंटर पे अटैक करके बच्चों हम लोगों को यहाँ पर क्या मिल जाएगा, देखो हम लोगों को मिल जाएगा यहाँ पर एक कार्बन, यहाँ पर लग गया बेटा हमारा सी एच थ्री, ये रहा डबल बॉन्ड एन, ठीक है, बॉन्ड हमारा यहाँ पर इससे नाइट्रोजन पे शिफ्ट हुआ होगा तो नाइट्रोजन के ऊपर आ जाएगा माइनस चार्ज, और यहाँ पर आ गया बेटा हमारा एम जी बी आर, ठीक है, यहाँ पर आ गया बच्चों हमारा एम जी बी आर. अब बेटा इसका कराते हैं अपन हाइड्रोलिसिस, इसका कराते हैं हमारा हाइड्रोलिसिस, ठीक है, इसका अपन हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, हाइड्रोलिसिस कराने के बाद यहाँ पर हम लोगों को मिल जाएगा C H three as it is, double bond N की जगह डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा, ठीक है। किस में कन्वर्ट हो गया बेटा, ये हमारा कन्वर्ट हो गया ये हमारा एसिटोफिनोन में, किस में कन्वर्ट हो गया, acetophenone. So option two is correct, option two is correct, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रक्टोज और कीटो हेक्सोज कंटेन्स। फ्रक्टोज की अगर मैं बात करूं तो बेटा फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर हमारा कैसा होता है, फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर होता है हमारा कुछ इस प्रकार, फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर होता है हमारा कुछ इस प्रकार, ठीक है, कार्बन हाइड्रोजन, एक ओ एच इधर होता है, पहला ओ एच क्या रहता है बेटा लेफ्ट पे राइट, ठीक है, राइट, राइट के बाद फिर से राइट, ठीक है, और नीचे अपना C H two O H, ठीक है। तो बेटा देखो इसके अंदर कितने ओ एच ग्रुप आ गए हमारे, one two three four and five, five हमारे पास क्या आ गए यहाँ पे ओ एच ग्रुप आ गए, सही बात है। सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप की अगर मैं बात करूँ, सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप की बात करूँ तो प्राइमरी कितने इसके पास, प्राइमरी तो इसके पास दो है, प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप इसके पास कितने हैं, दो है, और secondary alcoholic group, secondary alcoholic group एक दो और ये तीन, तीन इसके पास सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप है। अरे वाह, अरे वाह, दो primary alcohol and one keto group, ये तो बेटा सारी स्टेटमेंट ही हमारी क्या होगी, करेक्ट होगी, सारी स्टेटमेंट ही क्या होगी बच्चों, करेक्ट होगी। So option D all of the above. Next question, which is not a reducing sugar, ठीक है, which which is not a reducing sugar. Reducing sugar कौन होती है, रिड्यूसिंग शुगर कौन होती है, जो हमारे Tollens reagent, Fehling solution, Tollens reagent, Fehling solution, ठीक है, और बेटा इसके अलावा, और इसके अलावा बेनेडिक्ट सॉल्यूशन, इनको जो रिड्यूस कर दे वो होती है बेटा आपकी रिड्यूसिंग शुगर, और जो रिड्यूस नहीं कर पाती है वो क्या होती है हमारे पास, वो होती है बच्चों हमारी नॉन रिड्यूसिंग शुगर। तो हम लोगों को अच्छे से बताया कि सुक्रोज क्या होती है बेटा, हमारी एक नॉन रिड्यूसिंग शुगर होती है, इसके पास कोई एल्डिहाइड कीटोनिक फ्री ग्रुप नहीं होता है, रिड्यूस नहीं कर पाती है, ठीक है। चलिए option four is correct. Next question, which one of the following set of monosaccharide forms sucrose. तो बेटा हम लोगों को पता है कि सुक्रोज के अंदर क्या रहता है बेटा, ग्लूकोज वाला पार्ट क्या रहता है हमारे पास, alpha D glucopyranose and beta D fructopyranose present होता है। अल्फा बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होता है हमारे सुक्रोज के अंदर, ठीक है। So option two is correct, option two is correct. Next question, all proteins are, proteins क्या होते हैं बेटा हमारे, पॉलीमर, पॉलीमर्स होते हैं। प्रोटीन, प्रोटीन्स क्या होते हैं हमारे, पॉलीमर्स होते हैं, किसके, अमीनो एसिड के। मोनोमेरिक यूनिट क्या रहती है यहाँ पर, अमीनो एसिड होती है। अमीनो अमीनो एसिड की एक प्रॉपर सीक्वेंस को फॉलो करते हैं कौन, हमारे प्रोटीन्स, ठीक है। So all proteins are polymers. Next question, glucose with excess of phenyl hydrazine forms. Glucose excess of phenyl hydrazine के साथ क्या बनाता है, देखो ये रहा बच्चा हमारे पास ग्लूकोज, ठीक है। एक्सेस ऑफ फिनाइल हाइड्राजीन ले लो बेटा, हम लोगों को यहाँ पर क्या मिल जाएगा, यहाँ पर बेटा हम लोगों को मिल जाएगा हमारा कंपाउंड ग्लूकोसिजोन, ठीक है। That is option number three, option number three is correct. Next question, water insoluble component of starch is, starch में कौन सा हमारा वाटर इनसॉल्युबल कंपोनेंट प्रेजेंट होता है, it is amylopectin, it is amylopectin, option one is correct, ठीक है। चलिए next question, invert sugar, invert sugar is chemically inactive form of sugar, equimolecular mixture of sugar and fructose, mixture of glucose and sucrose, a variety of cane sugar. Invert sugar जो बेसिकली हमारा होता है इक्विमोलर, इक्विमोलर ग्लूकोज और फ्रक्टोज का सॉल्यूशन होता है, इक्विमोलर ग्लूकोज और फ्रक्टोज का सॉल्यूशन होता है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट अपन क्या लेते हैं इसमें, ग्लूकोज और फ्रक्टोज ले लेते हैं। So option two is correct. Next question, the helical structure of protein is stabilised by, ठीक है, हेलिकल स्ट्रक्चर में, प्रोटीन के हेलिकल स्ट्रक्चर में किस बेसिस पर हमारा स्टेबल होता है, एक्चुअली इसके अंदर हमारी हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट होती है। इसके अंदर बेटा क्या प्रेजेंट होता है, हमारा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से इसकी टर्शियरी स्ट्रक्चर इसका निकल कर आता है, ठीक है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से क्या होता है बेटा, स्टेबलाइज होता है। So option two is correct, option two is correct, ठीक है। चलिए next question, Which of the following compound is weakest acid, इनमें से कौन सा हमारा वीकेस्ट एसिड होगा? सारे फिनोल के डेरिवेटिव है, सारे फिनोल के डेरिवेटिव है बेटा। अगर यहाँ पर क्या होता है मेरा H प्लस निकल जाता है तो मेरे को क्या मिल जाएगा, मेरे को मिल जाएगा फिनोक्साइड आयन, मेरे को मिल जाएगा फिनोक्साइड आयन, ठीक है। अब ये O के ऊपर नेगेटिव चार्ज यहाँ पर इसलिए स्टेबल हो जाता है क्योंकि आपका क्या रहता है बेटा, ये रेजोनेंस में रहता है, ये हमारा नेगेटिव चार्ज क्या रहता है बच्चों, रेजोनेंस में रहता है, ठीक है, रिंग के ऊपर जाता है। तो अब देखो अगर मेरा रिंग एक्टिवेटिंग सॉरी अगर मेरा आपका क्या होगा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप प्रेजेंट होगा तो इस नेगेटिव चार्ज को अपने ऊपर खींचेगा और हमारे क्या करेगा, हमारे मॉलिक्यूल को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा। और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा तो वो हमारे मॉलिक्यूल को डिस्टेबलाइज कराएगा। तो जितना अच्छे जितने ज़्यादा जितने ज़्यादा यहाँ पर अपने क्या लगे होंगे हमारे पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे होंगे, हमारा मॉलिक्यूल उतना ही ज़्यादा क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा स्टेबिलिटी की वजह से। अब कॉन्जुगेट बेस अगर मेरा क्या होगा बेटा स्टेबल होगा तो एसिड क्या होगा बेटा स्ट्रॉन्ग होगा, सिंपल कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमारे पास क्या क्या है, NO2 ग्रुप है, ये तो मेटा पे है, मेटा से इतना इफेक्टिवली ये ऑपरेट नहीं कर पाएगा, ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर होना चाहिए, ऑर्थो या पैरा पोजीशन पे प्रेजेंट होना चाहिए। तो पहले वाले तो हटा दो, दूसरे में पैरा पे है, सही है। तीसरे वाले में देखो, तीसरे में क्या तुम्हारा ऑर्थो पे और पैरा पे दोनों पे है, दो दो ग्रुप लगे हुए हैं। और लास्ट वन में इसमें बेटा क्या है हमारा तीन तीन NO2 ग्रुप लगे हुए हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड हो जाएगा ये। स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा रहेगा हमारा, option number four which is our picric acid, ठीक है। पिछले क्वेश्चन में बताया था ना हमारा पिक्रिक एसिड होता है। Next question, the density of glycerol is higher than propanol due to. Glycerol की डेंसिटी प्रोपेनॉल से ज़्यादा होती है ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से ग्लिसरॉल की हमारी डेंसिटी प्रोपेनॉल से ज़्यादा होती है। अब आप लोग कहेंगे कि प्रोपेनॉल के अंदर भी तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, लेकिन बेटा प्रोपेनॉल के अंदर सिर्फ एक OH ग्रुप प्रेजेंट होता है, जबकि हमारे जबकि हमारे ग्लिसरॉल के अंदर तीन तीन OH ग्रुप हमारे प्रेजेंट होते हैं। तो हमारी ग्लिसरॉल की डेंसिटी क्या आती है बेटा, प्रोपेनॉल से काफ़ी ज़्यादा आती है, ठीक है। चलिए next question, the correct order of decreasing acidity of nitrophenols. तो देखो बेटा हम लोगों को पता है कि नाइट्रोफिनॉल जो होते हैं फिनोल से ज़्यादा एसिडिक होते हैं, क्योंकि NO2 ग्रुप क्या लगाता है बेटा आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट लगाता है, जो कॉन्जुगेट बेस को क्या करता है स्टेबिलिटी प्रोवाइड कराता है, ठीक है। अब ये जो हमारा NO2 ग्रुप है, NO2 ग्रुप है, इसका इफेक्ट कहाँ आएगा, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर ही आएगा, इसीलिए हमारा ऑर्थो और पैरा पोजीशन से ही ये बेटा क्या लगा पाता है अपना माइनस आर इफेक्ट लगा पाता है, माइनस आर इफेक्ट लगा पाता है ऑर्थो और पैरा पोजीशन से, माइनस आर लगा पाता है, ठीक है। मेटा पोजीशन से सिर्फ अपना माइनस आई इफेक्ट लगा पाता है, सिर्फ माइनस आई इफेक्ट लगा पाता है, ठीक है, माइनस आर नहीं लगा पाता, ठीक है। तो बेटा यहाँ से हमें ये पता चल जाता है कि ऑर्थो और पैरा क्या होना चाहिए बेटा, ज्यादा आपके क्या रहेंगे एसिडिक रहेंगे मेटा से, ये बात क्लियर होगी। ऑर्थो और पैरा क्या रहेंगे बेटा हमारे, ज्यादा एसिडिक रहेंगे किससे बेटा, आपके मेटा से। अब क्वेश्चन आता है कि ऑर्थो और पैरा में क्या होगा, ऑर्थो और पैरा में कौन ज्यादा एसिडिक होगा, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो ये हमारा OH ग्रुप है, ये बेटा मैंने क्या बना दिया बेटा, ये मैंने बना दिया तुम्हारा ऑर्थो ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल। तो यहाँ पर है ना, इस जगह पर देखो, इस जगह पर है ना इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट है, जिसकी वजह से ये प्रोटॉन आसानी से डोनेट नहीं कर पाता, इसकी वजह से प्रोटॉन आसानी से डोनेट नहीं कर पाता। तो हमारा ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल क्या रहता है, लेस एसिडिक रहता है in comparison to para nitrophenol. तो ऑर्डर क्या आ जाएगा हमारे पास, पैरा, फिर ऑर्थो और उसके बाद meta. That is option four is correct, that is option four is correct. चलिए next question, the reaction R C O A G plus B R two in C C L four gives R B R plus A G B R plus C O two. ठीक है, ये हमारा कौन सा रिएक्शन है बेटा, ये कौन सा रिएक्शन होता है, ये हमारा हंसडाइकर रिएक्शन होता है। ठीक है, ये क्या रहता है बेटा, हमारा हंसडाइकर रिएक्शन होता है। ठीक है, चलिए next question, the ease of hydrolysis with an alkali in the compounds. ठीक है, इसमें से ईज ऑफ हाइड्रोलिसिस का ऑर्डर क्या रहेगा। तो बेटा यहाँ पर देखो, अगर मैं हाइड्रोलिसिस कराता हूँ, यहाँ पे मेरा लिविंग ग्रुप कौन है, यहाँ पे लिविंग ग्रुप है मेरा सी एल माइनस, इधर मेरे पास लिविंग ग्रुप क्या है, इधर मेरे पास लिविंग ग्रुप है बच्चों C S three C double O O minus, यहाँ पर लिविंग ग्रुप है मेरा C S two five O minus, यहाँ लिविंग ग्रुप क्या है, यहाँ पर मेरा लिविंग ग्रुप है एन एच टू माइनस। सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप यहाँ पर सी एल माइनस है, तो बेटा इसका क्या रहेगा, हाइड्रोलिसिस सबसे आसानी से हो जाएगा। सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप यहाँ पर मैं सी एल माइनस है, तो इसकी हाइड्रोलिसिस क्या हो जाएगी बेटा, आसानी से हो जाएगी। इसके बाद C C S three C O minus, इसके बाद हमारे पास अल्कोहलिक ग्रुप और फिर एन एच टू माइनस। तो बेटा करेक्ट ऑर्डर क्या आ जाएगा हमारे पास, ऑर्डर आ जाएगा वन टू थ्री फोर। ठीक है, ये हमारे पास हाइड्रोलिसिस का ऑर्डर आ जाएगा। ठीक है, next question, identify the starting material of the following reaction. ठीक है, यहाँ पर बेटा हमने क्या लिया, हमने कोई कंपाउंड लिया, मैग्नीशियम ईथर के साथ इसकी रिएक्शन कराई। ठीक है, मैग्नीशियम ईथर, मैग्नीशियम ईथर के साथ हम लोग ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाते हैं। ठीक है, तो पहले तो देखो कोई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तो नहीं बन रहा। ठीक है, चलिए इसके बाद बेटा क्या करा अपन ने, इस पे से सी ओ टू पास करी। इसके बाद हमने क्या करा, सी ओ टू पास करी। तो सी ओ टू देखो, हम अगर कोई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लेंगे तो अगर मैं उसमें से सी ओ टू पास करूंगा, सी ओ टू पास करूंगा और उसका हाइड्रोलिसिस करूंगा, तो बेटा क्या होता है हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप बन जाता है। यहाँ से ये तो पता चल गया कि मेरा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है और यहाँ पर कोई ना कोई क्या होगा बेटा, यहाँ पर एक एल्काइल हैलाइड प्रेजेंट होगी। ठीक है, अगर मान लो मेरे पास एल्काइल हैलाइड क्या आर एक्स है, आर एक्स के बाद यहाँ पर क्या बना होगा बेटा, यहाँ बना होगा R M G X. R M G X को सी ओ टू के साथ रिएक्ट कराने के बाद क्या बना होगा मेरा आर सी ओ ओ माइनस, और फिर उसका हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो आर सी ओ ओ एच। ठीक है, अब बेटा कंपेयर करो, कंपेयर करके क्या पता चला हमारे पास कि आर ग्रुप हमारे पास यहाँ पर क्या है बेटा, आर ग्रुप क्या है हमारे पास, आर ग्रुप है यहाँ पर हमारे पास बेंजाइलिक ग्रुप। आर ग्रुप कौन सा हमारा बेंजाइलिक ग्रुप है। तो यहाँ पर हमारे पास हैलाइड क्या हो सकती है, हमारे पास हैलाइड होएगी, ठीक है, फिनाइल ग्रुप, फिर सी एच टू और फिर इधर इधर कोई एक्स ग्रुप। तो बेटा ये देख लो कौन से ऑप्शन में प्रेजेंट है, ठीक है, किस ऑप्शन में प्रेजेंट है। देखो पहले ऑप्शन नहीं, दूसरा ऑप्शन नहीं, तीसरा ऑप्शन हाँ, तीसरा ऑप्शन हाँ। ठीक है, हमारे पास क्या बनेगा इसकी हेल्प से, इसकी हेल्प से क्या बन जाएगा हम लोगों को, हम लोगों को मिल जाएगा आपका Grignard reagent P H C H two M G B R. ठीक है, इसका सी ओ टू के साथ रिएक्शन करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा P H C H two C O O minus M G B R plus. Hydrolysis करेंगे तो क्या मिल जाएगा हम लोगों को, P H C H two C double O H, और ये तो हमारा प्रोडक्ट है। सो ऑप्शन थ्री इज करेक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फेलिंग सॉल्यूशन बेटा हमारा क्या होता है? फेलिंग सॉल्यूशन में हमारा एक फेलिंग सॉल्यूशन बेसिकली दो होते हैं, Fehling solution A, Fehling solution B. Fehling solution A में क्या रहता है हमारे पास, कॉपर सल्फेट रहता है, और फेलिंग सॉल्यूशन बी में क्या रहता है हमारे पास, Rochelle salt plus N A O H present होता है। सो ऑप्शन थ्री इज करेक्ट। चलिए ठीक है, next question, the reaction of chloroform with alcoholic K O H and paratoluidine foam, ठीक है बेटा। इसमें देखो हमारे पास क्या है, अल्कोहलिक KOH है और अपन क्लोरोफॉर्म के साथ रिएक्शन करा रहे हैं। कौन सी रिएक्शन लग रही है देखने में, कौन सी रिएक्शन लग रही है बच्चों, ये ये रिएक्शन लग रही है कार्बिलामीन रिएक्शन, ठीक है, कार्बिलामीन रिएक्शन, ठीक है। चलिए तो बेटा इस रिएक्शन में हम लोगों को क्या मिलता है, पहले बताया था थोड़ी देर पहले, ठीक है, bad smell compound isocyanide formation होती है, ठीक है। इस रिएक्शन में क्या होता है हमारा, आइसोसाइनाइड फॉर्मेशन होता है। So correct option is option number four, ठीक है। चलिए next question, decreasing order of basicity of the three isomers of methoxy aniline. देखो मिथॉक्सी ग्रुप जो होता है अपना ओ सी एस थ्री ग्रुप, ये हमारा प्लस एम इफेक्ट भी दिखाता है, ये हमारा प्लस एम या प्लस आर भी बोल देते हैं इसको, प्लस एम या प्लस आर इफेक्ट भी दिखाता है और साथ में माइनस आई इफेक्ट भी दिखाता है, ठीक है। हमें पता है कि plus M plus R effect कहाँ होते हैं, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे ही ऑपरेट होते हैं, ठीक है, आपके मेटा पोजीशन से ऑपरेट नहीं होते हैं। तो अगर मैं मेटा आइसोमर की बात करूंगा तो सिर्फ इसमें माइनस आई इफेक्ट लगेगा, तो ये बेटा जो तुम्हारा नॉर्मल एनिलीन होता है उससे भी कम बेसिक हो जाएगा, मेटा वाला तो सबसे कम बेसिक हो जाएगा, ठीक है बेटा। ये आंसर हो सकता है, ये आंसर हो सकता है, ठीक है, ये और ये तो नहीं होंगे, ठीक है। अब बेटा डाउट आता है यहाँ पर, अब बेटा क्वेश्चन आता है यहाँ पर क्या, ऑर्थो और पैरा में कौन ज्यादा बेसिक होगा, ऑर्थो और पैरा में कौन ज्यादा बेसिक होगा। तो बेटा हम लोगों को पता है कि हमारा इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है, इंडक्टिव इफेक्ट हमारा वीक होता रहता है जैसे जैसे हमारा डिस्टेंस बढ़ता रहता है। सबसे स्ट्रॉन्ग इंडक्टिव इफेक्ट हमारा कहाँ लगेगा, सबसे स्ट्रॉन्ग इंडक्टिव इफेक्ट लगेगा हमारा ऑर्थो पोजीशन पे, और पैरा पोजीशन पे सबसे वीक इंडक्टिव इफेक्ट लगेगा, ठीक है। तो बेटा आपका ऑर्थो वाला, ऑर्थो पोजीशन पे जब हमारा सब्स्टिट्यूएंट होएगा तो उसकी बेसिसिटी क्या आएगी बेटा, पैरा के कंपैरिजन में कम आएगी, क्योंकि वहां पर आपका माइनस आई इफेक्ट ज्यादा लग रहा है। तो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा, सबसे स्ट्रॉन्ग बेस, सॉरी सबसे स्ट्रॉन्ग बेस हमारा क्या हो जाएगा, पैरा वाला बेस अपना सबसे स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, पैरा के बाद ऑर्थो और सबसे कम अपना मेटा वाला। सो ऑप्शन वन इज करेक्ट, ठीक है बेटा, ऑप्शन वन इज करेक्ट, ठीक है। चलिए next question, the value of K B is highest in case of. देखो केबी की वैल्यू ज़्यादा, केबी की वैल्यू ज़्यादा, केबी की वैल्यू ज़्यादा मतलब बेटा बेसिसिटी ज़्यादा। केबी की वैल्यू ज़्यादा तो बेसिसिटी ज़्यादा। अगर बेस डिसोसिएशन कांस्टेंट की वैल्यू ज़्यादा होगी तो उसकी बेसिसिटी ज़्यादा होगी। तो देख लो बेटा केबी सबसे ज़्यादा किसकी होगी, जो सबसे अच्छा बेस होएगा। तो देखो बेटा ये हमारा पैरा मिथॉक्सी एनिलीन है, यहाँ पर पैरा क्लोरो एनिलीन है, यहाँ पे पैरा नाइट्रो एनिलीन है, पैरा मिथाइल एनिलीन है, ठीक है। देखो अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगा, अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगा तो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा तो हमारे पास नाइट्रोजन के ऊपर जो लोन पेयर है वो अवेलेबल नहीं रहेगा फॉर डोनेशन। तो बेटा बेसिक स्ट्रेंथ उसकी क्या हो जाएगी बच्चों, कम हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा तो उस केस में क्या होगा बेटा, अपनी बेसिसिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये हमारा क्या बेटा आपका मिथाइल, ठीक है, डोनेटिंग है, ठीक है। नाइट्रो हटाओ इसको, विड्रॉइंग है। क्लोरो, क्लोरो देखो ऑल्दो क्लोरो जो है आपका प्लस एम इफेक्ट दिखाता है, पर कहीं ना कहीं ये भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप ही होता है, इंडक्टिव इफेक्ट इसका काफी स्ट्रॉन्ग रहता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्लोरीन है और यहाँ पर क्या है बेटा हमारे पास, यहाँ पर हमारे पास मिथॉक्सी है। दोनों में से कौन अच्छा हमारा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है, मिथॉक्सी हमारा अच्छा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है। तो बेटा सबसे स्ट्रॉन्ग बेसिस में कौन सा आ जाएगा हमारा, पैरा मिथॉक्सी एनिलीन सबसे स्ट्रॉन्ग बेस आ जाएगा। Next question, how many primary amines are possible for the formula C4H9N? C4H9N के लिए बेटा क्या है हमारे पास कौन कौन सी प्राइमरी अमीन पॉसिबल है। प्राइमरी अमीन निकालना है आपको, प्राइमरी अमीन निकालना है तो सबसे पहले तो बेटा NH2 पे एक कार्बन लगा दो, NH2 पे एक कार्बन लगा दो, एक कार्बन फिक्स कर दो, NH2 पे एक कार्बन फिक्स कर दो। अब देखो बाकी के तीन कार्बन कैसे कैसे आ सकते हैं, अब देखो बाकी के तीन कार्बन कैसे कैसे आ सकते हैं। एक बार तो हो सकता है तीनों कार्बन एक लाइन में आ जाए, एक एक कंडीशन क्या रहेगी हमारी कि तीनों कार्बन क्या आ जाए बेटा एक लाइन में आ जाए। दूसरी कंडीशन क्या हो जाएगी कि एक कार्बन, एक कार्बन डायरेक्टली अटैच है, उससे फिर और दो कार्बन अटैच है, एक कार्बन डायरेक्टली अटैच है, फिर उससे भी क्या है बेटा तुम्हारे पास दो कार्बन अटैच है। ये दूसरी कंडीशन हो गई। तीसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन क्या हो जाएगी बेटा कि जो हमारा NH2 से कार्बन लगा हुआ है उसी के ऊपर दो कार्बन अटैच्ड है, उसी के ऊपर दो कार्बन क्या है बेटा तुम्हारे पास अटैच्ड है, ठीक है। तो एक कार्बन जो बचेगा एक कार्बन में से किसी पे लगा दो, ठीक है। इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी आ रही है क्या, इसके अलावा बेटा कोई पॉसिबिलिटी आ रही है, देखो चेक करो, इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी आ रही है क्या, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास कोई पॉसिबिलिटी आ रही है, हाँ इसके अलावा एक पॉसिबिलिटी और आ जाएगी कि बेटा इस कार्बन पे दो कार्बन ना अटैच होके क्या हो जाए बेटा तुम्हारे पास तीन तीन कार्बन अटैच्ड हो जाए, ठीक है, तीन तीन कार्बन अटैच हो जाए। तो टोटल कितने आइसोमर आ गए आपके पास, चार आइसोमर आ गए। Option four is correct, option four is correct, ठीक है। बेटा इस चीज़ में ध्यान रखना, देखो अल्कोहल के केस में हम लोग ये देखते हैं कि कार्बन जिस पे OH ग्रुप जिस कार्बन पे अटैच है वो कितने कार्बन से अटैच है, लेकिन एमीन्स के केस में, लेकिन एमीन्स के केस में हम देखते हैं कि नाइट्रोजन डायरेक्टली कितने कार्बन से अटैच है। प्राइमरी हमें अमीन देखना है तो नाइट्रोजन सिर्फ एक ही कार्बन से अटैच होना चाहिए, वो कार्बन चाहे कितने भी कार्बन से अटैच हो। अल्कोहल के केस में क्या देखना होता है, अल्कोहल के केस में देखते हैं कि हमारे पास जो कार्बन अटैच है वो जिस, ओ एच ग्रुप जिस कार्बन से अटैच है वो कितने कार्बन से अटैच है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन सिर्फ ये देख रहे हैं कि N H two group, N H two group से, सॉरी नाइट्रोजन से कितने कार्बन अटैच है। So option 4 is correct. Which of the following exist as zwitter ion, इनमें से कौन सा हमारा ज्विटर आयन की तरह एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो बेटा हमारा जो सल्फेनिलिक एसिड होता है इसके अंदर बेटा S O three H group भी होता है और एन एच टू ग्रुप भी होता है, ठीक है। ज्विटर आयन क्या होते हैं, ज्विटर आयन वो आयन होते हैं जिसके ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चार्ज एक ही मॉलिक्यूल में एक साथ एग्जिस्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो देखो बेटा यहाँ पर ये एक एसिड ग्रुप है, ये हमारे पास क्या है, एक बेसिक ग्रुप है। एसिड ग्रुप H प्लस देना चाहता है, बेसिक ग्रुप H प्लस लेना चाहता है। अगर ये N H two S O three H से प्रोटॉन एक्सेप्ट कर लेगा तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, हम लोगों को मिल जाएगा एस ओ थ्री माइनस, ठीक है, एस ओ थ्री माइनस और N H three plus, and this is a zwitter ion, this is a zwitter ion, ठीक है। So option 3 is correct, option 3 is correct, ठीक है। चलिए next question, the main structural feature of protein is, ठीक है। प्रोटीन के अंदर बेटा हमें क्या देखने को मिलता है, ester linkage, ether linkage, peptide linkage या ऑल ऑफ दीज। बेटा प्रोटीन के अंदर हमें पेप्टाइड लिंकेज देखने को मिलता है, अमीनो एसिड का एक का C double O H group, ठीक है, और दूसरे का बेटा अमीन ग्रुप, ठीक है। ये बेटा क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं, यहाँ से वाटर निकल जाता है और हमें पेप्टाइड बॉन्ड देखने को मिल जाता है, ठीक है। So option 3 is correct. चलिए ठीक है, next question, which of the following pair give positive Tollens test, इसमें से कौन सा बेटा पॉजिटिव टोलेंस टेस्ट देता है। देखो जिसके पास भी बेटा एल्डिहाइड या अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन जो होते हैं, ठीक है, एल्डिहाइड और अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन जो होते हैं बेटा क्या देते हैं, हमारा पॉजिटिव टोलेंस टेस्ट देते हैं, ठीक है। जो हमारा ग्लूकोज है, ग्लूकोज के अंदर बेटा क्या है, ग्लूकोज हमारा एक एल्डिहाइड है, ग्लूकोज क्या है बच्चों हमारा एल्डिहाइड है, और फ्रक्टोज क्या है बेटा, फ्रक्टोज के अंदर हमारा फ्रक्टोज जो है हमारा अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन है, फ्रक्टोज क्या है बच्चों हमारा अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन है। तो फ्रक्टोज भी बेटा क्या देगा हमें, पॉजिटिव टेस्ट देगा टोलेंस रिएजेंट का। So option 2 is correct, ठीक है, ऑप्शन 2 इज करेक्ट। तो इसी के साथ हमारा केमिस्ट्री पोर्शन कंप्लीट होता है। विदा लेने के वक्त आ गया है, मिलते हैं अगले मॉक टेस्ट में। Thank you.
हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब? आई होप सब एकदम ठीक होंगे। तो चलिए आपके मॉक टेस्ट 7 का बॉटनी सेक्शन हम लोग यहाँ पर एनालाइज कर लेते हैं। आई होप आप लोग सारे मॉक टेस्ट दे रहे हैं, syllabus के अकॉर्डिंग प्रिपेयर कर रहे हैं और फिर अपना मॉक टेस्ट दे रहे हैं और हर बार आपको अपनी गलतियाँ पहले से कम मिल रही हैं। preparation अच्छी रखो, गलतियाँ करो, लेकिन उनको सुधारो भी, उनसे सीखो भी। देखते हैं बॉटनी वाले सेक्शन में आपने कितने क्वेश्चन आप सही अटेम्प्ट कर पाए और जो नहीं है उनको प्लीज़ अपनी मिस्टेक नोटबुक में लिखते रहना, वरना इस एनालिसिस का कोई भी फायदा नहीं है। देखें क्वेश्चंस कैसे आए थे और आपने कैसे स्कोर किया।
तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर हमारे सामने है, किसकी बात हो रही है? The outermost wall layer of microsporangium in anther is. तो हम जब एंथर की बात करते हैं हम लोग उसको बाई लोब्ड और डाइथिकस कहते हैं। दो लोब है और हर लोब में दो थिका है और हर थिका उसका उसके पास स्पोरेंजियम है जिसके अंदर स्पोरोजिनस टिश्यू है, जिसके अंदर पॉलन ग्रेन बनेगा। माइक्रोस्पोरेंजियम में अगर आप देखेंगे तो फोर लेयर की प्रोटेक्शन होती है। सबसे बाहर उसके पास होती है एपिडर्मिस, उसके अंदर होती है एंडोथीशियम, उसके अंदर होती है मिडल लेयर्स और मिडल लेयर्स के सबसे अंदर होती है टेपिटम। तो आउटर मोस्ट हमारे पास होती है एपिडर्मिस और इनर मोस्ट हमारे पास होती है टेपिटम। यहाँ पर आंसर क्या चला जाएगा बच्चे? फोर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्वेश्चन आया है प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस से। मेंडल ने एक टॉल प्लांट लिया, एक ड्वार्फ प्लांट लिया, उनका क्रॉस कराया, यानी मोनोहाइब्रिड क्रॉस जो कि हम लोग पढ़ते हैं। अब एफ टू जनरेशन में उनको एक रेशियो मिलता है थ्री इज टू वन, यही फिनोटिपिक रेशियो हमने पढ़ा हुआ है। इन रिजल्ट से उन्होंने क्या डिड्यूस किया एफ टू में उनको जो थ्री इज टू वन मिला उससे वो क्या बताते हैं बेटा? अपने मोनोहाइब्रिड क्रॉस, पहले तो आपको टॉल और ड्वार्फ से ये समझना है कि इस क्वेश्चन के अंदर बात हो रही है मोनोहाइब्रिड क्रॉस की। किसकी बात हो रही है? मोनोहाइब्रिड क्रॉस की। अपने मोनोहाइब्रिड क्रॉस से दो चीजें उनको समझ में आई थी। सबसे पहली चीज लॉ ऑफ डोमिनेंस, क्योंकि टॉल और ड्वार्फ में से कोई एक ही कैरेक्टर था जो हेटेरोजाइगस कंडीशन में या एफ वन जनरेशन में एक्सप्रेस होता था। दूसरी चीज, जब एफ टू जनरेशन में ड्वार्फ एज इट इज आया, कुछ भी ब्लेंडिंग और मिक्सिंग नहीं हुई, तो उनको समझ में आया कि पक्का ये दोनों अलील सेग्रीगेट होते हैं, ये दोनों फैक्टर सेग्रीगेट होते हैं, उनमें कोई ब्लेंडिंग और मिक्सिंग नहीं होती। तो मोनोहाइब्रिड के बाद जो लॉज ऑफ इनहेरिटेंस हमें मेंडल ने दिए थे, उन्होंने हमें लॉ ऑफ डोमिनेंस दिया था और लॉ ऑफ सेग्रीगेशन दिया था। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट भी उन्होंने दिया था। अगर आपको टू भी करेक्ट लग रहा है तो शायद आपने क्वेश्चन ढंग से नहीं पढ़ा, क्योंकि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट देने के लिए डाई हाइब्रिड क्रॉस होना बहुत जरूरी था। जब तक इन्होंने डाई हाइब्रिड क्रॉस नहीं किया तब तक इन्हें लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के बारे में कुछ नहीं पता था बेटा। लेकिन यहाँ पर टॉल और ड्वार्फ वाला यानी क्वेश्चन में तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस ही हुआ है, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। इनकम्प्लीट डोमिनेंस तो वैसे भी लॉ ऑफ डोमिनेंस का एक्सेप्शन है, तो वो भी मेंडल का लॉ नहीं हो सकता। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस से मेंडल ने हमें दो ही लॉज दिए थे, वन एंड थ्री, आंसर होगा टू। यहाँ पर लिख भी देते हैं हम लोग, आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, टू का आंसर हमारे पास टू ही हो जाएगा। इसको डिफरेंट कलर से लिखते हैं ताकि आपको जो है आंसर्स देखने में थोड़ी सी आसानी हो। तो टू का आंसर मेरे पास हो जाएगा टू। आगे देखते हैं question number three. Question number three, mass of cells enclosed by integument is called. Integuments आपको कहाँ दिख रहे हैं? ओव्यूल की बात हो रही है। आपके सामने यहाँ पर एक एनाट्रोपस ओव्यूल बनाती हूँ, ठीक है, एनाट्रोपस ओव्यूल बनाती हूँ। एनाट्रोपस ओव्यूल के अंदर ये आपका एम्ब्रियो सैक होता है। आप जानते हैं कि ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, ये दोनों आपके इंटेग्यूमेंट्स हैं, ये और ये भी आपके पास इंटेग्यूमेंट्स हैं।
ये और ये भी आपके पास इंटेग्यूमेंट्स है। This portion and this portion is your integument, this portion and this portion is your integument. बीच में जो पूरा का पूरा टिश्यू होता है that is your nucellar tissue. ये न्यूसेलर टिश्यू है यहाँ पे जो प्रेजेंट है और ये इंटेग्यूमेंट्स है। तो इंटेग्यूमेंट के अंदर जो सेल्स मिल रहे हैं, जो पूरा ग्रुप ऑफ सेल्स आपको मिल रहा है, वो और कुछ नहीं न्यूसेलस होता है। उन्हीं न्यूसेलस में से कोई एक सेल जो माइक्रोपाइल की तरफ है वो डिफ्रेंशिएट कर कर मेगास्पोर मदर सेल बनाता है। तो ओव्यूल में दोनों इंटेग्यूमेंट के अंदर अगर आपको कुछ मिल रहा है तो that is your nucellus, right. तो answer here will be one, one, ठीक है। आगे देखें question number 4, strength of the linkage between the two genes is. दो जीन्स हैं उनके बीच में किस पर क्वेश्चन पूछा है हमसे, लिंकेज पर क्वेश्चन पूछा कि कितना स्ट्रॉन्ग लिंकेज है। अब आप मॉर्गन का लिंकेज पढ़कर आए हो बेटा कि अगर मैं क्रोमोसोम पे बात करूं और मैं आपको बोलूं ये एक जीन है, ये दूसरा जीन है, बहुत पास पास है। जब दो जीन बहुत पास पास होते हैं उन, उनका लिंकेज बहुत स्ट्रॉन्ग है, उनमें रिकॉम्बिनेशन होने का चांस बहुत कम है। वहीं अगर मैं आपको बोलूँ इस क्रोमोसोम पे ये वाला एक जीन यहाँ पर प्रेजेंट है और दूसरा यहाँ पर प्रेजेंट है, तो बहुत हाई चांस है कि रिकॉम्बिनेशन में ये दोनों सेपरेट हो जाएंगे। आपसे पूछ रहे हैं स्ट्रेंथ लिंकेज की किस पे डिपेंड करती है। अगर मैं डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में बात करूं तो is it proportionate to the distance between them. दो जीन्स के बीच में अगर डिस्टेंस ज्यादा हो बेटा तो उनमें लिंकेज उतनी कम होगी, उतनी कम होगी। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट तो नहीं है, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट है to the distance between them. जितना ज्यादा डिस्टेंस उतनी कम लिंकेज, तो हम क्या कहेंगे, इट इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट। अगर आपने कहीं पर भी इसका आंसर इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट दिया था तो आपने बिल्कुल ठीक आंसर दिया था, आंसर विल बी 2। ठीक है, आंसर विल बी 2। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन 5 हमको? The promoter site and terminator site for transcription are located at. तो अगर मैं ट्रांसक्रिप्शन यूनिट की बात करूं, यानी प्रमोटर से टर्मिनेटर की बात करूं, तो कोडिंग साइट को रेफरेंस लेकर, कोडिंग स्ट्रैंड को रेफरेंस लेकर, बिल्कुल जैसा आपकी NCERT कहती है, आपका उस यूनिट के लिए जो प्रमोटर साइट होती है वो 5 प्राइम पर होती है और टर्मिनेटर साइट जो होती है वो 3 प्राइम पर होते हैं, क्योंकि हम कोडिंग स्ट्रैंड को रेफरेंस लेते हैं। ठीक है, तो आंसर हमारे पास क्या आएगा, 5 prime upstream and 3 prime downstream respectively. Answer मेरे पास होगा 2। क्लियर है? आगे चलें क्वेश्चन नंबर 6 पर। एक तो बहुत सारे पेजेस एक साथ आगे निकल जाते हैं। अगला क्वेश्चन मेरे पास आ रहा है क्वेश्चन नंबर 6। ये आ रहा है मेरे पास principles of inheritance and variation से। सबसे पहले मेंडल, मेंडल ने हमें दिए थे laws of inheritance. Sutton and Boveri, इन्होंने जीन्स और क्रोमोसोम्स के बीच में कुछ ऑब्जर्वेशंस निकाली, सिमिलैरिटी निकाली और क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस दिया। हेंकिंग ने एक्स बॉडी के बारे में बताया था क्योंकि ये एक इंसेक्ट में स्पर्मेटोजेनेसिस देख रहे थे। अब आधे स्पर्म में एक एक्स शेप स्ट्रक्चर था, आधों में नहीं था। अब जिनमें था इनको पता नहीं था कि एक्स क्रोमोसोम की बात हो रही है, ये एक्स बॉडी बोलते थे, वहां से डिस्कवरी हुई। मॉर्गन की अगर मैं बात करूं, उन्होंने हमें लिंकेज सिखाया है और हुगो डी व्राइस ने हमें सैल्टेशन म्यूटेशन के बारे में बताया। तो आंसर क्या होगा, 2, 1, 4, 3 और 5।
यानी कि ऑप्शन टू। ये तो सिंपल था, डायरेक्टली लिख दूं, आंसर मेरे पास क्या होगा, ऑप्शन टू। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहे क्वेश्चन हमें, in the embryo sac of anatropous ovule the cells present at chalazal end are. आप लोगों के लिए फिर से एक बार एनाट्रोपस ओव्यूल बनाएंगे, ठीक है, ये दोनों इंटेग्यूमेंट्स, यहाँ पर भी इंटेग्यूमेंट्स, यहाँ पर ये दोनों इस तरीके से अटैच्ड है और ये आपका एम्ब्रियो सैक है। इस एम्ब्रियो सैक में ये माइक्रोपाइल है, ये चेलेजा है। चेलेजा की तरफ देखेंगे तो तीन सेल्स होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं एंटीपोडल। माइक्रोपाइल की तरफ देखेंगे तो दो सेल्स हैं जिन्हें, जिनमें फिलीफॉर्म अपैरेटस प्रेजेंट है, ये है सिनर्जिड। और यहाँ पर प्रेजेंट है आपका एग सेल, यहाँ पर प्रेजेंट है आपका एग सेल और बीच में प्रेजेंट है दो पोलार न्यूक्लियाई, दो पोलार न्यूक्लियाई, ऐसा दिखता है एम्ब्रियो सैक। तो एनाट्रोपस ओव्यूल है, एम्ब्रियो सैक है, ये चेलेजल एंड है। चेलेजल एंड पर आपको क्या दिख रहा है, तीन एंटीपोडल्स। तो आंसर क्या होगा, एंटीपोडल, यानी कि आंसर क्या होगा, थ्री। ये पोजीशंस एज इट इज याद रखिएगा, हमेशा ओव्यूल एनाट्रोपस हो, ऑर्थोट्रोपस हो, चेलेजा एंड की तरफ एंटीपोडल्स ही बनते हैं, माइक्रोपाइल की तरफ सिनर्जिड बनते हैं, ये बात आप याद रखना, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर एट बेटा, क्या कह रहे हैं क्वेश्चन नंबर एट मुझे, If there are nine chromosomes in the antipodal cells of monocot plant। अब मोनोकोट हो या डाइकोट मुझे इतना समझ में आ गया, एंजियोस्पर्म की बात कर रहे हैं। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए पहले प्लोइडी समझने की कोशिश करना। आपको एंटीपोडल सेल्स के क्रोमोसोम्स बताए हैं तो आपको पहले तो ये पता होना चाहिए कि एंटीपोडल सेल्स खुद कैसे होते हैं, क्या ये हैप्लॉइड होते हैं, क्या ये डिप्लॉइड होते हैं, क्या ये ट्रिप्लॉइड होते हैं। ऐसे हम अप्रोच करते हैं ऐसे क्वेश्चंस को, ठीक है। अब मुझे पता है एंटीपोडल एम्ब्रियो सैक है, एम्ब्रियो सैक एम्प्लॉइड है, सॉरी हैप्लॉइड है, तो एंटीपोडल भी मेरे पास क्या हो जाएंगे, हैप्लॉइड। हैप्लॉइड यानी कि एन, और इसकी वैल्यू मुझे कितनी दी हुई है, नाइन। यानी एक तरीके से देखा जाए तो क्वेश्चन ने मुझे एन की वैल्यू बता दी कि एन इज इक्वल टू नाइन। अब मुझसे क्वेश्चन पूछ क्या रहा है कि कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स प्रेजेंट है आपके सेकेंडरी न्यूक्लियस में। सेकेंडरी न्यूक्लियस कैसे बनता है, जब पॉलन ट्यूब फटती है, गैमेट्स अंदर आते हैं, दोनों पोलर न्यूक्लियाई फ्यूज कर कर सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाते हैं। तो अगर सबसे पहली चीज मुझसे पूछी है सेकेंडरी न्यूक्लियस, तो मुझे सेकेंडरी न्यूक्लियस की प्लॉइडी तो पता होनी चाहिए। सेकेंडरी न्यूक्लियस बेटा एन प्लस एन मिलने से बना हुआ टू एन है, ठीक है। फिर मुझसे पूछा है primary endospermic cell. Primary endospermic cell fertilization के बाद बनता है और उसके अंदर सेंटर में होते हैं प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस, जो मेल एग से यानी कि मेल न्यूक्लियाई से आपके सेकेंडरी न्यूक्लियस के फ्यूजन करने से बनता है, और इसकी प्लॉइडी होती है थ्री एन। पहले तो मुझे प्लॉइडी पता होनी चाहिए ना, तभी तो मैं कैलकुलेट करूंगी। और तीसरा मुझे बोला है कोलियोराइजा। कोलियोराइजा रेडिकल की कवरिंग है एम्ब्रियोनल एक्सिस में, यानी एम्ब्रियो का हिस्सा है, और एम्ब्रियो डिप्लॉइड होता है। तो इसका मतलब जो तीसरी चीज मुझसे पूछी है, यानी जो कोलियोराइजा मुझसे पूछा है, वो भी कैसा होगा, टू एन, क्योंकि ये एम्ब्रियो का हिस्सा है। तो मुझे सबकी प्लॉइडी पता चल गई और मेरे पास एन की वैल्यू नाइन है। तो आप खुद बता दीजिए सेकेंडरी न्यूक्लियस कितना होगा, नाइन इंटू टू एटीन।
पीईसी की प्लॉइडी कितनी होगी? Nine into three, three twenty seven. Coleorhiza की प्लॉइडी कितनी होगी? नाइन इंटू टू अगेन एटीन, तो एटीन ट्वेंटी सेवन और एटीन आंसर होगा थ्री, आंसर होगा थ्री। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? सेकेंडरी न्यूक्लियस की प्लॉइडी टू एन होती है, वो फ्यूजन से बनता है पोलर न्यूक्लियाई के, लेकिन प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस की प्लॉइडी थ्री एन होती है। इसमें अगर आप कंफ्यूज हुए थे तो इस चीज को जरूर याद रखिएगा, आंसर होगा थ्री। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, किसकी बात हो रही है? मेगास्पोर मदर सेल की। मेगास्पोर मदर सेल कैसे बनता है? मेगास्पोरेंजियम में। मेगास्पोरेंजियम आप किसको कहते हो? ओव्यूल। उसके अंदर स्पोरोजीनस टिश्यू कौन है? न्यूसेलस, भर भर के न्यूसेलस है। न्यूसेलस का कोई एक सेल जो माइक्रोपाइल की तरफ है वो डिफरेंशिएट होकर मेगास्पोर मदर सेल बनाता है, तो बनेगा किससे? न्यूसेलस से, ठीक है। पेराइटल सेल से तो बनने नहीं वाला, चेलेजा तो एम्ब्रियो सैक के बाद बनेगा। इंटेग्यूमेंट्री सेल से नहीं बनता, न्यूसेलस के सेल से बनता है। और न्यूसेलस में भी कौन सी साइड? माइक्रोपाइलर साइड, तो आंसर will be three. आपको याद रखना है बेटा। एंड उसके पास दोनों थे, पर हमेशा माइक्रोपाइल की तरफ वाले सेल्स मेगास्पोर मदर सेल बनते हैं, मियोसिस शुरू करते हैं। डायरेक्टली NCERT में लिखा हुआ है, आप रीड करोगे तो आपको मिल जाएगा, आंसर will be three. आगे देखें क्वेश्चन नंबर टेन, क्या कह रहे हैं क्वेश्चन नंबर टेन हमको? Of the total incident solar radiation, less than dash of this radiation belongs to photosynthetically active radiation. Ecology में पढ़ा होगा आपने ये कि सारी जो एनर्जी है वो सन से आ रही है। अब सन के पास तो हंड्रेड परसेंट एनर्जी है और उसको ट्रैप करना सिर्फ प्लांट्स को आता है, लेकिन प्लांट्स भी पूरी एनर्जी ट्रैप नहीं कर पाते। पूरी एनर्जी में से लेस देन फिफ्टी परसेंट ही फोटोसिंथेटिकली एक्टिव है, उसका भी टू टू टेन परसेंट ही प्लांट ट्रैप कर पाते हैं अपने पूरे फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में। तो टोटल इंसिडेंट लाइट का बच्चे लेस देन फिफ्टी परसेंट ही पहली बात तो फोटोसिंथेटिकली एक्टिव होता है। तो आंसर मेरे पास कितना आ जाएगा, क्योंकि इन्होंने लेस देन ऑलरेडी लिख दिया था तो आंसर मेरे पास क्या हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट। तो टेंथ का आंसर मैं यहाँ पर लिख रही हूँ क्या, फोर। क्लियर है, बढ़िया है। आगे चलें क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलो। तो this is your question number eleven. I hope मैं कुछ बीच में छोड़ना रही हूँ क्योंकि हर बार ऑलमोस्ट हमारी काउंटिंग इधर उधर हो जाती है। तो इलेवेंथ क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं। Which of the following plants does not, देखो उन्होंने खुद नॉट को बोल्ड कर दिया ताकि तुम सिली मिस्टेक ना करो, फिर भी कुछ बच्चे सिली मिस्टेक करते हैं। नॉट इन्होंने लिख दिया और हमसे पूछ क्या रहे हैं इनमें से कौन सा हाइड्रोफिली शो नहीं कर रहा। हाइड्रोफिली का मतलब क्या है बेटा, अगर आप वाटर का यूज कर रहे हैं पॉलिनेशन करवाने के लिए, ऐसी पॉलिनेशन को कहते हैं हाइड्रोफिली। हाइड्रोफिली में एक होता है एपीहाइड्रोफिली, एक होता है हाइपोहाइड्रोफिली। एपीहाइड्रोफिली के एग्जाम्पल में आप लोगों ने वेलिसिनेरिया पढ़ा होगा और हाइपोहाइड्रोफिली के एग्जाम्पल में आप लोगों ने जोस्टेरा पढ़ा होगा। तो ये दोनों एग्जाम्पल आपके पास आते हैं और साथ में फ्रेश वाटर में हाइड्रेला का नाम भी लिखा हुआ है। साथ में NCERT लिखती है कि water hyacinth and water lily. NCERT क्या लिखती है?
वाटर हाइसिंथ जिसका साइंटिफिक नेम आइकोर्निया क्रेसिपेस है, जो कि एक ऑप्शन आपको दिया हुआ है, एंड वाटर लिली। मैं आपको साथ में कॉन्सेप्ट भी रिवाइज करवाना चाहती हूँ। ये दोनों एक्वेटिक प्लांट है, ये दोनों ऐसे प्लांट हैं जो पानी में मिल रहे हैं, दोनों एक्वेटिक प्लांट हैं, लेकिन फिर भी जब इनको पॉलिनेशन करना होता है तो फीमेल अपने आप पानी के सरफेस पर आ जाती है और पोलन की मूवमेंट विंड से हो रही है यानी कि एनिमोफिली, या फिर इंसेक्ट से हो रही है यानी कि एंटोमोफिली। पानी का यूज नहीं करते, एक्वेटिक होने के बावजूद पानी का यूज नहीं करते। और इन दोनों में से एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, जो वाटर हाइसिंथ है उसका साइंटिफिक नेम आइकॉर्निया होता है बेटा, राइट, जिसे टेरर ऑफ बंगाल भी कहते हैं। तो the answer here will be 1। Clear है? आगे देखें क्वेश्चन नंबर 12 देखें। चलो आपको ओड वन आउट बताना है, इन्होंने फिर से बोल्ड कर दिया ताकि आप सिली मिस्टेक ना करो। आपको ओड वन आउट बताना है with respect to Mendel's laws of inheritance. देखते हैं मेंडल ने हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट किए थे 7 सालों तक, 1856 टू 1863। एकदम करेक्ट स्टेटमेंट है, कोई दिक्कत नहीं है। फर्स्ट टाइम स्टेटिस्टिकल एनालिसिस करना, मैथमेटिकल लॉजिक्स देना और ये सारी चीज़ें बायोलॉजी में, में अप्लाई करने वाले ये पहले थे, इसीलिए शायद ये पहले रिकॉग्नाइज नहीं किए गए थे। ये बात भी हमने पढ़ी है। तीसरा ऑप्शन मुझे कह रहा है कि इनके एक्सपेरिमेंट में स्मॉल सैम्पलिंग साइज था, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था बेटा। इतने लार्ज एरिया में अपने पापा के फील्ड में इन्होंने फार्मिंग करी है, इतने हाई लेवल के नंबर ऑफ प्लांट्स लिए ताकि इनका सैम्पलिंग साइज हमेशा लार्ज रहे, वरना इनकी बात पे यकीन कौन करता, क्रेडिबिलिटी कहाँ से आती। और हमें पता है कि इन्होंने काफ़ी बड़ा सैंपल साइज लिया था, छोटा तो नहीं लिया था। आंसर तो मिल गया हमें, लेकिन हम फोर्थ ऑप्शन भी रीड करेंगे। क्या इन्होंने 14 ट्रू ब्रीडिंग प्लांट्स लिए थे? जी हाँ, क्योंकि इन्होंने 7 कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स चूज किए थे, तो उसके लिए उनको 14 पेरेंट्स चाहिए थे, तो 14 ट्रू ब्रीडिंग प्लांट इन्होंने लिए थे। तो आंसर मेरे पास क्या आएगा? 3, क्योंकि मुझसे ऑड वन आउट पूछा है और 3 गलत है, तो आंसर here will be 3। ठीक है, आगे देखें क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर, देखो मैं हर बार एक क्वेश्चन बीच में छोड़ देती हूँ। तो this is your question number 13। क्या कह रहे क्वेश्चन हमें? Proportion of recombinant phenotype in F2 of Mendelian dihybrid cross. Phenotype से क्वेश्चन पूछा तो पहले तो रेशियो बना लो और आपको रटा होना चाहिए। F1 और F2 के लिए बार बार पुनेट स्क्वायर की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए for monohybrid and dihybrid of Mendel at least, इतना तो याद होना चाहिए क्योंकि एक मिनट के अंडर सॉल्व करना है। अब मुझे पता है कि मुझे बोल दिया डाई हाइब्रिड और मुझे बोल दिया फिनोटाइप, इतना काफी है मेरे लिए रेशियो बनाने के लिए, और मुझे बोल दिया कि मेंडल का है ये सब कुछ, तो मेरे लिए काफी है। मैं तुरंत रेशियो लिखूंगी nine ratio three ratio three ratio one, जिसमें 9 मैं जानती हूँ राउंड येलो बने थे बिल्कुल पेरेंट जैसे, 3 मैं जानती हूँ राउंड और ग्रीन बने थे, ठीक है, round yellow round green, wrinkled yellow और रिंकल्ड ग्रीन, रिंकल्ड येलो और रिंकल्ड ग्रीन। ये तो बेटा आपके टिप्स पर होना चाहिए, आपको बार बार पुनेट स्क्वायर की भी जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। अब अगर आप इस क्रॉस के पेरेंट को याद करो तो इन्होंने एक डोमिनेंट और एक रिसेसिव पेरेंट लिया था, एक राउंड येलो था और दूसरा रिंकल्ड ग्रीन था। आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि कितने रिकॉम्बिनेंट बने। क्या आप रिकॉम्बिनेंट का मतलब समझते हैं? क्या आप रिकॉम्बिनेंट का मतलब समझते हैं? रिकॉम्बिनेंट का मतलब होता है नॉन पेरेंटल, कुछ भी ऐसा जो नया किसी कॉम्बिनेशन से बना हो, जो पेरेंट जैसा ना दिखता उसे हम रिकॉम्बिनेंट कहते हैं। अगर मैं इस डाई हाइब्रिड क्रॉस के पेरेंट्स की आपसे बात करूं और अगर आपको याद हो कि मेंडल ने कौन-कौन से पेरेंट लिए थे, तो उनका एक मेल पेरेंट था जो कि राउंड येलो था और क्रॉस करवाया था फीमेल से जो कि रिंकल्ड ग्रीन थी। ये पेरेंट थे। आपसे क्या पूछा, कितने रिकॉम्बिनेंट है, तो आपको सीधे सा मतलब है, आपको ये ढूंढना है कि कौन-कौन पेरेंट जैसा नहीं दिख रहा, कौन-कौन नॉन पेरेंटल है। तो देख लो जरा यहाँ पे राउंड येलो तो पेरेंट जैसा दिख रहा है तो मैं पी लिख देती हूँ, रिंकल्ड ग्रीन भी पेरेंट जैसा दिख रहा है तो मैं पी लिख देती हूँ, लेकिन ये दोनों रिकॉम्बिनेंट है क्योंकि ये पेरेंट जैसे नहीं दिख रहे। पहली बार एक ऐसा सीड मिला था जो राउंड होने के साथ साथ ग्रीन कलर का था, ऐसा तो पेरेंट कोई भी नहीं था। पहली बार एक ऐसा सीड मिला था जो रिंकल्ड होने के साथ साथ येलो कलर का था और पेरेंट में मुझे ऐसा नहीं मिला था। तो इन्हें बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट। आपसे पूछ रहे हैं प्रपोर्शन, तो टोटल कितना है 16, 9 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 1 कितना होता है 16, जिसमें से 3 प्लस 3 यानी कि 6। तो मैं यहाँ पर क्या कह सकती हूँ कि अगर मैं इन दोनों की बात करूं तो this will be 6 out of 16 जो कि रिकॉम्बिनेंट है। आंसर मेरे पास क्या हो जाएगा 1। आई होप ये चीज़ हम लोगों को क्लियर हो रही हो और आंसर मेरे पास क्या आ जाएगा 1। ऐसे करते हैं इन क्वेश्चंस को, ठीक है। आपको बहुत बार बार पुनेट स्क्वायर बनाने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 14, लेस देन 1 मिनट में हो जाता है, वो तो मैंने समझाया तो टाइम लगा, वरना इतना लगना नहीं था। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 14, इनमें से कौन सा डाउन सिंड्रोम से एसोसिएटेड है? डाउन सिंड्रोम में फरो टंग बनती है, जी हाँ, कट लगा है टंग में और बहुत बार वो पैलेट से चिपकी रहती है ऐसे बच्चों में। टोल स्टेचर, ये डाउन उसका डाउन सिंड्रोम का पेशेंट या डाउन सिंड्रोम वाला बच्चा तो कभी हाइट नहीं ले पाता बेटा। ये जो टोल स्टेचर आपको दिख रहा है क्लाइनफेल्टर का सिंड्रोम है, उसके अंदर बहुत लंबी हाइट चली जाती है, ठीक है। पाम क्रीज, ये फिर से डाउन सिंड्रोम का है क्योंकि स्पेसिफिक एक ऐसी पाम पे क्रीज बनी होती है जो डाउन सिंड्रोम के पेशेंट्स में होती है। गायनिकोमेस्टिया फिर से क्लाइनफेल्टर का सिंड्रोम चला जाएगा, सिम्टम चला जाएगा। कॉन्जेनाइटल हार्ट डिसीज ये डाउन सिंड्रोम वाले पेशेंट्स में होती है। तो ए सी ई ऑप्शन देख लो, ये 3 में हो रहा है, 3 में हो रहा है, आंसर क्या होगा 3, आंसर क्या होगा 3। आगे चलें क्वेश्चन नंबर 15, आओ किसकी बात करें, फिर से sexual reproduction in flowering plant से क्वेश्चन आया। क्वेश्चन कह रहे हैं क्लिस्टोगैमस फ्लावर स्ट्रिक्टली ऑटोगैमस होते हैं, कभी इनमें क्रॉस पॉलिनेशन नहीं होगा, कभी इनमें जिटिनोगैमी नहीं होगा, खुद के एंथर से निकला पोलन खुद के स्टिग्मा पर जाएगा, सेल्फ फर्टिलाइज करेगा, क्योंकि क्लिस्टो का मतलब ही बंद है, ये हमेशा बंद रहते हैं, they are always closed, always closed, इसलिए कभी इधर उधर से कंटेमिनेशन होने का चांस ही नहीं है, दे आर ऑलवेज क्लोज। तो the answer here will be 2।
ठीक है जी, आगे देखें क्वेश्चन नंबर 16। कुछ क्वेश्चंस करके तो तुम्हें एकदम मतलब मजा ही आ जाए, इतने सिंपल है और ऐसे ही होते हैं। नीट के बहुत से क्वेश्चन NCERT से डायरेक्ट पिक करके ऐसे ही बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, एक मॉलिक्यूल है वो कब जेनेटिक मटेरियल की तरह एक्ट कर सकता है। मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस वाले चैप्टर में चार फीचर दिए हुए हैं। अगर आप एक मॉलिक्यूल को जेनेटिक मटेरियल कहना चाहते हो तो वो स्टेबल होना चाहिए फंक्शनली, स्ट्रक्चरली, वो खुद को एक्सप्रेस करवाना चाहिए, मतलब उससे आरएनए और प्रोटीन बनना चाहिए, वो खुद को रेप्लिकेट कर पाए, खुद को क्लोन कर पाए। और एक चीज़ लिखी हुई है कि उसमें रेट ऑफ म्यूटेशन, जिस स्पीड से उसके अंदर चेंजेस आ रही हों वो बहुत स्लो होना चाहिए। ये पॉइंट्स NCERT ने दिए हुए हैं, तभी आप उसको जेनेटिक मटेरियल मानोगे, वरना नहीं मानोगे। ठीक है, मैं कह रही हूँ एक मॉलिक्यूल जेनेटिक मटेरियल तब है जब उसमें बहुत रैपिड चेंज हो रहे हो। नहीं, इतनी जल्दी चेंज हो रहे होंगे तो वो फिक्स स्टेबल कैसे रहेगा, मुझे इतनी जल्दी चेंजेस नहीं चाहिए। क्या वो अपना रेप्लिका जनरेट ना कर पाए? नहीं भाई, हम तो कह रहे हैं ना वो अपने आप को रेप्लिकेट करना चाहिए। क्या वो कैटलिस्ट की तरह बिहेव करना चाहिए? बेटा अगर वो कैटलिस्ट की तरह बिहेव करेगा तो वो अनस्टेबल हो जाएगा और आपका जेनेटिक मटेरियल अनस्टेबल नहीं हो सकता। अच्छा, it should not change with different stages of life cycle. जी हाँ, वो इतना स्टेबल होना चाहिए स्ट्रक्चरली, केमिकली, फंक्शनली कि आप छोटे बच्चे हैं या आप बड़े हो गए हैं या आप बूढ़े हो गए हैं, आपके जेनेटिक मटेरियल में चेंजेस नहीं आने चाहिए, तभी आप उसे जेनेटिक मटेरियल कहेंगे। और आपका आंसर ऑफ कोर्स यहाँ पर चला जाएगा 4। ठीक है, आगे देखें क्वेश्चन नंबर 17। देखो जरा, characteristic of wind pollens, wind pollinated pollens. अगर मैं ये कह रही हूँ कि किसी पॉलन को विंड ने लेके जाना है तो नेचर ने ऐसा कर रखा है कि ये चीज़ ईजी हो। उसके लिए नेचर ने कहा है कि ऐसे पॉलन हल्के होने चाहिए, डस्टी होने चाहिए, चिपचिपे ज़्यादा नहीं होने चाहिए, वरना हवा से उड़ के कैसे जाएंगे। ऐसी कंडीशंस में एंथर थोड़ा सा जो है वर्सेटाइल होना चाहिए ताकि हर जगह पॉलन बिखरे। स्टिग्मा थोड़ा सा फेदरी होना चाहिए ताकि वो पॉलन को पकड़ सके। ऐसे केस में ओवरी में एक ही ओव्यूल रखा जाता है क्योंकि पता नहीं पॉलन पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा, और पॉलन को बहुत लार्ज नंबर में बढ़ाया जाता है ताकि चांस पॉलिनेशन इंक्रीज हो। ये सारी चीज़ें एक पैराग्राफ में विंड पॉलिनेशन में NCERT ने लिखी हुई है। तो नेचर क्या कर रहा है? नेचर कह रहा है कि प्लीज़ चिपको मत ताकि तुम्हें हवा उड़ा के ले जा सके, प्लीज़ हल्के बनो ताकि तुम्हें हवा उड़ा के ले जा सके, ज़्यादा नंबर में बनो क्योंकि पता नहीं तुम हवा के साथ कहाँ जाओगे, स्टिग्मा तक पहुँच भी पाओगे या नहीं। तो ये सारी ही चीज़ें होती हैं बेटा, ये सारी ही कैरेक्टरिस्टिक है। आंसर विल बी 4, ये सारे ही कैरेक्टरिस्टिक है एंड आंसर विल बी 4। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 18। आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहे हैं क्वेश्चन हमको? ह्यूमस की बात करें, मतलब हम फिर से इकोलॉजी पर आ गए। इकोलॉजी में हमने सेकंड जो फंक्शनल कंपोनेंट हम देखते हैं किसी भी इकोसिस्टम का, प्रोडक्टिविटी के बाद डिकम्पोजिशन, वहां से आया हुआ क्वेश्चन है। ह्यूमस कैसे बनता है? पहले फ्रेगमेंटेशन होगा, कैटाबॉलिज्म होगा, पार्शियल डिकम्पोजिशन हो जाएगा, उससे एक कोलोइडल मटेरियल बनेगा जिसे बोलते हैं ह्यूमस। अब ह्यूमस में आधा डिकम्पोजिशन हो चुका है पर आधा नहीं हुआ, अब वो खुद कोलोइडल सब्सटेंस बन चुका है और फिर उस ह्यूमस में से बैक्टीरिया और माइक्रोब जो हैं वो धीरे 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 डिकम्पोजिशन करते रहेंगे और धीरे धीरे मिनरल्स रिलीज करते रहेंगे। तो ह्यूमस को भी फर्दर डिग्रेड करना पड़ता है।
उसको माइक्रोब डिग्रेड करते हैं और वो धीरे धीरे इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट को रिलीज करते हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं मिनरलाइजेशन। जो पहले तीन स्टेप होते हैं, कैटाबॉलिज्म, फ्रेगमेंटेशन और ह्यूमिफिकेशन, ये स्टेप बाय स्टेप होते हैं, है ना, सॉरी ये साइमल्टेनियसली होते हैं और उसके बाद फिर मिनरलाइजेशन चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास क्या हो जाएगा, सॉरी जो पहले तीन स्टेप्स हमारे पास थे, catabolism, fragmentation, catabolism and leaching, है ना, उनकी बात हम करते हैं। फिर हम ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन की बात करते हैं। तो this process is anyway known as mineralization. Humus में से धीरे धीरे मिनरल्स का रिलीज होना, इस प्रोसेस को कहते हैं mineralisation. Answer will be 2। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19। चलिए, अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं जरा क्या कह रहा है क्वेश्चन हमें। एक ई कोलाई लिया है जिसके पास हैवी डीएनए है, जिसको इन्होंने एन फिफ्टीन बोला है, बिल्कुल मीजल्स एंड स्टाइल का एक्सपेरिमेंट है। उसको नॉर्मल अमोनियम क्लोराइड यानी कि एन फोर्टीन में ग्रो करने दिया, बिल्कुल यही तो मीजल्स एंड स्टाइल ने किया था। आपको बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। अगर आप डीएनए को एक्सट्रैक्ट कर रहे हो 40 मिनट्स बाद, मैंने सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को सर्कल किया, मुझे इतना समझ में आ गया ये प्योर मीजल्स एंड स्टाइल का एक्सपेरिमेंट है। अगर मैं आपको याद दिलवाऊं तो उन्होंने भी सबसे पहले हैवी डीएनए से शुरू किया था जो एन फिफ्टीन एन फिफ्टीन था, फिर ये उसको एन फोर्टीन मीडियम में ग्रो करते थे। एन फोर्टीन मीडियम में ग्रो करने की वजह से इनको पहला हाइब्रिड मिला था, अगर आपको याद हो तो, है ना, क्योंकि एक बार ग्रो करने में ट्वेंटी मिनट्स, एक जनरेशन जाने में ट्वेंटी मिनट्स। इनको बैक्टीरिया जो, इनको डीएनए जो मिला था वो एन फिफ्टीन एन फोर्टीन मिला था एक, एन फिफ्टीन एन फोर्टीन मिला था दो। मैं हमेशा ऐसे क्वेश्चंस को करने की ट्रिक आपको बताती हूँ कि पहली बार हाइब्रिड बनता है, उसके बाद दो डीएनए हाइब्रिड होते हैं और बाकी सारे लाइट होते जाते हैं। अब मान लेते हैं ये फिर से इनको अगले ट्वेंटी मिनट्स तक एक जनरेशन चलाने देंगे, ठीक है। मीडियम इन्होंने देना ही एन फोर्टीन का है, तो अब दो से चार डीएनए बनेंगे। एक डीएनए बनेगा जो कि एन फोर्टीन एन फोर्टीन होगा, दूसरा डीएनए बनेगा वो भी एन फोर्टीन एन फोर्टीन होगा, तीसरा डीएनए बनेगा वो हाइब्रिड होगा एन फिफ्टीन, और फोर्थ वाला भी हाइब्रिड होगा N fifteen N fourteen N fifteen N fourteen. ये चार डीएनए बनने वाले हैं। This was your DNA number one. यहाँ से बने दो डीएनए, यहाँ से बने चार डीएनए और फोर्टी मिनट्स पूरे हो गए, क्योंकि हमें यही कहा गया था कि फोर्टी मिनट्स का टाइम दिया। अब आप जानते हो मीजल्सन एंड स्टाइल ने क्या किया था, सीजियम क्लोराइड डेंसिटी सेंट्रीफ्यूगेशन। सबसे हैवी होगा ये क्योंकि इसके अंदर दोनों हैवी स्ट्रैंड थी, उससे हल्का होगा ये क्योंकि ये हाइब्रिड है, और आप उसके आगे जाएंगे तो ये तो सबसे हल्के होंगे क्योंकि मैं इन्हें लाइट डीएनए कह सकती हूँ। ये हाइब्रिड भी नहीं है, ये तो एकदम लाइट है, दोनों ही एन फोर्टीन एन फोर्टीन के बने हैं।
ठीक है, तो आपको कह रहे हैं 40 मिनट हो गए, अब आप करेक्ट ऑप्शन बताइए। पहला ऑप्शन आपको क्या कह रहा है कि 40 मिनट्स बाद आपको इक्वल नंबर ऑफ लाइट और हैवी डीएनए मिलेंगे, ये ऑप्शन गलत है। क्यों? क्योंकि 40 मिनट्स बाद आपको कोई हैवी डीएनए नहीं मिला, आपको दो लाइट डीएनए मिले और आपको दो हाइब्रिड मिले। क्या आपको कहीं भी यहाँ पर कोई हैवी डीएनए मिला? कोई भी डीएनए आपको ऐसा मिला जो एंटायरली एन फिफ्टीन एन फिफ्टीन जैसा हो, जो कि आपको यहाँ दिख रहा था? क्या ऐसा कुछ भी यहाँ दिखा? नहीं। तो पहला ऑप्शन तो हो नहीं सकता। दूसरा ऑप्शन देखो, higher density as that of parent DNA. Parent DNA इतना हैवी था, क्या आपको 40 मिनट बाद कोई भी ऐसा मिला जो इससे भी हैवी हो? नहीं, दोनों इससे हल्के, इससे हल्का हाइब्रिड और हाइब्रिड से भी हल्का लाइट, कोई इससे हैवी नहीं था। तो दिस इज रॉन्ग। तीसरा ऑप्शन मुझे क्या कह रहा है, lower density than parental types, this is right. कुछ भी कर लो, चाहे तुम हाइब्रिड देख लो चाहे तुम लाइट देख लो, ये दोनों ही पेरेंटल से तो हल्के ही थे ना, तो this is the right option, third is the right option. मैं फोर्थ ऑप्शन भी देखूंगी, intermediate density of each molecule of DNA. How can it be intermediate density? Intermediate density चलो मैं मान लेती हूँ हाइब्रिड की हो जाएगी, of each molecule of DNA, सारे के सारे तो हाइब्रिड नहीं है ना। अगर 20 मिनट्स बाद पूछते तो शायद फोर्थ ऑप्शन सही होता, क्योंकि उसमें दोनों डीएनए इंटरमीडिएट डेंसिटी के थे, लेकिन पूछा 40 मिनट्स बाद है। 40 मिनट्स बाद सारे के सारे इंटरमीडिएट डेंसिटी के नहीं है, लेकिन हाँ सारे के सारे पेरेंट्स से हल्के जरूर हैं। तो आंसर विल बी 3। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, आई होप आपको इसकी डेप्थ समझ में आई हो कि कैसे ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, एंड आंसर विल बी 3। जितना अच्छे से NCERT रीड किया होगा उतना अच्छे से विजुअलाइज कर पाओगे और आंसर्स करेक्ट करोगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे लेके चलती हूँ आपको, which is question number 20। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड है बेटा। ट्रांसलेशन यूनिट में यूटीआर नहीं आता। जो अनट्रांसलेटेड रीजन होता है वो या तो स्टार्ट कोडोन से पहले होता है या स्टॉप कोडोन के बाद होता है। हाँ, ये ट्रांसलेशन की एफिशिएंसी बेटर करता है, पर ये ट्रांसलेशन यूनिट में कभी भी नहीं आता। Then there comes splicing. Splicing represent the dominance of RNA world. ये बात बिल्कुल ठीक है, ये आपने मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में रीड की होगी बेटा। स्प्लाइसिंग करने की पावर ना आरएनए के पास है, डीएनए के पास नहीं। और आप जानते हो जैसी स्प्लाइसिंग होगी तो वैसे अब आरएनए डिसाइड कर सकता है कि उसको किसको हटाना है किसको नहीं हटाना, और हटाने के बाद, इंट्रोन्स हटाने के बाद एक्सोन को किस सीक्वेंस में ज्वाइन करना होता है, ये भी आरएनए के पास पावर होती है। इसीलिए कहते हैं कि आरएनए डोमिनेंट रहा होगा, वो डोमिनेंस दिखा रहे हैं आरएनए का कि आरएनए के पास चॉइस है, ऐसा कभी डीएनए के पास नहीं था, तो ये उसका डोमिनेंस दिखाता है। आरएनए एक बेटर मॉलिक्यूल है, एक बेटर केमिकल है जो कि ज़्यादा रिएक्टिव है, खुद कैटलिस्ट की तरह बिहेव करता है, उसके पास पावर ज़्यादा है, वो पूरे वर्ल्ड को डोमिनेट किया होगा। और शायद हम तो ये भी कहते हैं कि एवोल्यूशन में आरएनए पहले आया था फिर डीएनए बना, लेकिन फिर भी आरएनए हमारा जेनेटिक मटेरियल नहीं हो सकता क्योंकि वो स्टेबल नहीं है। पर ये बात बिल्कुल ठीक लिखी हुई है, है ना। फिर हमें कह रहे हैं मोनोसिस्ट्रॉनिक, यानी एक ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट में, एक ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट में एक आरएनए और एक ही प्रोटीन बनने की इंफॉर्मेशन हो, उसे कहते हैं मोनोसिस्ट्रॉनिक। ऐसा हम में होता है, हम यूकैरियोट्स में होता है। क्या ऐसा मोस्टली बैक्टीरिया में होता है? नहीं होता। बैक्टीरिया में तो उल्टा पॉलीसिस्ट्रॉनिक होता है, लैक ओपेरोन उसका बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। एक ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में तीन प्रोटीन बनने का सामान डाला हुआ है, दैट इज पॉलीसिस्ट्रॉनिक।
हम होते हैं मोनोसिस्ट्रॉनिक, ठीक है। Origin of replication several thousands in bacteria, कतापी नहीं, उनको एक दे दो भैया, हमारे पास बहुत सारे और थाउजेंड्स में तो वैसे भी नहीं है, ठीक है। तो दिस इज ऑल्सो रॉन्ग, और हमसे पूछे करेक्ट तो करेक्ट हो जाएगा 2। आई होप आपको साथ में कॉन्सेप्ट भी रिवाइज हो गया हो, जिनको नहीं पता था उनको रिवाइज हो गया हो, and answer here will be 2। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21। ई कोलाई सेल, मैंने कोई क्वेश्चन ना छोड़ा हो बीच में। E coli cell with a mutated lac Z gene due to which it is unable to synthesize the corresponding enzyme. Lac operon याद करो तो तीन जीन होते हैं, जेड वाई ए। जेड का काम होता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज बनाना, और वो म्यूटेटेड है, वो एंजाइम बना नहीं रहा, ठीक है। But it is still growing in the nutrient medium. Beta galactosidase enzyme नहीं है उस बैक्टीरिया के अंदर, लेकिन वो फिर भी ग्रो कर रहा है। ये किस बात को इंडिकेट करता है कि मीडियम में आपने क्या, अ, डाला होगा, क्या सप्लीमेंट आपने दिया होगा? तो डेफिनेटली आपने ग्लूकोज डाला होगा, ग्लूकोज उसके अंदर ऐड किया होगा। क्यों? अगर बिना लैक जी के वो ग्रो कर रहा है, इसका मतलब उसको शायद लैक जी की ज़रूरत पड़ी ही नहीं, इसका मतलब शायद उसे लैक्टोज तोड़ने की ज़रूरत मिली ही पड़ी ही नहीं, क्योंकि आपने उसको एक ऑल्टरनेट सोर्स दे दिया एनर्जी का, विच इज ग्लूकोज। और ग्लूकोज के लिए लैक ऑपेरॉन चले ना चले फर्क नहीं पड़ता है ना। तो अ-, अगर किसी को ऐसा लग रहा है कि मैम बीटा गैलेक्टोसाइडेज डाल देते, मान लेते हैं जीन म्यूटेट हो गया, हम बाहर से बीटा गैलेक्टोसाइडेज डाल देते, बेटा एंजाइम थोड़ी वो इनकलकेट कर लेगा ना वहां पे, पहली बात। दूसरी बात, हम सोर्स चेंज करेंगे, वो ज़्यादा मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर होता है। तो आंसर एनीवे मेरे पास क्या चला जाएगा, 2, ठीक है जी, आंसर ग्लूकोज होगा यहाँ पे। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं, which is question number 22। मुझे यहाँ पर कुछ सेल्स दिए हैं, 7 नाम दिए हैं, मुझे बताना है कौन कौन हैप्लॉइड है। प्लॉइडी बतानी है, बहुत फेवरेट है मेरा, क्योंकि एक बार समझ में आ जाए ना तो इट्स वेरी इजी। एंटीपोडल एम्ब्रियो सैक में होते हैं, तो एम्ब्रियो सैक की तो सारी चीजें हैप्लॉइड है। एग तो वैसे ही फीमेल गैमेट है, वो भी हैप्लॉइड है। सिनर्जिड भी एम्ब्रियो सैक में होता है, पूरा एम्ब्रियो सैक हैप्लॉइड है। पोलर न्यूक्लियाई, न्यूक्लियस नहीं बोला, न्यूक्लियाई, न्यूक्लियाई मतलब प्लूरल, दोनों न्यूक्लियाई की बात करें, एन प्लस एन, तो इसको आप लेके जाएंगे टू एन में। पहली बात इसको टू एन नहीं बोलना चाहिए, इसको एन प्लस एन बोलना चाहिए, पर फिर आप ऐसी प्लॉइडी का क्या करेंगे, दोनों को ले रहे हैं तो टू एन में चला जाएगा ना ये। अच्छा, उसके बाद, उसके बाद, अ, मेल गैमेट, मेल गैमेट तो एन में आ जाएगा, इसको एक बार चलो होल्ड पे रखते हैं, देखते हैं फिर ऑप्शन कैसा दिया हुआ है हमें, ठीक है। मेल गैमेट तो हमारा हैप्लॉइड है ही, न्यूसिलस हमारा मेगास्पोरेंजियम में होता है, ये टू एन होगा। और अगेन सेम बात फिर सेंट्रल सेल, सेंट्रल सेल के अंदर दो पोलर न्यूक्लियाई हैं, तो उसके पास तो वैसे भी टू एन कह लो या एन प्लस एन कह लो, है ना, ये सिचुएशन है हमारे पास, ये सिचुएशन है हमारे पास, ठीक है। इसको लेकर हम बिल्कुल श्योर हैं कि ये तो हैप्लॉइड है नहीं, तो अगर किसी ऑप्शन में तुम्हें 6 दिख रहा है उसको एलिमिनेट करो, तुम्हें इस ऑप्शन में 6 दिख रहा है इसको एलिमिनेट कर लो सबसे पहले, ठीक है। 1 2 3 पक्का होने चाहिए, और 1 2 3 एक ही ऑप्शन में जिसके साथ तुम्हें 5 ही दे रखा है, तो 1 2 3 और 5 ही है। इन्होंने पोलर न्यूक्लियाई को कंसीडर नहीं किया, सेंट्रल सेल को भी कंसीडर नहीं किया, और टेक्निकली करना भी नहीं चाहिए बेटा, एन प्लस एन प्लॉइडी में चला गया ना वो, तो हम उसको वैसे भी सेकेंडरी न्यूक्लियस टू एन में मान रहे हैं। आंसर विल बी 3, राइट, तो आंसर हियर विल बी 3।
अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 24 हमें? What type of virus are produced after the death of E. coli if a T2 phage having radioactive sulfur infect bacteria growing on normal nutrient medium? ये आपका एक नॉर्मल बैक्टीरिया ग्रो कर रहा था, यहाँ पर T2 bacteriophage आया, ठीक है, और ये T2 bacteriophage के अंदर यहाँ पर सल्फर है। रेडियो एक्टिव सल्फर कहाँ पर होगा? आपको इन्होंने सिर्फ रेडियो एक्टिव सल्फर बता दिया, आप जानते हैं सल्फर कैप्सिड बनाता है, डीएनए में नहीं होता। अगर वो रेडियो एक्टिव है भी तो वो बाहर है, अंदर तो है नहीं, अंदर डीएनए है, और यही जो डीएनए है ये अंदर गया होगा, इस यही अंदर गया होगा बैक्टीरिया के अंदर और अपना डुप्लीकेट कॉपी होस्ट के अंदर उसने बनाया होगा। जब ये सेल की डेथ हुई होगी, जब ई कोलाई की डेथ हुई होगी, तो आप जानते हैं इनमें से न्यू वायरस पैदा होते हैं। लाइटिक साइकिल में आप यही पढ़ते हो, बैक्टीरिया फटता है लेकिन उसने अंदर वायरस को रेप्लिकेट किया था, तो बहुत सारे ऐसे टाइनी वायरसेस निकल के बाहर आते हैं और हर वायरस के बाहर एक नई कोटिंग लगी होती है, तो प्रॉपर ऐसे मतलब वायरस रेडी है, ठीक है, ठीक है, तो प्रॉपर ये वायरस रेडी है और पूरा का पूरा बैक्टीरिया ने रेडी करके बाहर भेजा। क्लियर हुई लाइटिक साइकिल आपको? अब ऑप्शन देखो, पहला ऑप्शन आपको क्या कह रहा है कि जो नया वायरस बनेगा, है ना, हमें ये बात पता है ना, हाँ ठीक है, कैसा वायरस प्रोड्यूस होगा। क्वेश्चन आपसे यही पूछ रहा है कि लाइटिक साइकिल के बाद ये जो न्यू वायरस बने हैं ये कैसे बने होंगे। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया हो। पहला ऑप्शन कह रहा है जो नया वायरस बना होगा उसके अंदर रेडियो एक्टिव कैप्सिड है। बेटा रेडियो एक्टिविटी आपको नहीं मिलेगी, रेडियो एक्टिविटी इस वायरस के कैप्सिड में थी और ये कैप्सिड कभी भी बैक्टीरिया में एंट्री नहीं लेता, सिर्फ डीएनए अंदर आता है, कैप्सिड तो आता ही नहीं, तो कभी भी रेडियो एक्टिविटी आपको नहीं मिलेगी। तो no sulphur 35 in protein coat but radioactive sulphur in DNA. भाई डीएनए में सल्फर नहीं आ रहा, ये तो हो ही नहीं रहा, इसको तो कैंसिल कर दो। Non radioactive capsid as well as genome, ये हुई ना बात, ना ही जीनोम ना ही कैप्सिड, कुछ भी रेडियो एक्टिव नहीं है, कुछ भी रेडियो एक्टिव नहीं है। फिर हमें क्या कह रहे हैं, रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस। क्वेश्चन ने कहीं लिखा था फॉस्फोरस रेडियो एक्टिव है? कहीं भी नहीं लिखा था, अपनी मर्जी से ये तो हो ही नहीं सकता, तो ये भी हटा दीजिए। आंसर मेरे पास क्या आ जाएगा, 3। आंसर मेरे पास क्या आ जाएगा, 3। ठीक है, आगे देखिए question number 25। When there are more than two alleles controlling the same character, generally एक कैरेक्टर को एक जीन रेगुलेट करता है और एक जीन के लिए हमारे पास दो अलील होते हैं एक इंसान के अंदर, क्योंकि हम डिप्लॉइडी रखते हैं, ठीक है, लेकिन उस कैरेक्टर के लिए पॉपुलेशन में शायद दो से ज्यादा अलील हैं। More than two allele regulating a character known as multiple allelism, example ABO blood group. तो आंसर क्या होगा, मल्टीपल अलीलिज्म, सीधा सीधा डेफिनेशन है, एंड आंसर विल बी 3। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 26, मैच द फॉलोइंग आया, मैच द फॉलोइंग इजी होता है, आंसर सामने है, बस ढूंढ के उसको टिक लगाना है। तो क्वेश्चन नंबर 26, मोनोप्लॉइडी। बेटा मोनोप्लोइडी एक्चुअली कुछ नहीं, हैप्लोइड है, प्लोइडी लिख दिया ना उन्होंने आगे तो, और मोनोप्लोइडी मतलब एक ही सेट है यानी हैप्लोइड है। मोनोप्लोइडी होना या पॉलीप्लोइडी होना ये सब यूप्लोइडी में आता है, ठीक है। मोनोसोमी, ट्राइसोमी, नलीसोमी ये सब एन्यूप्लोइडी के अंदर आते हैं, जिसके अंदर सेट तो दो हैं पूरे पूरे क्रोमोसोम के, डिप्लॉइड है ये बात पक्की है, उसमें से शायद किसी एक सेट का कोई क्रोमोसोम एक्स्ट्रा है या कम है, उसे हम एन्यूप्लोइडी कहते हैं। तो ये जितने भी चीजें आपको दिख रही है ना, मोनोसोमी, नलीसोमी, ट्राइसोमी, टेट्रासोमी, ये सब एन्यूप्लोइडी होती है। खैर इस, इस क्वेश्चन में इनकी जरूरत नहीं है, मैं बस आपको कॉन्सेप्ट समझा रही थी। और ये हैप्लोइड है, ये यूप्लोइडी के अंदर आता है। तो मोनोप्लोइडी का सीधा सीधा मतलब एक ही सेट होना चाहिए यानी हैप्लोइड, हैप्लोइड यानी एन। तो मुझे ए को मैच करना है फाइव से, और ए को मैच करेंगे फाइव से तो दो ऑप्शन तो मैं सीधा सीधा एलिमिनेट कर दूंगी, बचेंगे मेरे पास दो ऑप्शन। दूसरा पॉइंट मेरे पास या दूसरा ऑप्शन मेरे पास है, दूसरा कॉलम के अंदर मेरे पास है मोनोसोमी। मोनोसोमी मतलब दो सेट हैं, डिप्लॉइड हैं, किसी एक सेट में शायद एक क्रोमोसोम मिसिंग है, तो this is known as two N minus one, तो राइट इट इज टू, आंसर तो आ गया, लेकिन हम बाकी भी मैच कर लेंगे। नलीसोमी मतलब दोनों से ही आपने जो है एक एक यहाँ पर निकाल दिया, that is two N minus two, एक एक क्रोमोसोम गायब है। ट्राइसोमी में एक एक क्रोमोसोम ज्यादा है, that is two N plus one, और टेट्रासोमी में दो क्रोमोसोम ज्यादा है, that is two N plus two, ठीक है, टू एन प्लस टू। तो देख लेते हैं ऑप्शन क्या होगा। वैसे तो हमने पहले ही सही बता दिया था, आंसर होगा टू, राइट राइट, सिंपल है, समझ में आ गया है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, आपके सामने कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं, आपको स्टेटमेंट्स में बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में मेजरली प्रोड्यूसर्स कौन होंगे? हमारे पास हर्बेशियस प्लांट्स होते हैं, हमारे पास वुडी प्लांट्स होते हैं, वही हमारे प्रोड्यूसर्स हैं, ऑफकोर्स वही हमारे मेजर प्रोड्यूसर्स हैं, और तो कुछ है ही नहीं ना टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में। वहीं पानी में देखोगे, एक्वेटिक इकोसिस्टम में देखोगे तो फाइटोप्लैंक्टन, एल्गी, हायर प्लांट्स, ये सब प्रोड्यूसर हैं, ठीक है। वहां पर फाइटोप्लैंक्टन भी है, एल्गी भी है, हायर प्लांट्स भी है, इसमें कुछ गलत नहीं लिखा हुआ, कुछ गलत नहीं लिखा हुआ। प्राइमरी कंज्यूमर्स आप हर्बीवर को कहते हैं। जी हाँ, अगर मैं फूड चेन की शुरुआत प्रोड्यूसर से करती हूँ तो चेन में प्रोड्यूसर को खाने वाला होता है प्राइमरी कंज्यूमर, पहला कंज्यूमर। और पहला कंज्यूमर और कुछ नहीं है, हर्बीवर ही तो है। प्लांट को कौन खाएगा? कोई ना कोई हर्बीवर खाएगा, ठीक बात है। प्राइमरी कंज्यूमर को कौन खाता है फिर? सेकेंडरी कंज्यूमर। और ये सेकेंडरी कंज्यूमर कार्निवर होगा। पहली बार कार्निवर आएगा तो इसलिए इसको प्राइमरी कार्निवर भी कह सकते हैं। तो क्या सेकेंडरी कंज्यूमर को प्राइमरी कार्निवर कह सकते हैं? ये स्टेटमेंट भी ठीक है। तो बेटा सारे ही स्टेटमेंट जब ठीक है तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर।
सारे ही स्टेटमेंट जब ठीक हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट हमको? Which of the following is not a producer in ecosystem. इनमें से कौन प्रोड्यूसर नहीं है? अगर वो ग्रीन कलर में है, bacteria, protista, lower plant, higher plant, वो प्रोड्यूसर है। स्पाइरोगायरा होता है, नोस्टोक होता है, चाहे बैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया पर वो है। स्पाइरोगायरा वॉल्वॉक्स तो वैसे ही एल्गी में चले जाएंगे, ये भी प्रोड्यूसर है। बचा कौन? अगैरिकस। कहाँ पढ़ा था? बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ाया था। This is name for mushroom, basidiomycetes, fungi. और फंजाई ढीठ होते हैं, वो ऑटोट्रॉफिक नहीं होते, वो कभी प्रोड्यूसर्स नहीं होते। आंसर क्या होगा? देखो उस चैप्टर से भी लिंक करके बोल सकते थे, इस चैप्टर में भी बोल सकते थे, बात एक ही है। अगैरिकस मशरूम है और फंगस खाना नहीं बनाती, वो प्रोड्यूसर नहीं होती। तो आंसर मेरे पास क्या हो जाएगा? टू। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, आपको बताना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। ठीक है, देखो रीड करो। एक न्यूक्लियोटाइड में राइबोस शुगर और डीऑक्सीराइबोस शुगर कुछ भी हो सकता है, सही बात है। अगर आरएनए है तो राइबोस शुगर होगा, डीएनए है तो डीऑक्सीराइबोस शुगर होगा। एक न्यूक्लियोटाइड में पिरामिडिन बेस और प्यूरिन बेस हो सकता है, जी हाँ, आप नाइट्रोजन बेस अटैच करो, चाहे प्यूरिन चाहे पिरामिडिन। एक न्यूक्लियोटाइड में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट आ सकते हैं, जी नहीं, प्रोटीन अलग पॉलीमर है, कार्बोहाइड्रेट अलग पॉलीमर है, फैट अलग मॉलिक्यूल है, ये अलग अलग बायोमोलिक्यूल्स हैं। बायोमोलिक्यूल चैप्टर में न्यूक्लिक एसिड एक अलग बायोमोलिक्यूल है, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट एक अलग बायोमोलिक्यूल है, और न्यूक्लिक एसिड नाम के बायोमोलिक्यूल का मोनोमर होता है न्यूक्लियोटाइड। ये टोटली अलग चीजें हैं बेटा, इनमें इसमें से कुछ भी प्रेजेंट नहीं होता। न्यूक्लियोटाइड से न्यूक्लिक एसिड बनेगा, वो एक अलग बायोमोलिक्यूल है, तो this is wrong. Fourth option मुझे क्या कह रहा है कि फॉस्फेट ग्रुप न्यूक्लियोटाइड में होता है, जी हाँ, न्यूक्लियोसाइड में नहीं होता लेकिन न्यूक्लियोटाइड में होता है। तो आंसर क्या होगा? थ्री, क्योंकि मुझसे तो इनकरेक्ट ही पूछा था ना, गलत ही पूछा था, तो गलत क्या होगा मेरे पास? थ्री। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन थर्टी देखिए, आओ। How many types of RNA polymerase are required for transcription of different rRNAs of ATS type of ribosome. अब इसमें आपको दो इन्फॉर्मेशन होना बहुत जरूरी है। बढ़िया क्वेश्चन है, इसको तुम मार्क कर सकते हो, गुड क्वेश्चन, दिस इज काफी गुड क्वेश्चन। इसमें आपको दो चीजें पता होनी चाहिए। चीज नंबर वन, आपको ये पता होना चाहिए कि एटीएस वाला राइबोसोम किस किस से मिलकर बना है। आप जानते हैं एटीएस राइबोसोम की दो सब यूनिट है, एक है सिक्सटी एस, एक है फोर्टी एस। अगर आप फोर्टी एस को देखेंगे तो इसमें eighteen S R R N A आपको मिलेगा। अगर आप सिक्सटी एस को देखेंगे तो इसमें आपको twenty eight S R R N A मिलेगा।
ठीक है, आपको 5.8 एस आर आर एन ए मिलेगा। ये cell the unit of life chapter में ये पूरी इंफॉर्मेशन दी जाती है। और फाइनली आपको एक five S R R N A मिलेगा। जैसे यहाँ पर 18 है, अगर ये सेवेंटी एस होता तो ये थर्टी एस होता, यहाँ 16 होता। पूरा ये इन्फॉर्मेशन आपको आना चाहिए बेटा, this is important, this is necessary. ये चीज़, ये इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। अब ये इन्फॉर्मेशन तो मुझे पता है, चलो मुझसे पूछ रहे हैं इसको बनाने के लिए कितने आरएनए पॉलीमरेज की जरूरत पड़ेगी। मैं किस में बात कर रही हूँ, यूकैरियोट में, क्योंकि प्रोकैरियोट के अंदर तो वैसे भी एक ही आरएनए पॉलीमरेज होता है। मैं अब यूकैरियोट की बात करूँ तो हमारे पास तीन तरीके के आरएनए पॉलीमरेज होते हैं, RNA pol 1, RNA pol 2 और आरएनए पोल 3। एक बार NCERT खोल के देखना, आपको पता चलेगा कि हमारे पास तीन तरीके के आरएनए पोल होते हैं। पोल 1 का काम होता है सारे तरीके के आर आर एन एज बनाना मेजरली। पोल 2 का मेजरली काम होता है एम आर एन ए बनाना और पोल 3 का मेजर काम होता है टी आर एन ए बनाना। लेकिन ये five S R R N A भी बनाता है, वो इसके पास आता है, S N R N A और five S R R N A, T R N A के साथ ये हिस्सा इसके पास चला जाता है। अब बाकी सारे R R N A R N A pol 1 बना लेगा, लेकिन five S R R N A कौन बनाता है, पोल 3, और इसके अंदर फाइव एस भी है। तो इसका ए टी एस बनाने के लिए आपको दो आर एन ए पॉलीमरेज की जरूरत पड़ जाएगी, एक होगा आर एन ए पोल 1 और एक होगा आर एन ए पोल 3। तो आपको कितने आर एन ए पॉलीमरेज की जरूरत पड़ी, 2। तो आंसर आपके पास क्या हो जाएगा, 2। क्लियर? आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 31, इतनी इंफॉर्मेशन होती तो आप बहुत आसानी से कर लेते, राइट। आगे लेके चलो क्वेश्चन नंबर 31, देखिए जरा। Discontinuous synthesis of DNA occurs in one strand because, ऐसा क्वेश्चन आपने पहले भी देखा होगा। जब आप डीएनए की बात कर रहे हैं, आप इस तरीके से रेप्लिकेशन फोर्क देखते हैं, आप जानते हैं कि अगर ये 5 प्राइम है तो ये 3 प्राइम है, ये 5 प्राइम है तो ये 3 प्राइम है। जो आपका हेलिकेज है जिसने इस, इसको खोला होगा वो डेफिनेटली 5 प्राइम टू 3 प्राइम वाली चेन पे बैठा होगा। और आप एक बात जानते हैं कि डीएनए पॉलीमरेज 5 टू 3 ही काम करता है। अगर उसको इस डायरेक्शन में काम करना था तो उसको सामने 5 प्राइम मिल रहा था तो उसने 5 टू 3 काम कर लिया, लेकिन इधर क्या करे, इधर तो इसको सामने 3 प्राइम मिल रहा है, ये काम नहीं कर सकता, तो इसको उल्टी डायरेक्शन में चलना पड़ता है हर बार। जितना डीएनए खुलता है हर बार इसको उल्टी डायरेक्शन में चलना पड़ता है, तो इवेंचुअली इतने छोटे-छोटे स्टेप इसको चलने पड़ते हैं कि ये टुकड़ों में दिखता है। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसने मना कर दिया 3 प्राइम टू 5 प्राइम चेन बनाने के लिए। इसने कहा बनाऊंगा तो 5 टू 3, तो हर बार 5 टू 3 खुलता था, फिर 5 टू 3, फिर खुलता था, फिर 5 टू 3, तो हर बार टुकड़े बनाने पड़े, जिसकी वजह से स्ट्रैंड बनी डिसकंटिन्यूअस। स्ट्रैंड डिसकंटिन्यूअस इसलिए बनी क्योंकि डीएनए पोल ने मना कर दिया किसी और डायरेक्शन में चलने के लिए। डीएनए पोल क्या कह रहा है कि मैं चलूंगा तो एक ही डायरेक्शन में, विच इज 5 टू 3, इसीलिए एक स्ट्रैंड को डिसकंटिन्यूअस बनना पड़ता है। Answer will be T 2, इसका और कोई रीजन है ही नहीं, this is the only reason.
और कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है कि इसकी वजह से ज़्यादा एफिशिएंसी बन रही है या कुछ और, नहीं, आंसर विल बी 2। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 32, ग्रिफिथ के एक्सपेरिमेंट की बात हो रही है, ट्रांसफॉर्मेशन वाला एक्सपेरिमेंट। ग्रिफिथ आप जानते हैं उन्होंने एक जिंदा आर स्ट्रेन डाला था और उनको पता था कि ये आर स्ट्रेन नॉन वायरुलेंट है, ये कुछ भी नहीं कर पाएगी, ये चूहे को मार ही नहीं पाएगी। और लेकिन उसके साथ इन्होंने एक मरा हुआ एस स्ट्रेन डाला था। अब मरा हुआ एस स्ट्रेन, वैसे तो एस स्ट्रेन वायरुलेंट होता है, स्मूथ एस मतलब स्मूथ, आर मतलब रफ। एस स्मूथ क्यों है? क्योंकि उसके बाहर एक कोटिंग प्रेजेंट है, वो कैप्सुलेटेड है, उसके पास एक कोटिंग प्रेजेंट है, है ना, और उसी की वजह से वो हमारे इम्यून सिस्टम से फाइट करता है, स्मूथ कोट उसके पास होता है, ठीक है। लेकिन वो मरा हुआ था, तो इन्हें लगा कि जब मरा हुआ है तो क्या ही मार देगा चूहे को। तो उनके दिमाग में पूरा पूरा था, ग्रिफिथ के दिमाग में, कि मेरा चूहा नहीं मरेगा, जो मार सकता है, जो वायरुलेंट है, उसे तो मैं ऑलरेडी मार के लाया हूं, और जो नहीं मार सकता उसको जिंदा रखने से क्या ही हो जाएगा, ठीक है। बैक्टीरिया था स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी। आपको बताना है इनके एक्सपेरिमेंट में, लेकिन एक्चुअली हुआ क्या था। आप जानते हैं चूहा मर गया था, फिर भी चूहा मर गया था, ऐसा क्यों? इसका रीजन भी आप जानते हैं कि कुछ तो था हीट किल्ड एस स्ट्रेन में, हीट किल्ड होने के बावजूद इसके अंदर कुछ तो था जो कि एस से आर में ट्रांसफर हुआ, एस में से कुछ निकल के आर में ट्रांसफर हुआ और आर कन्वर्ट हो गया, आर कन्वर्ट हो गया इनटू एस स्ट्रेन। एस में से कुछ निकला, वो आर के अंदर ट्रांसफॉर्म हुआ और आर ट्रांसफॉर्म हो गया इनटू एस स्ट्रेन, ये हुआ था। अब ऑप्शन रीड करो। पहला ऑप्शन कह रहा है R type bacteria develop a rough sugar coat called capsule. बेटा कैप्सूल रफ नहीं होती, कैप्सूल स्मूथ है, म्यूकस कोट है, वो एकदम स्मूथ है, पहली बात वो रफ नहीं है, तो ये ऑप्शन हो नहीं सकता। जो नॉन वायरुलेंट बैक्टीरिया था, यानी जो आर स्ट्रेन था, उसने डेड बैक्टीरिया का कैप्सूल उठा दिया कि भाई तू तो मर गया, अपना कैप्सूल मुझे दे दे, मैं शायद चूहे को मार पाऊं। ऐसा कुछ नहीं है, उधार पे कैप्सूल नहीं लिया है उसने डेड वाले से, ऐसा कुछ नहीं है, वो खुद कन्वर्ट हुआ है, उसने अपना नया कैप्सूल खुद बनाया डीएनए आने के बाद। तीसरा ऑप्शन मुझे कह रहा है जो लिविंग वाला नॉन पैथोजेनिक सेल था, यानी जो आर स्ट्रेन था, वो चेंज हो चुका है वायरुलेंट फॉर्म में, ये हुआ है। वो खुद नॉन वायरुलेंट था, नॉन पैथोजेनिक था, पर कुछ ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है कि आर स्ट्रेन कन्वर्ट हो चुकी है एस स्ट्रेन में और अब वो खुद वायरुलेंट है, वो खुद चूहे को मार रही है। नो आंसर तो मिल गया, पर फोर्थ ऑप्शन देख लो एक बार। नॉन कैप्सुलेटेड बैक्टीरिया, यानी कि आर स्ट्रेन की बात कर रहे हैं, had somehow been transformed by the living capsulated cell. बेटा दूसरा कैप्सुलेटेड सेल लिविंग कहां से हुआ, ये मुझे बताओ। मानती हूं कि आर स्ट्रेन का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है और कैप्सुलेटेड मतलब एस स्ट्रेन की बात करें, पर वो लिविंग कब था? वो तो हीट किल्ड था ना, वो तो हीट किल्ड था, तो how could this option be correct? तो आंसर मेरे पास क्या होगा? 3। आप एलिमिनेशन से भी इसको कर सकते थे। आंसर आपके पास क्या होगा? 3। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 34 देखिए, आओ।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 34 हमको? आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन के बारे में इन ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट। ग्रिफिथ अपना एक्सपेरिमेंट कर गए थे, लेकिन उसका बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन करने के लिए फिर तीन अलग साइंटिस्ट आए थे, जो कि थे Oswald Avery, Colin MacLeod and MacLean McCarty. यही तीनों का नाम था। इन्होंने उस हीट किल्ड एस सेल में से प्रोटीन भी निकाला, डीएनए भी निकाला, आरएनए भी, इनको सब मिला, इनको सब कुछ मिला, क्योंकि ऑब्वियसली एक सेल है तो प्रोटीन भी होगा, आरएनए भी होगा, डीएनए भी होगा, सब था, इनको सब मिला। इन्होंने देखा कि डीएनए अकेला एस स्ट्रेन को आर स्ट्रेन बनाने का, सॉरी आर स्ट्रेन को एस स्ट्रेन में ट्रांसफॉर्म करने का काम करता है। जी हाँ, इन्होंने ये बात प्रूव करी थी केमिकली, क्योंकि इन्होंने एक बार आरएनएस डाला तो भी फर्क नहीं पड़ा, प्रोटीएस डाला तो भी फर्क नहीं पड़ा, डीएनएस डाला तो फर्क पड़ गया। तो इन्होंने बात बोली कि हाँ ठीक है, ये डीएनएस ही ये काम कर रहा होगा, सॉरी डीएनए ही ये ट्रांसफॉर्मेशन का काम कर रहा होगा, ये भी इन्होंने बताया था। और प्रोटीएज आरएनएस डालने से कुछ भी अफेक्ट नहीं पड़ा था, ऐसा ही एक्सपेरिमेंट हमने पढ़ा है। सारी तो स्टेटमेंट ठीक है, तो answer will be 4। All statements are correct बच्चा, आंसर विल बी 4। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 35। In order to code for 20 amino acid, the code should be made up of 3 nucleotide. ये किसने सजेस्ट किया था? जॉर्ज गैमाओ। पूरी कैलकुलेशन बिठाई थी, पूरा हाइपोथेसिस दिया था। उन्होंने कहा था आपके पास 4 टाइप्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड है। ऐसे मैं ब-, बताती हूँ तुम्हें उन्होंने क्या कैलकुलेशन बिठाई थी। उन्होंने कहा तुम्हारे पास 4 तरीके के न्यूक्लियोटाइड होते हैं डीएनए में। तुम्हारे पास एडेनिन होता है, ग्वानिन होता है, थाइमिन होता है, साइटोसिन होता है। सोचो कि अगर 2 न्यूक्लियोटाइड मिलकर एक कोडॉन बनाए, है ना, अगर 2 न्यूक्लियोटाइड मिलकर एक कोडॉन बनाए और तुम्हारे पास 4 तरीके के कोडॉन हैं, तो 4 टू द पावर 2 करोगे तो 8, तो तुम्हारे पास टोटल 8 टाइप्स के ही कोडॉन बन पाएंगे और अमीनो एसिड तुम्हारे पास होते हैं 20। कैसे बैलेंस करोगे, ये तो हो नहीं पाएगा। फिर उन्होंने सोचा कि चलो क्या पता अगर, अगर एक को भी बनाते तुम 2 से पहले उन्होंने 1 के बारे में भी सोचा था कि शायद एक न्यूक्लियोटाइड एक कोडॉन बनाए तो 4 to the power 1 is equal to 4, तो इसका मतलब 4 तरीके के ही कोडॉन बन पाएंगे और अमीनो एसिड होते हैं 20। कैसे पॉसिबल? नहीं पॉसिबल। फिर उन्होंने सोचा चलो 3 से बनाते हैं, इस बार ऐसा सोच के देखते हैं कि शायद 3 न्यूक्लियोटाइड मिलकर एक कोडॉन बनाते होंगे, और कितने टाइप हैं? 4, तो 4 to the power 3, 4 into 4 into 4 है ना, सॉरी सॉरी यहाँ 8 नहीं, यहाँ 16 आएगा, 4 इंटू 4 यहाँ 16 आएगा, I am sorry, ठीक है। और 16 भी एनीवे 20 से तो कम ही पड़ रहा था ना। फिर उन्होंने सोचा 4 टू द पावर 3 करो, तो 4 4 ज़ा 16, 16 4 ज़ा 64। ये हुई ना बढ़िया बात कि अगर तीन तीन न्यूक्लियोटाइड मिलकर कोडॉन बना रहे होंगे तो 64 टाइप्स के कोडॉन मेरे पास होंगे और उनसे 20 अमीनो एसिड बनाना आसान है क्योंकि मैं डीजेनरेट बना लूंगा। डीजेनरेट कहने का मतलब मल्टीपल कोडॉन शायद एक ही अमीनो एसिड बनाते होंगे। तो ये बात हमें जॉर्ज गैमाओ ने सिखाई थी। आपका आंसर सिर्फ जॉर्ज गैमाओ, गैमाओ था, लेकिन मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि मैं आपको कॉन्सेप्ट भी रिवाइज करवा दूं, तो आंसर होगा 2।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 36, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की बात हो रही है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में आप जिसका भी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कर रहे हैं, आपने उसका डीएनए लिए, टुकड़े करें, फ्रेगमेंट किए, उन फ्रेगमेंट को सेपरेट करने का काम कौन करता है? Gel electrophoresis, the only method जिसमें साइज के बेसिस पर सारे डीएनए अलग हो जाते हैं, तभी तो आप वीएनटीआर की मदद से फिर उनको पहचानते हो। तो it is electrophoresis. Gel electrophoresis के सिवा सेपरेशन का काम और कोई भी नहीं करता। आंसर विल बी 2। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 37, ओके यहाँ लिख देती हूँ क्वेश्चन नंबर 37। एक ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस आपको दिखाया, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन भी आपको दिखाया कि आरएनए बना और आरएनए बनने के बाद अब वो पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन में जा चुका है क्योंकि कुछ मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा। आपको एबीसी बताना है। ये आपका नया आरएनए बना, आप जानते हैं इसमें कुछ एक्सोन होता है तो कुछ इंट्रोन भी होता है। इंट्रोन हटाने के लिए 5 प्राइम पे 7 मिथाइल की कैपिंग होती है और 3 मिथाइल जो सॉरी 3 प्राइम 3 प्राइम जो एंड है वहां पर पोली ए की टेल लगती है, ठीक है। और ए क्या है? इंट्रोन है जिसे हटाना पड़ेगा। तो ए इंटरवीनिंग सीक्वेंस है, ए इंट्रोन है, ए इंट्रोन है, ए एक्सोन नहीं हो सकता, इस ऑप्शन को तो हटा दो। बी पे 3 मिथाइल ग्वानोसिन की कैप है बेटा, 5 मिथाइल होती है वो, 3 मिथाइल नहीं होती, this is wrong. 7 ethyl नहीं होती, this is wrong. Ethyl guanosine नहीं होती, वो 5 मिथाइल होती है। आंसर आ गया आपके पास, इट वाज सिंपल, देखने को ही बड़ा लग रहा था ये। 5 मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट की कैपिंग होती है और 3 प्राइम एंड पे पोली ए टेल लगती है। 5 प्राइम पे तो आ, आपके पास सॉरी 5 प्राइम पे आपके पास 7 मिथाइल ग्वानोसिन की कैप होती है, सॉरी 7 मिथाइल ग्वानोसिन की कैप होती है। एनीवे 3 की फिर भी नहीं होती और 7 इथाइल की नहीं होती, 7 मिथाइल की होती है। 7 मिथाइल ग्वानोसिन की कैप होती है और 3 प्राइम पे पॉली ए टेल लगता है। तो आंसर आपके पास क्या हो जाएगा? फोर्थ, राइट। तो आंसर मेरे पास क्या हो जाएगा? फोर्थ। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 38, इनमें से कौन से ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूसर हैं? आई होप मैं कुछ छोड़ ना रही हूँ। इनमें से कौन सा ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूसर है? प्लांट भी है, फाइटोप्लैंक्टन भी है, दोनों प्रोड्यूसर हैं, जी हाँ। कंज्यूमर प्रोड्यूसर कैसे हो सकता है? जू प्लैंक्टन प्राइमरी कंज्यूमर है, वो भी नहीं हो सकता। और क्लोरोफिल तो एक पिगमेंट है, वो फूड चेन में आएगा ही नहीं, तो आंसर इज 1। ऑप्शन ही बहुत फनी थे तो, तो answer will be 1, this is simple. आगे देखें क्वेश्चन नंबर 39, एक फीमेल है जिसको टर्नर सिंड्रोम है। अब अब टर्नर सिंड्रोम मतलब क्या? 45 ऑटोसोम्स है और एक्स ओ है। एक्स होने से वो बनी तो फीमेल है पर प्रॉपर फीमेल नहीं बन पाई क्योंकि दूसरा एक्स उसके पास है नहीं, तो वो 45 प्लस एक्सओ है, ओवरीज डेवलप नहीं होंगी, सेकेंडरी कैरेक्टर्स बनेंगे नहीं, हाइट छोटी रह जाएगी, स्टराइल हो जाएगी, है ना, ये सारी चीजें। And this is known as Turner syndrome. सारे ही फीचर होते हैं। Answer will be 4। Direct direct symptoms दे रखे हैं, आंसर विल बी 4। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 40।
A sequence of species और organism through which food energy pass in a community. Pyramid तो सिर्फ, पिरामिड तो बस बताता है बेटा कि प्राइमरी लेवल पर कौन, नंबर देख लो, एनर्जी देख लो जो ट्रांसफर होने वाली है कि अच्छा, अ, प्रोड्यूसर लेवल पर कितनी एनर्जी थी, फिर कितनी थी, ये तो कैलकुलेट करने के लिए, ये सीक्वेंस ऑफ ट्रांसफर नहीं है। एक से दूसरे में ट्रांसफर होना मतलब इसने इसको खाया, इसने इसको खाया, उसको बोलते हैं फूड चेन। अगर मैं ये सीक्वेंस में लगाऊं कि कैसे कैसे फूड एनर्जी जा रही है, मतलब किस, कौन किसका भोजन है, कौन किसको खा रहा है, that is known as food chain. तो आंसर विल बी 2। बस इंग्लिश समझने वाली बात थी, उसके बाद तो आंसर सिंपल है, आंसर हियर विल बी 2। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 41। अच्छा, एज पिरामिड, एज पिरामिड पॉपुलेशन में आता है इकोसिस्टम वाले चैप्टर में। पहला पिरामिड होता है ट्रायंगुलर, जो ग्रोइंग पॉपुलेशन के लिए होता है कि बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, फिर रिप्रोडक्टिव एज कम, बूढ़े कम। दूसरा होता है बेल शेप, जिसमें बच्चे और रिप्रोडक्टिव एज लगभग बराबर है, लगभग बराबर है, बूढ़े थोड़े से कम है, इसको बोलते हैं स्टेबल पॉपुलेशन, ये स्टेबल है। और तीसरी होती है जो इस तरीके से स्पिंडल शेप बनती है, है ना, अर्न शेप, स्पिंडल शेप बनती है, इस तरीके से भी आप इसको बना सकते हो। और इसके अंदर रिप्रोडक्टिव एज ज्यादा है, बच्चे भी कम है, बूढ़े भी कम है, इसको बोलते हैं declining. Now this is growing, sorry this is growing, ये लगातार बढ़ रही है, दिस इज स्टेबल, ये स्टेबल है, और ये तो कम हो रही है, दिस इज डिक्लाइनिंग। तीन तरीके के एज पिरामिड्स होते हैं, जिसमें ये जो बेल शेप आपको दिख रही है ये स्टेबल पॉपुलेशन के लिए होती है। तो answer here will be 3, answer here will be 3। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 42, देखो जरा, the rate of formation of new organic matter by consumer is. सबसे पहले प्रोड्यूसर का काम है सन की एनर्जी लेकर खाना बनाना, है ना, उसको हम बोलते हैं प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। उसमें से कुछ वो रेस्पिरेशन में लॉस कर देगा जीपीपी, बची हुई एनपीपी खाएगा प्राइमरी कंज्यूमर। उस एनपीपी को प्राइमरी कंज्यूमर खाकर वो अपने अंदर कितना मास बना पा रहा है, कितना अपने अंदर वो स्टोर कर पा रहा है उसको, ताकि नेक्स्ट लेवल को वो एनर्जी मिल सके, that is known as secondary productivity. तो आपका कंज्यूमर कितना अपने अंदर ऑर्गेनिक मैटर बना पा रहा है प्लांट को खा के, वो उसकी सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी है। अगर प्लांट कर रहा होता तो प्राइमरी, कंज्यूमर कर रहा है इसलिए इसको बोलते हैं secondary productivity. Answer will be 4। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 43, What proportion of power is captured by the plant for synthesis of organic matter, यानी फोटोसिंथेसिस करना। और ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, टोटल सनलाइट का 50% से भी कम पावर होता है और उस पावर का भी सिर्फ 2 से 10% ही प्लांट यूज कर पाता है पूरी जिंदगी में। आंसर विल बी 2। तो टोटल का तो 1 टू 5 ही कर पाएगा, आंसर विल बी 2। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 44, आपको ओड वन आउट बताना है ट्रॉफिक लेवल के लिए। Zooplankton, tadpole, grasshopper, hydra. Hydra, hydra जाएगा। हाइड्रा एक सिलेंट्रेट होते हैं और ये मोस्टली कार्निवरस होते हैं, स्मॉल फिशेस को खा लेते हैं। जू प्लैंकटन भी हर्बीवर है, ग्रास होपर भी हर्बीवर है, टैडपोल भी हर्बीवर है, बाकी तीनों प्राइमरी कंज्यूमर है, लेकिन हाइड्रा कार्निवर में चला जाएगा, तो आंसर विल बी फोर्थ।
Answer will be fourth. ठीक है, आगे देखें question number 45, in deep sea hydrothermal vent producers are. Deep sea hydrothermal vent की बात करें, लाइट वहां पर नहीं पहुंच रही। अगर वहां कोई प्रोड्यूसर है जो खाना बना रहा है ना, तो देखो बेटा सनलाइट तो पहुंच नहीं रही, तो फोटो वर्ड नहीं आ सकता, लाइट वहां पर है नहीं। फाइटोप्लैंक्टन, प्लैंक्टन का मतलब वो होता है जो पानी के सरफेस पर पैसिवली फ्लोट करे, तो इतना नीचे प्लैंक्टन कभी हो नहीं सकता। बचा कौन? कीमो ऑटोट्रॉफ। आप इसको एलिमिनेशन से भी कर सकते थे, और वैसे भी बेटा इतने नीचे तो कीमो ऑटोट्रॉफ ही सर्वाइव करेंगे ना, थर्मो एसिडोफिल्स जैसे, हेलोफाइल्स जैसे, तो आंसर विल बी 3। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 46, अब लास्ट में जाकर इन्होंने सिंपल कर दिए क्वेश्चन। एक्स सी टू कंजर्वेशन में कौन कौन आता है? Biosphere reserve, national park, sacred grove, ये सारे इन सीटू हैं। 90 नेशनल पार्क है, 448 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और 14 बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, 14 बायोस्फीयर रिजर्व्स है। कुछ सेक्रेड ग्रोव्स हैं जैसे अरावलीज हो गया है ना, खासी और जयंतिया हिल्स हो गया। सफारी पार्क जो है वहां पर इकोसिस्टम का कंजर्वेशन नहीं है, एनिमल्स का है और बहुत हद तक ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड है। तो आंसर विल बी 2। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 47, रिवेट पोपर हाइपोथेसिस, जिन्होंने कहा था कि जो प्लेन है वो इकोसिस्टम है और उसमें लगी जो स्क्रूज हैं, जो रिवेट्स हैं, वो हम हैं, वहां पे रहने वाले ऑर्गेनिज्म हैं। आप धीरे धीरे एक्सटिंक्ट करते जाइए, पहले आपको फर्क नहीं पता लगेगा, लेकिन जब मेन इंसान निकलने लगेंगे और जब पूरा प्लेन गड़बड़ा जाएगा, जब विंग्स के स्क्रू निकलने लगेंगे, तब आपको पता चलेगा बायोडाइवर्सिटी कितनी ज़रूरी थी। और ये इतना बढ़िया एनालॉजी हमको दिया था पॉल एलरिच ने। Answer will be 2, answer will be 2। ठीक है, आगे चलें क्वेश्चन नंबर 48 है ना, 46, 47, 48 आ जाओ। जो दो न्यूक्लियाई होते हैं at the end of pollen tube are called. बेटा अगर मैं आपको बोलूं ये स्टिग्मा है, ये स्टाइल है, ये ओवरी है, यहाँ कोई पोलन आया, पोलन ने अपनी पोलन ट्यूब बनाई, यहाँ पर आपका ओव्यूल है, ओवरी है, ठीक है। अब यहाँ से ये पोलन ट्यूब यहाँ पर जाकर पहुंच रही है। अगर आप इसको देखेंगे, आप जानते हैं पोलन ग्रेन के अंदर एक वेजिटेटिव न्यूक्लियस होता है और उसके अंदर फ्लोट कर रहा होता है आपका generative cell. Generative cell 2 cell stage पर भी हो सकता है, 3 सेल स्टेज पर भी हो सकता है। हम बोलते हैं 60% वो 2 सेल स्टेज पर रहता है। अब ये 2 सेल स्टेज में कौन कौन है? एक वेजिटेटिव न्यूक्लियस है और एक जनरेटिव न्यूक्लियस है। जब ये 2 सेल स्टेज पहुंचेगी, पोलन ट्यूब बनाएगी, जर्मिनेट करेगी, तब इस वेजिटेटिव न्यूक्लियस को ही ट्यूब न्यूक्लियस बोलते हैं। ट्यूब न्यूक्लियस और कुछ नहीं है, ये वेजिटेटिव न्यूक्लियस ही है, अगर आपको डाउट हो रहा है तो, ठीक है। अब जैसे ये पोलन ट्यूब, ये पोलन ग्रेन में से पोलन ट्यूब जर्मिनेट करती है बेटा, आगे की तरफ ये ट्यूब न्यूक्लियस रहता है और पीछे की तरफ आपका जनरेटिव न्यूक्लियस रहता है। थोड़ी देर बाद ये जनरेटिव न्यूक्लियस डिवाइड कर कर दो स्पर्म्स बना लेता है, ठीक है। आपसे बोल रहे हैं दो न्यूक्लियाई कौन कौन से होंगे? आप जानते हैं एक तरफ स्पर्म होगा, ऑफ कोर्स मतलब स्पर्म होगा, और एक ट्यूब न्यूक्लियस होगा, लेकिन स्पर्म फिर प्लूरल में हो जाएगा।
जनरेटिव न्यूक्लियस बोलना ज़्यादा बेटर है कि जनरेट एक अगर बात कर रहे हैं ना तो वो जनरेटिव न्यूक्लियस है। क्या मैम दो स्पर्म्स नहीं बोल सकते थे? नहीं बेटा, एंड तक जब तक पॉलन ट्यूब ओव्यूल तक नहीं पहुंचती तब तक ट्यूब न्यूक्लियस जिंदा होता है, उसके बाद वो डिग्रेड होता है। ट्यूब न्यूक्लियस वेजिटेटिव न्यूक्लियस है, जनरेटिव न्यूक्लियस पॉलन ग्रेन में था, वो बाद में डिवाइड कर कर दो मेल गैमेट या दो स्पर्म्स बना सकता है। पॉलन ट्यूब में ओवम तो कभी भी नहीं आएगा, पॉलन ट्यूब में स्टिग्मा का न्यूक्लियस तो कभी भी नहीं आएगा। तो अगर आपको डाउट हो रहा होगा तो वन और फोर में हो रहा होगा, जिसमें वन ज़्यादा करेक्ट है, वन ज़्यादा करेक्ट है। ये मानना कि ट्यूब न्यूक्लियस और पीछे पीछे जनरेटिव न्यूक्लियस, और वो जनरेटिव न्यूक्लियस बाद में जाकर दो गैमेट्स में डिवाइड हो जाएगा, लेकिन मेजरली मैं इन दोनों न्यूक्लियस की बात कर रही हूँ। तो आंसर मेरे पास क्या हो जाएगा, वन। ठीक है, आगे देखें question number forty nine, generative nucleus divides into, यही तो मैं आपको बता रही थी कि जनरेटिव न्यूक्लियस बाद में जाकर दो मेल गैमेट्स बना लेता है। अब उसे आप दो मेल न्यूक्लियाई भी कह सकते हैं, तो आंसर विल बी वन। ठीक है, आगे देखें क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, एम्ब्रियो सैक कहाँ है? ओव्यूल के अंदर है। एम्ब्रियो सैक कहाँ बनता है? मेगास्पोर मदर सेल जो बनती है ओव्यूल के अंदर, वो आगे माइटोसिस कर कर पूरा एम्ब्रियो सैक हैप्लोइड बनाती है। तो कहाँ है बेटा? ओव्यूल के अंदर। It is inside the ovule and answer will be three, answer will be two. I think with this we have finished botany. मैंने फिर से कैलकुलेशन गलत करी क्या? दो क्वेश्चन रह गए, मैंने फिर से कोई तो कैलकुलेशन गलत करी है, एक मिनट देखने दो। मिल गई है गलती बेटा। एक तो हमने ट्वेंटी टू के बाद सीधा ट्वेंटी फोर लिख दिया था, एक गलती हमने यहीं कर दी थी। तो दिस इज ट्वेंटी थ्री, तो ना तुम लोग दिस इज ट्वेंटी थ्री, ठीक है ठीक है। अब इसके बाद थोड़ा सा फिर चेंज करना ही पड़ेगा, कर लेते हैं, क्योंकि हम अक्सर ये ये किए बिना तो मतलब शगुन ही नहीं हो रहा है। दिस इज ट्वेंटी फाइव, क्या ही देखो अब तुम्हें पता लगेगा ना, बायो वाले लोगों की मैथ्स अक्सर कमजोर है, <laughs> काउंटिंग ही नहीं आ रही है यहाँ पे। तो ट्वेंटी सेवन, ये मैं हर बार करती हूँ और हर बार बोलती हूँ कि इस बार नहीं करेंगे। ट्वेंटी एट, पहले बताना चाहिए तुम लोगों को। ट्वेंटी नाइन, शुक्र है इस बार उतनी बड़ी गलती नहीं करी है हमने। थर्टी, ठीक है, थर्टी के बाद थर्टी वन, थर्टी वन के बाद अब आ गया ना बैलेंस पूरा। देखो थर्टी टू के बाद थर्टी थ्री भी नहीं लिखा था, सीधा थर्टी फोर लिखा, लिखा था। तो now this is thirty one and this is thirty two, thirty three. देख लेना सब लोग, अब अपने अपने क्वेश्चंस रिव्यू कर लो। ये थर्टी थ्री है, ठीक है। वैसे तो देखो मैंने पूरा क्वेश्चन साथ साथ में रीड किया ही है, तो इतनी दिक्कत तो होनी चाहिए नहीं, पर ये थर्टी फोर है, मैं फिर भी करेक्ट कर देती हूँ। ये थर्टी फाइव है, ये थर्टी सिक्स है, ये थर्टी सेवन है, ये थर्टी एट है, थर्टी नाइन है, फोर्टी है। अपना अपना क्वेश्चन देखते जाना बच्चे। ये फोर्टी है, फोर्टी वन है, फोर्टी टू है, फोर्टी थ्री है, फोर्टी फोर है, 45 है, 46 है, 47 है, 48 है, 49 है। अब हम आ गए हैं ठीक जगह पे। स्यूडो पॉपुलेशन ये हमने इकोलॉजी में पढ़ा है, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन वाले चैप्टर में, जहाँ धोखा होता है, कोल्पा भी करती है एक तरीके के ऑर्चिड ऑफाइरिस, उसका नाम दे रखा है हमें, ऑफाइरिस ऑर्चिड है, जिसके साथ कोल्पा भी धोखा करती है। तो आंसर विल बी 2। और लास्ट में आ रहा है क्वेश्चन नंबर 50। अब हम ठीक है, प्लांट एनिमल इंटरेक्शन की बात करें तो म्यूचुअलिस्ट को इवॉल्व करते हैं, करते हैं ना बेटा, क्योंकि वो म्यूचुअलिस्ट है, जीना मरना साथ है, मरेंगे साथ जिएंगे साथ। तो उस सिचुएशन में जो दूसरा साथी है अगर वो इवॉल्व करेगा और तुम इवॉल्व नहीं करोगे तो दिक्कत है, तुम्हें साथ में इवॉल्व करना पड़ेगा। ये काश हम लोग भी सीख पाते, पर एटलीस्ट नेचर को तो पता है। क्यों करते हैं ऐसा? क्योंकि भाई mutually beneficial system could not could the mutually beneficial system could be safeguarded against the cheater. सही बात है, उनको म्यूचुअलिस्ट बनाया, एक दूसरे पर ही डिपेंडेंसी बनाई, एक दूसरे का भला होना चाहिए। मैं तुम्हारा भला कर रही हूँ तो तुम भी भला करो, चीटिंग करके मत जाओ, बेमतलब का यूज़ करके मत जाओ। अगर मैं तुम्हारा भला कर रही हूँ तुम भी करो, है ना। अगर उसका पार्टनर नहीं रहेगा, कोई और आएगा तो चीटिंग हो जाएगी ना। तो वो अपने पार्टनर के साथ ही रहना चाहता है और अपने पार्टनर के साथ उसे इवॉल्व होना पड़ेगा। अच्छा, a given plant species can be pollinated only by its partner animal species and no other species. वैसे तो this is a more correct answer कि साथ में ही तुमको और कोई पॉलिनेट ही नहीं कर पा रहा। ज़रूरी नहीं है हर म्यूचुअलिस्ट पॉलिनेटर हो, है ना। प्लांट एनिमल इंटरेक्शंस की अगर मैं बात करूं तो प्लांट के लिए एनिमल उसका पॉलिनेटर है और उनको साथ में आ, और कोई पॉलिनेट कर नहीं पाएगा, तो वो कैसे काम चलाएगा। The animal utilizes plant not only for oviposition but also to pollinate the plant. ये भी ठीक है, दोनों तरीके का फायदा हो रहा है ना। जो एनिमल है वो प्लांट को यूज कर रहा है ओविपोजिशन के लिए, ठीक है। देखा जाए तो लैंग्वेज थोड़ी सी गलत लिखी हुई है। देखो वो प्लांट को यूज़ नहीं कर रहा प्लांट को पॉलिनेट करने के लिए, प्लांट उसको यूज़ कर रहा है खुद का पॉलिनेशन करवाने के लिए। पर NCERT अगर आप रीड करेंगे तो NCERT ने इस पॉइंट को तो साफ साफ मेंशन किया कि देखना पड़ेगा कि कोई चीटिंग ना हो जाए, और उसके नीचे लिखा है नाउ यू नो वाई कि म्यूचुअलिस्ट को इवॉल्व करते हैं। तो ये रीज़न है, ऑप्शन 1 डेफिनेटली रीज़न है, हम जानते भी हैं, क्योंकि अगर उसका म्यूचुअलिस्ट पार्टनर नहीं आएगा, कोई और आएगा तो चीटिंग हो सकती है। सेकंड ऑप्शन भी बिल्कुल ठीक है, उसके पार्टनर के सिवा कोई और पॉलिनेट कर ही नहीं पा रहा, प्लांट मर जाएगा या एनिमल मर जाएगा, उसको वहां से कुछ मिल नहीं रहा, प्लांट वैसे ही मर जाएगा, उसको अपना एनिमल नहीं मिलेगा तो कैसी वो अपनी स्पीशीज आगे बढ़ाएगा। तो इवॉल्व को इवॉल्व होना जरूरी है, और फिर इसलिए हम थर्ड को भी सही मान लेंगे, ऑल दो इंग्लिश थर्ड में थोड़ी ऊट पटांग है, पर आंसर विल बी 4, ठीक है, answer will be 4। I hope this is clear and with this आपका बॉटनी सेक्शन खत्म होता है। आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए हो एंड आई होप बहुत से बच्चे ऐसे हो जिन्होंने 50 में से 50 ठीक किए हो। अगर ठीक किए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना and I will see you in discussion of another mock test. Thank you.
Hello my dear students, I hope आप सब ठीक होंगे। आज हम करेंगे मॉक टेस्ट 7 के जूलॉजी सेक्शन का एनालिसिस। तो आइए बेटा स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है temperature necessary in scrotum for sperm formation in human should be. तो ये जो स्क्रोटम है ये क्या है, एक ये बैग सा है जो बॉडी से थोड़ा बाहर है, जिस वजह से इसका टेम्परेचर जो होता है वो कम होता है। क्यों कम हो, कम होता है, क्यों कम होता है ये हमने बता दिया कि बॉडी कैविटी से बाहर में है, ठीक है, और <clears throat> टेम्परेचर इसका कम होता है। इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, इसके अंदर प्रेजेंट होता है टेस्टीज। और स्पर्म फॉर्मेशन के लिए जो ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है वो 2 टू 2.5 डिग्री सेल्सियस बॉडी टेम्परेचर से कम होना चाहिए, ठीक है। तो इसी वजह से ये स्क्रोटम एक सैक में बाहर की तरफ में प्रेजेंट होते हैं टेस्टीज। तो आंसर क्या आएगा हमारा, सेकेंड आंसर वुड बी 2, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The yellowish colostrum secreted by the mother in the initial days of lactation, lactation जब अपने बेबी को फीड करा रही होती है इन्फेंट को, is rich in source of IgA, ठीक है। It is rich in source of what, IgA. What is it, is an antibody, ठीक है। ये बनी हुई एंटीबॉडी जो है वो मदर से, मदर से किधर जा रही है, मदर से जा रही है इन्फेंट में, ठीक है, मदर से इन्फेंट में जा रही है। और इस प्रोसेस को क्या कहेंगे, तो अगर कोई भी प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडी अगर किसी को भी दी जाती है तो वो क्या है, वो पैसिव इम्यूनिटी है, क्योंकि एक्टिवली चैलेंज ही नहीं हुआ immune system to produce antibody खुद से, ठीक है। तो ये पैसिव इम्यूनिटी है और ये नेचुरली बन रहा है, कोई इंडक्शन नहीं हो रहा है कि आर्टिफिशियली इंड्यूस करा फिर उसके बाद एंटीबॉडीज बनी और फिर हमने ट्रांसफर करी है। तो this is what naturally passive immunity. तो आंसर होगा इसका क्या, थर्ड। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। <clears throat> The figure given illustrates the mode of action of H I V. H I V के मोड ऑफ एक्शन को बताता है। ए बी सी क्या है वो हमको बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो अब आप देखिए यहाँ पे वायरल क्या होता है, एच आई वी एक क्या है, रेट्रोवायरस है, है ना, रेट्रोवायरस है। इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए बस प्रेजेंट है, है ना। ये जो होगा ये वायरल आरएनए को होस्ट के अंदर भेजेगा, ठीक है। होस्ट के अंदर भेजने के बाद में ये वायरल आरएनए रहेगा हमारा। इसके बाद यहाँ पर कौन सा एंजाइम काम करेगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज काम करेगा। उसके बाद ये क्या कन्वर्ट हो जाएगा, ये बन जाएगा क्या, वायरल डीएनए। फिर ये जाके इनकॉर्पोरेट होगा किसमें, होस्ट के सेल, होस्ट के न्यूक्लियस में, होस्ट के डीएनए में इनकॉर्पोरेट होगा जाके। और उसके बाद में क्या बनाएगा, आ, उसके बाद में ये सी में बनाएगा न्यू न्यू वायरल आरएनए, ठीक है। तो हमसे पूछा ही सिर्फ ए बी सी डी गया है, तो ए क्या है वायरल आरएनए, बी क्या है वायरल डीएनए, सी क्या है न्यू वायरल प्रोजेनी, है ना, न्यू न्यू वायरल आरएनए, और फिर उसके बाद डी क्या है, ये जो वायरल डीएनए बना ये डी स्टेप में क्या हो रहा है, ये जाके होस्ट सेल से इनकॉर्पोरेट हो रहा है, तो आंसर क्या आएगा हमारा थर्ड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Select the wrongly matched pair with respect to what, bio control agent. Bio control agent के रिस्पेक्ट में हमको बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। तो लेडी बर्ड बीटल जो होती है वो बुल, बॉल वर्म को नहीं करती है, ये किसको, एफिड्स को कंट्रोल करने में काम करती है, तो ये तो गलत हुआ, हमें रॉन्गली मैच ही बताना था। अब बैसिलस थुरिनजेनेसिस जो होता है वो बटरफ्लाई कैटरपिलर, क्योंकि ये बीटी टॉक्सिन बनाता है, वो आपने ये सब पढ़ा होगा इसके बारे में कि ट्रांसजेनिक प्लांट्स भी बनाए जाते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा प्लांट के लिए बायो कंट्रोल एजेंट है, बायो कंट्रोल एजेंट है, है ना। अब ड्रैगन फ्लाइज, ड्रैगन फ्लाइज कौन से मॉस्किटोज, मॉस्किटो जैसे हॉक मॉस्किटोज को रेगुलेट करने में, कंट्रोल करने में हेल्प करता है। तो आंसर क्या आएगा हमारा, आंसर हो जाएगा हमारा A, answer will be A, ठीक है, आंसर हो जाएगा हमारा ए। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Which one of the following statement is correct with respect to immunity? Immunity के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट सही है वो बताना है हमको, ठीक है। <clears throat> अब देखिए, pre formed antibodies are needed to be injected, किस में इंजेक्ट की जाएगी? अगर किसी को वाइपर स्नेक ने काटा तो हम प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज डालेंगे, हम वेट नहीं करेंगे कि भाई बॉडी रिएक्ट करे फिर एंटीबॉडी बनाए, क्योंकि वो एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है। और ये जो वेनम होता है स्नेक का, ये जो वेनम होगा ये कुछ घंटों के अंदर इतना टॉक्सिक, अपने टॉक्सिन से इतना डैमेज कर सकता है कि हम वेट नहीं कर सकते कि इम्यूनिटी का एक्शन का। तो इसी वजह से ये जो वेनम के अंदर जो टॉक्सिन होते हैं, इसलिए हम उसके, उसको काउंटर करने के लिए प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज डालते हैं। तो ये स्टेटमेंट तो सही है। अगला स्टेटमेंट देखते हैं। The antibodies against smallpox pathogen are produced by T lymphocytes. नहीं बेटा, ये टी लिम्फोसाइट नहीं बनाता एंटीबॉडीज, यहाँ पे कौन बनाता है, बी लिम्फोसाइट, ठीक है, बी लिम्फोसाइट बनाता है। ओके, चलो नेक्स्ट थर्ड है statement, antibodies are protein molecule. Antibodies protein molecule है, सही बात है, प्रोटीन होता है। Each of which has four light chain. नहीं, एंटीबॉडीज के पास में चार होती हैं चेन्स, बट कौन सी होती हैं, दो इसके पास हैवी चेन होती है और दो इसके पास में लाइट चेन होती है, ठीक है। तो यहाँ, और ये जो हैवी और लाइट चेन होती है और यहाँ पे ये लिंक्ड होती हैं किससे? Sulphur di sulphur disulphide linkage से, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया, ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। लास्ट का स्टेटमेंट देखते हैं, rejection of kidney graft is a function of B lymphocyte. नहीं, ये स्पेसिफिकली किसका फंक्शन है? ये टी लिम्फोसाइट का फंक्शन है, ठीक है बेटा। किसका फंक्शन है? टी लिम्फोसाइट का। तो आंसर होगा हमारा क्या? वन। करेक्ट स्टेटमेंट इम्यूनिटी के लिए वन स्टेटमेंट ही करेक्ट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। During sewage treatment, major part of activated sludge is pumped into sludge digester here. क्या होता है? सीवे, सीवेज वाटर आया हमारे पास सीवेज ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है। इसमें पहले तो हम प्राइमरी ट्रीटमेंट करेंगे, प्राइमरी ट्रीटमेंट करेंगे। इसमें क्या करेंगे, इसको सेडिमेंट करेंगे, इसके अंदर कोई बड़े चंक्स हैं, फ्रेगमेंट्स हैं, उन्हें निकाल देंगे। फिर उसके बाद में हम इसको क्या करते हैं, इसको भेजते हैं किसके लिए, सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए। ये सेकेंडरी ट्रीटमेंट किससे होता है? ये होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म से, बैक्टीरिया से, फंगाई से, ठीक है। बैक्टीरिया, फंगाई, फ्लॉक जो होता है, फंगल फिलामेंट से मिलकर फ्लॉक बना लेता है। फिर ये सेकेंडरी ट्रीटमेंट होने के बाद में क्या करते हैं कि कुछ पोर्शन ऑफ it वापस से एनारोबिक डाइजेस्टर में डाल देते हैं, ठीक है। एनारोबिक डाइजेस्टर में हम इसको वापस से डाल देते हैं, ठीक है। ये क्यों डालते हैं? <clears throat> ये जो एक्टिवेटेड स्लज है, जो कि फ्लॉक जिसको कह रहे हैं हम, ठीक है, ये जो फ्लॉक है जो कि जिसको हम कह रहे हैं एक्टिवेटेड <clears throat> स्लज, ठीक है। एक्टिवेटेड स्लज जो है बेटा वो क्या करेगा, वो एनारोबिक डाइजेस्टर में इसलिए डाल रहे हैं ताकि वो कोई भी बैक्टीरिया, यूकैरियोटिक हो चाहे बैक्टीरिया नहीं, कोई भी यूकैरियोट एरोबिक जो भी है, इंपॉर्टेंट क्या है, हम एनारोबिक डाइजेस्टर में डालें, वहाँ एरोबिक बैक्टीरिया होगा तो वो वहाँ पे कुछ सर्वाइव नहीं कर पाएगा, तो ये जो फ्लॉक होगा वो उनको डाइजेस्ट कर लेगा। एरोबिक ये चाहे प्रोकैरियोट हो चाहे वो यूकैरियोट हो, ठीक है, इस स्लज के अंदर जो होगा। तो आंसर क्या आएगा हमारा फोर, कि bacteria digest aerobic eukaryotes and prokaryotes in the sludge, ठीक है। आंसर होगा हमारा फोर्थ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Example of each of the convergent evolution and divergent evolution respectively, ठीक है। कन्वर्जेंट का मतलब क्या हुआ कि आगे जाके कहीं पे ये मिल रहे हैं, ठीक है, कन्वर्ज कर रहे हैं, तो ये होगा कन्वर्जेंट एवोल्यूशन। अगर हमसे पूछे डाइवर्जेंट मतलब एक पॉइंट पे कहीं एक थे और आगे जाके वो बढ़ रहे हैं, तो वो आगे जाके दूसरे फैल रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलेंगे, डाइवर्जेंट एवोल्यूशन, ठीक है। अब इनमें क्या मतलब हुआ कि इसका मतलब है कि ओरिजिन इनका अलग अलग है पर फंक्शन डिफरेंट।
ठीक है, और जो इनका फंक्शन है, फंक्शन वो क्या है, सेम कर रहे हैं। और वहीं डाइवर्जेंट में हम अगर देखेंगे, डाइवर्जेंट का मतलब क्या हुआ कि ओरिजिन इनका जो है सेम है, बट इनका जो फंक्शन है वो डिफरेंट हो गए, ठीक है, सेम स्ट्रक्चर है पर वो अलग हो गए। अब यही इतना हमें कॉन्सेप्ट समझ गया तो ये क्वेश्चन हम बहुत इजीली कर सकते हैं, सारे NCERT में इसके एग्जाम्पल दिए हुए हैं, ठीक है। Eyes of octopus and mammals, दोनों का फंक्शन है देखना, पर क्या इनका ओरिजिन सेम है? नहीं, इनका ओरिजिन सेम नहीं है। तो ये क्या होने चाहिए, क्या होने चाहिए कि इनका फंक्शन ओरिजिन अलग-अलग है पर फंक्शन सेम कर रहे हैं, तो सी-, सीधा सीधा कन्वर्जेंट होना चाहिए इसको, है ना, कन्वर्जेंट एवोल्यूशन होना चाहिए। डाइवर्जेंट एवोल्यूशन का देखते हैं हम example, bones of four limbs of vertebrates, अलग-अलग वर्टिब्रेट्स के अलग-अलग तरह के फॉर्म के लिम्स हैं, है ना, बट इनका जो ओरिजिन है, जो उनका मेन स्ट्रक्चर है वो सेम है। फंक्शन इन लोग का अलग-अलग हो सकता है बट इनका ओरिजिन सेम है। तो ये क्या होगा, ये होगा डाइवर्जेंट एवोल्यूशन का एग्जाम्पल। तो आंसर हमारा क्या होगा, 1, ठीक है, चलो 1 होगा इसका आंसर करेक्ट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम। If vasectomy is performed in a male, vasectomy का मतलब क्या हुआ कि हमने वासा डिफरेंस में स्निप लगा दिया, उससे क्या हुआ, उससे ये हुआ कि जो ट्रांसपोर्ट हो रहा था स्पर्म का, कहाँ से, टेस्टिस से जो आ रहे थे वो बंद हो जाएगा, स्पर्म का आना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या करेक्ट ऑप्शन होगा कि नो इजैकुलेशन अकर, ठीक है। तो वहाँ पे सिर्फ किस चीज़ में हिंड्रेंस हुई कि sperm transport is blocked. Vasectomy में क्या कर रहे हैं हम, स्पर्म जो कि गैमीट जो पोटेंशियली फर्टिलाइजेशन कर रहा है तो उसी को हम रोक देंगे वहां पे, स्पर्म ट्रांसपोर्ट इज ब्लॉक्ड, यही हुआ है वहाँ पे। बट जो एसेसरी, अ, ग्लैंड्स है वहाँ का, उसका सिक्रीशन बंद हुआ है क्या? नहीं, वेसेक्टमी में उसको हम नहीं छेड़ते, तो इजैकुलेशन ज़रूर होगा, ठीक है। Testosterone level are induce reduce in blood, ये कहाँ होते हैं, ये होते हैं टेस्टीज में। तो यहाँ पे टेस्टोस्टेरोन के हो-, लेवल को डिस्टर्ब करने के लिए हम टेस्टीज में तो कुछ किया ही नहीं, हमने तो सिर्फ वास डिफरेंस जो कि ट्रांसपोर्ट कर रहा है उसको ब्लॉक किया है। तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत, ये भी गलत। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है, स्पर्मेटोजेनेसिस स्टॉप। स्पर्मेटोजेनेसिस कब स्टॉप होगी, जब हम वहां से टेस्टीज हटा लेंगे, टेस्टीज में कुछ चेंज कर देंगे तो स्पर्मेटोजेनेसिस होगा। वास डिफरेंस में कोई स्पर्मेटोजेनेसिस नहीं हो रहा है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हुआ। Semen contains no, no sperms, ये ऑप्शन सही है। ये क्यों सही है, क्योंकि हमने सिर्फ स्पर्म का ट्रांसपोर्ट को रोका है, ठीक है, स्पर्म के ट्रांसपोर्ट को रोका है, उसके प्रोडक्शन में कोई चेंज नहीं किया है। तो आंसर होगा हमारा क्या, फोर्थ।
करेक्ट आंसर होगा फोर्थ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। How many sperm and ova will be produce in 100 primary spermatocyte and 100 primary oocyte. ठीक है, तो फटाफट से हम देखेंगे कि टेस्टिस के अंदर जो है, अगर हमारे पास में 100 प्राइमरी मेल 100 सेल्स हैं, तो पहले हम एक से देख लेंगे कि एक अगर हमारे पास एक फर्स्ट प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है, स्पर्मेटोसाइट है, ठीक है, तो ये क्या होगा, ये जाएगा मियोसिस वन के अंदर। मियोसिस वन में क्या होगा, इसके पास में इससे बनेंगे दो, ये टू एन में होगा, यहाँ से हमारे क्या बन जाएंगे, यहाँ से हमारे दो हैप्लॉइड सेल बनेंगे। फिर ये आगे जाके ये बन गया हमारा सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, यहाँ से ये बनेंगे हमारे स्पर्मेटिड, ठीक है, स्पर्मेटिड बन गए यहाँ पे, और इससे हमारे क्या बनेंगे, स्पर्म, तो इससे बनेंगे हमारे स्पर्म, ठीक है। तो मतलब एक से कितना बन रहा है, एक से हमारे बन रहे हैं चार, तो सौ से कितना बनना चाहिए, इससे बनेंगे चार सौ, तो चार सौ स्पर्म तो बन गए, ठीक है। अब फीमेल का देखते हैं, फीमेल में क्या होता है कि ये प्राइमरी, प्राइमरी ऊसाइट है हमारे पास, ये भी माइटोसिस करेगी, सॉरी मियोसिस करेगी, मियोसिस वन के थ्रू जाएगी, तो हमारे पास एक तो सेकेंडरी सेल बन जाएगा एन में, और यहाँ पे एक बनेगा हमारी क्या पोल, ये छोटा ये बनेगा हमारा पोलर सेल, एक पोलर सेल। फिर ये भी आगे जब डिवाइड होगा तो वापस से एक पोलर सेल बनेगा और एक हमारे पास जो फाइनल ऊसाइट है वो बन जाएगा, ठीक है, ओवा बन जाएगा अपना, सॉरी ऊसाइट नहीं ओवा बन जाएगा, जो कि एन होगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक से बन रहा है एक, वहाँ पे एक से बन रहा है चार, इसमें सौ से कितना बनेगा, सौ। आंसर क्या आएगा हमारा, आंसर आएगा सेकंड, ठीक है। आंसर क्यों सेकंड हुआ समझ गए आप, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अब करेंगे हम, आंसर होगा सेकंड, 400 स्पर्म एंड 100 ओवा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, use of bio research resources by multinational companies without proper authorization, कि एमएनसी ने कोई इंफॉर्मेशन है किसी कंट्री की जो रीजनल है और एमएनसी ने बिना प्रॉपर ऑथराइज, एमएनसी ने बिना प्रॉपर ऑथराइजेशन के उसको यूज़ करा, तो उस टर्म को क्या कहते हैं, उसे कहते हैं बायोपायरेसी। कि आपने कोई इन्फॉर्मेशन है जो उस कंट्री, उस पीपल की, कम्युनिटी की, लोकल की बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि बेनिफिशियल हो रहा है, और एमएनसी ने क्या करा, उसको कमर्शलाइज कर दिया, उससे पैसे बनाने लगे बिना उनसे प्रॉपर ऑथराइजेशन लिए, तो उसको कहते हैं बायोपायरेसी, ठीक है, उसे कहेंगे हम बायोपायरेसी।
ठीक है, आंसर होगा हमारा थर्ड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। आइडेंटिफाई ए, बी और C in the given diagram. ये क्या है? ये हमारा प्लाज्मिड वेक्टर है P B R three two two. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये देखो इसके पास दो सिलेक्टेबल मार्कर्स हैं जो कि एम्फिसिलिन रेजिस्टेंस, जो कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, जो कि सिलेक्टेबल मार्कर की तरह काम करते हैं। तो यहाँ पे ए क्या है, ए तो बहुत सिंपल है, ए क्या है, और आई है, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन जो ज़रूरी है किसके लिए, रेप्लिकेशन होने के लिए। अगर ये ही नहीं होगा तो आगे हमारा क्लोनिंग का प्रोसेस चलेगा ही नहीं वेक्टर से। <clears throat> ठीक है, तो अब यहाँ पे ये जो सी है वो क्या है, रॉप जीन है, स्टॉप करने के लिए जो ज़रूरी होता है। अब बी बताना है हमें क्या है, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस में एक हमारे पास आर ई रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का साइट होता है जो कि है क्या, बैम एच वन। ये बैम एच वन क्या रोल प्ले करता है कि जब हमें जीन क्लोनिंग करनी है तो हम बैम, बैम एच वन डालेंगे ताकि हम टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस को एज सिलेक्टेबल मार्कर यूज़ कर सकें। अगर हमने हमारे क्लोन जीन को यहाँ डाल दिया तो क्या होगा कि हमारा टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस का जो जीन है जो कि रेजिस्टेंस बना रहा था वो डिस्टर्ब हो गया। तो अब ये क्या हो गया कि टेट्रासाइक्लिन में डालेंगे तो ये मर जाएंगे, और जहाँ पे क्लोन वाले होंगे तो वो मर जाएंगे, और जो क्लोन नहीं होंगे वहाँ पे जहाँ पे टेट्रासाइक्लिन का रेजिस्टेंस जीन एकदम इंटैक्ट वैसे का वैसा होगा तो वहाँ पे कोई चेंज नहीं आएगा। तो ये सिलेक्टेबल मार्कर की तरह काम करेंगे। आंसर होगा हमारा क्या, ये फोर्थ, ए होगा आंसर, ए होगा ori is the initiation of replication, B होगा हमारा क्या, बैम एच वन जो कि in insertion and inactivation of tetracycline gene करेगा रिकॉम्बिनेंट में, और सी होगा रोप जीन जो code for the protein essential for plasmid replication, जो प्लाज्मिड रेप्लिकेशन में काम आएगा। आंसर होगा हमारा क्या, फोर्थ। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Antibody mainly responsible for secondary immune response. बहुत सिंपल, जब हमारा प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है, ठीक है, फिर उसके बाद में हमारा फिर सेकेंडरी रिस्पॉन्स आता है। अगर फिर से वापस से हुआ तो सबसे पहले कौन आता है, आईजीएम होता है, और ये सेकंड आता है आईजीजी। ठीक है, आईजीएम क्या होता है, पेंटावेलेंट होता है, और ये क्या करता है, इसको इसीलिए ज़्यादा आता है क्योंकि ज़्यादा एंटीजन को ये पकड़ सकता है, बता सकता है कि भाई कौन सा है कौन सा नहीं है। तो सेकेंडरी एक्सपोजर पे ये आईजीजी होता है जो क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स के लिए। तो आंसर होगा हमारा क्या, थर्ड। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है cells present in interstitial space between the seminiferous tubule. Seminiferous tubule कहाँ है, टेस्टीज में प्रेजेंट है, है ना, टेस्टीज में प्रेजेंट है। और ये क्या स्टिमुलेट करता है, प्रोडक्शन ऑफ एंड्रोजन। अब आप समझिए, टेस्टीज के पास में तीन सेल्स हैं, एक है सर्टोली सेल, ठीक है, यहाँ जर्मिनल एपिथेलियम है जहाँ से क्या बन रहा है, हमारे स्पर्म्स बन रहे हैं, ठीक है। और एक और चीज़ होती है उसके पास में है लेडिग सेल्स।
ठीक है, सबका अपना अपना इंडिविजुअल रोल होता है। सर्टोली सेल जो होते हैं वो नर्स सेल की तरह काम करते हैं कि जो हमारे स्पर्म बनते हैं वो आगे मैच्योर होते हैं, उससे पहले वो अपने आप को सर्टोली सेल के अंदर एम्बेडेड करके रख लेते हैं ताकि उनको न्यूट्रिशन मिल सके, तो इसको नर्स सेल भी कहते हैं। ये जो लेडिक सेल होता है, लेडिक सेल क्या करता है, लेडिक सेल के ऊपर आके हाइपोथैलेमस से इंड्यूस करता है वो किसको, गोनाडोट्रोपिन्स को, पिट्यूटरी जो होता है, पिट्यूटरी दो हार्मोन रिलीज करता है, एफ एस एच और एल एच, ठीक है। ये जाके काम करता है सर्टोली पे, एल एच काम करता है लेडिक सेल पे। लेडिक सेल जो होता है, लेडिक सेल फिर क्या करता है, जैसे ही एल एच आया इसको इंड्यूस करा, ये क्या करेगा, ये प्रोड्यूस करेगा एंड्रोजन। तो कौन सा सेल काम कर रहा है, इंटरस्टिशियल, और यही, यही है जो इंटरस्टिशियल में प्रेजेंट होता है, इंटरस्टिशियल सेल। इन्होंने डायरेक्ट नाम ना देके दूसरा नाम दिया हुआ है इसका। तो आंसर क्या आएगा हमारा, सेकेंड, एल एच, ठीक है, आंसर वुड बी सेकेंड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम। रीड द फॉलोइंग फीचर्स, क्या क्या फीचर्स दी गए हैं और हमें बताना है कौन सा एप्लीकेबल है मल्टी लोड, मल्टी लोड 375 के लिए। मल्टी लोड, मल्टी लोड 375 क्या है, एक ये कॉपर मीडिएट, कॉपर आईयूडी है, इंट्रायूट्राइन डिवाइस है, ये कॉपर होता है जिसके अंदर वो क्या क्या रोल प्ले करता है, वो क्या करता है, वो सप्रेस करता है स्पर्म की मोर्टेलिटी को। क्या करता है, स्पर्म की मोर्टेलिटी को सप्रेस करता है, फेगोसाइटोसिस करता है, वो जो यूट्रस है उसको कैसा बना देता है, इनहॉस्पिटेबल बना देता है कि वहाँ पर फर्टिलाइजेशन होकर भी एम्ब्रियो स्टिक ना कर सके। तो पहली चीज़ कि वो फेगोसाइटोसिस ही कर देगा तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, तो प्रमोट करता है phagocytosis of sperm within uterus. और तीसरी चीज़ क्या होता है, कॉपर से रिड्यूस करता है fertilising capacity of the sperm, उसको भी कम कर देते हैं। तो आंसर क्या आना चाहिए, ये तीनों होना चाहिए। चौथा ऑप्शन क्या, इनहिबिट ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन में कोई रोल ही नहीं क्योंकि ये क्या है, यूट्राइन में लगा हुआ है, तो ये तो गलत हुआ। फोर्थ है blocks the entry of sperm beyond surface, cervix, ठीक है, सर्विक्स से बियॉन्ड ऐसा कुछ नहीं, वहाँ कवरिंग नहीं है, ये अंदर है, ये वूम के अंदर में हमने इंट्रा यूट्राइन डिवाइस लगाया, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हुई। क्या स्टेटमेंट सही है, ए बी और सी। लेट मी सी कौन सा ऑप्शन सही है, थर्ड ऑप्शन सही है, ठीक है, कौन सा ऑप्शन सही हुआ हमारा, थर्ड ऑप्शन। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। आइडेंटिफाई दी इनकरेक्ट ऑप्शन, हमें इनकरेक्ट ऑप्शन बताना है, ठीक है, इनकरेक्ट ऑप्शन बताना है हमको। क्या बोला गया है कि एस एल मिलर के एक्सपेरिमेंट में क्या बना, सिंपल अमीनो एसिड बना, ठीक है, सिंपल अमीनो एसिड बना। और वहाँ पे कौन सी कौन सी गैसेस जो प्रिमिटिव अर्थ में प्रेजेंट थी, उसने वो सोचा कि कौन सी प्रेजेंट थी, वैसा ही उसने एनवायरनमेंट का सेटअप करा एक्सपेरिमेंट में। और कौन सी कौन सी गैस थी, हाइड्रोजन था, अमोनिया था, ये मीथेन थी, एच टू ओ वेपर्स थी, ठीक है, तो ये सब थी। और उससे उसको क्या मिला रिजल्ट में, उसको रिजल्ट में मिला था amino acids. तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही लग रही है। नेक्स्ट स्टेटमेंट में जाते हैं। Our solar system was probably created about 4.5 billion years back. तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? ये स्टेटमेंट भी सही है। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं। Genetic drift affects Hardy Weinberg equilibrium. ये जो हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम था उसमें क्या चाहिए होता है? लार्ज स्टेबल जीन पूल चाहिए। जेनेटिक ड्रिफ्ट होगा तो क्या होगा, जीन पूल पे इफेक्ट पड़ेगा, तो उसे लार्ज स्टेबल जीन पूल चाहिए था, ज़्यादा जहाँ पे चेंजेस नहीं हो रहे हैं। तो डेफिनेटली ये स्टेटमेंट सही है कि जेनेटिक ड्रिफ्ट जो है वो हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम को ख़राब कर देगा। अब फोर्थ स्टेटमेंट है कि Darwin use the term mutation. Darwin ने म्यूटेशन टर्म यूज करा, discontinuous variation observed by him. Darwin ने क्या देखा था? डार्विन ने देखा था natural selection, survival of the fittest, उसने तो ये सब दिया था। ये जो म्यूटेशन टर्म था ये दिया था ह्यूगो डेवेरिस ने, ठीक है। उसने बोला था सॉल्टेशन कि ये जो म्यूटेशन हो रही है इसी वजह से ये वेरिएशन आ रही है पॉपुलेशन में। तो ये स्टेटमेंट क्या हुई, गलत। तो हमारा आंसर क्या करेक्ट हुआ, फोर्थ स्टेटमेंट, ठीक है, फोर्थ स्टेटमेंट करेक्ट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। In case of a population of giraffe which assumption will be incorrect. कौन सा अजम्पशन इनकरेक्ट है वो बताना है हमको, ठीक है। लमार्क कॉन्सेप्ट में पहला देखते हैं, all giraffes are nearly similar and have same requirement for feeding. बिल्कुल जिराफ जो होते हैं वेजिटेरियन होते हैं, वो वो कार्निवोर नहीं होते, वो हर्बीवोर होते हैं, है ना, तो उनकी फीडिंग रिक्वायरमेंट सेम है, तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं, lack of vegetation at their height induces the giraffe to stretch upward and reach the vegetation at higher level. उसने क्या देखा, वेजिटेशन नहीं है आसपास, तो उन्हें अपनी गर्दन ऊंची करनी पड़ी जिस लेवल पे वेजिटेशन प्रेजेंट है उसके लिए। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हुई, सही हुई कि use and, uh, disuse of, uh, the organs वाला जो, uh, लमार्क की थ्योरी थी उसका, उसका एक एग्जाम्पल है ये, ठीक है। फिर उसके बाद में excessive stretching of neck and limbs causes their elongation, कि एक्सेसिव स्ट्रेच की वजह से इनकी इलोंगेशन हुई। नेक्स्ट है giraffe of different height compete with each other resulting in survival on the survival of only the tallest. यहाँ competition as an predator prey वाला कंपटीशन नहीं था, क्योंकि जिराफ जिराफ एक दूसरे का, अ, प्रे नहीं होता है, तो ये कार्निवोर भी नहीं होते, तो वहाँ कंपटीशन नहीं हो रहा है कि वो एक दूसरे को किल करके सर्वाइव कर रहे हैं, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा हमारा, D, answer would be D, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, most effective permanent treatment for severe combined immunodeficiency disorder S C I D क्या है उसका, कि क्या होना चाहिए, इफेक्टिव परमानेंट ट्रीटमेंट पूछा गया है।
इस पे आपको फोकस करना है कि परमानेंट ट्रीटमेंट, ये नहीं पूछा गया है कि उसका ट्रीटमेंट जनरली जब बीमारी होती है उसके बाद क्या ट्रीटमेंट होता है, ठीक है, वो क्योंकि बार बार देना पड़ता है इसलिए। तो क्या होना चाहिए इसका, <clears throat> bone marrow transplant at any stage of life. अगर ये करते हैं तो क्या होता है, आपको बार बार ही करना पड़ता है प्रोसेस, क्योंकि वो जो <clears throat> जो हमने चेंज करके जीन्स डाले हैं वो वहाँ से ख़त्म हो जाते हैं, इसलिए हमें वापस वापस चेंज करना पड़ता है। तो ये स्टेटमेंट तो गलत हुई क्योंकि हमें परमानेंट सोल्यूशन पे जाना है। अब देखिए, gene isolated from bone marrow producing A D A is introduced in cells of early embryonic stage. अगर हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही डाल देंगे, एम्ब्रियन, एम्ब्रियोनिक स्टेज है और वहीं पर हमने हमारा क्लोन जीन डाल दिया, तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि आपको जब उसकी अडल्ट लाइफ में या उसके बाद में जब वो, अ, बड़ा डेवलप हो गया है फीटस, तो उसमें आपको वापस वापस चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो ये स्टेटमेंट जो है ये करेक्ट होगा कि आप उसका परमानेंट ट्रीटमेंट कर रहे हैं, वहाँ पे फिर उसके बाद में आपको दूसरा नहीं करना पड़ेगा। आंसर होगा हमारा क्या, सेकेंड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, natural selection which lead to more individual acquiring characteristic other than the mean character value, ठीक है। अगर कोई पॉपुलेशन है, उसने कोई कैरेक्टर चूज करा है, ठीक है, तो ये पॉपुलेशन का ग्राफ है, ठीक है, जो मीन वैल्यू होगी वो यहाँ होगी मीन वैल्यू, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है कि उसने कोई कैरेक्टर चूज करा है जो कि मीन वैल्यू से डिविएट हो रहा है, ठीक है। मीन वैल्यू से डिविएट हो रहा है मतलब क्या कि ये या तो ऐसे हो रहा है या फिर ये ऐसे हो रहा है, मीन वैल्यू उसमें चेंज हो रही है, तो वो मीन कैरेक्टर नहीं चूज़ कर रहा, वो दोनों एक्सट्रीम में से कोई कैरेक्टर है जिसको चूज़ कर रहा है। तो क्या हो रहा है, ये डायरेक्शनल हो सकती है, या तो इधर भी हो सकती है और ये इधर भी हो सकती है। तो आंसर क्या आएगा, डायरेक्शनल सिलेक्शन। यहाँ पे क्या हो रहा है, ये डायरेक्शनल सिलेक्शन हो रही है, ठीक है। आंसर क्या होगा, थर्ड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, match the columns and choose the correct option. Correct option बताना है। एलाइजा क्या है, एलाइजा क्या है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो सॉर्बेंट असे, है ना। अभी क्या करता है, ये एंटीबॉडी एंटीजन के इंटरेक्शन को यूज़ करता है अपना बताने के लिए कि कोई एंटीजन प्रेजेंट है या नहीं है, ठीक है। तो अलाइजा का क्या होगा, एक आंसर तो हो जाएगा थ्री, ठीक है, एक आंसर होगा थ्री। अब नेक्स्ट देखते हैं बायोप्सी। बायोप्सी का मतलब क्या होता है, स्मॉल पीस ऑफ टिश्यू को ले जाते हैं ताकि ताकि उसकी स्टडी कर सकें, पैथोलॉजिस्ट ले जाते हैं ताकि उसकी हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडी कर सके कि उसके अंदर कौन से सेल प्रेजेंट हैं, क्या प्रेजेंट है। एक स्मॉल अमाउंट ऑफ टिश्यू लेते हैं। तो क्या होना चाहिए, बी का आंसर वन, बी का आंसर वन होना चाहिए, ठीक है। कंप्यूटेड, कंप्यूटेड टोमोग्राफी, ठीक है, कंप्यूटेड टोमोग्राफी क्या करती है कि वो क्या करती है, वो यूज़ करती है एक्सरे को, एक्सरे को यूज़ करती है और उससे वो क्या कर सकती है, थ्री डी इमेज बना सकती है इंटरनल ऑर्गन का। तो सी का आंसर क्या होना चाहिए, फोर।
अब M R I, M R I का क्या यूज़ करती है? एम आर आई यूज़ करती है स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड को यूज़ करती है। किसको यूज़ करती है? स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड को यूज़ करती है। तो बी, डी का आंसर क्या होगा? टू, है ना। तो डी का आंसर क्या हुआ? टू आंसर हो जाएगा हमारा simply second option, second option correct हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, genetic drift is not observed in. पहले तो ये कहाँ होती है वो देख लो। जेनेटिक ड्रिफ्ट जो होती है स्मॉल एंड आइसोलेटेड पॉपुलेशन में होने का सबसे ज़्यादा चांसेस कहाँ होती है? स्मॉल और आइसोलेटेड पॉपुलेशन। तो अब इसमें ऑप्शन क्या है? स्मॉल पॉपुलेशन, ये भी नहीं होगा आंसर, ठीक है। सो आइसोलेटेड पॉपुलेशन इस पर भी नहीं होगा, है ना। इनब्रीडिंग पॉपुलेशन में भी जेनेटिक ड्रिफ्ट हो सकता है कि कुछ सेट ऑफ जीन आगे से इनब्रीडिंग ही हो रही है तो रेसेसिव जीन एक्सप्रेस कर रहे हैं, जो डोमिनेंट है वो कहीं से एलिमिनेट हो गए तो जीन पूल पे इफेक्ट पड़ेगा, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हुई। अब अगर इंटरब्रीडिंग हो रही है पर लार्ज साइज पॉपुलेशन है, लार्ज साइज होने का क्या मतलब हुआ पॉपुलेशन के? लार्ज साइज ऑफ पॉपुलेशन का मतलब हुआ क्या? लार्ज जीन पूल। तो अगर मानो उसमें से कुछ जीन गए भी तो इतना ड्रास्टिक इफेक्ट नहीं आएगा, क्योंकि due to effect of what, large gene pool है, उसमें से कुछ थोड़ा बहुत चेंज भी हो गया तो इतना ज़्यादा मेजर चेंज सिग्निफिकेंट नहीं होगा। तो सबसे मतलब होना हो तो सकता है इधर भी, बट क्या होगा यहाँ पे इतना इफेक्टिव नहीं होगा वो। तो आंसर क्या आएगा हमारा? सेकेंड आंसर हो जाएगा हमारा सेकेंड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Choose the correct statement in context with Eco R one enzyme, ठीक है। तो इको आर वन एंजाइम के बारे में हमसे पूछा गया है, ठीक है। इको आर वन क्या है? एक रेस्ट्रिक्शन एंडो न्यूक्लियस है, है ना। ये क्या करता है? ये काटता है डीएनए को, कहाँ पे रिकग्नाइज करके उसका पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को। तो अब इसका जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होता है इको आर वन का, वो होता है G A A T T C G A A T T C five dash three dash three dash five dash, ठीक है। तो अब ये क्या करता है, ये ये इस पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को रिकग्नाइज करता है और क्या करता है, वो यहाँ पे बॉन्ड को ब्रेक करता है और यहाँ पे एक बॉन्ड को ब्रेक करता है। इससे वो क्या प्रोड्यूस करता है, इससे वो प्रोड्यूस करता है स्टिकी एंड्स प्रोड्यूस करता है, ठीक है। अब ऑप्शंस देख लेते हैं हम। It recognise the sequence G A, ये तो गलत है, ये वाली सीक्वेंस को करता है। और एनीवेज ये पैलिंड्रोमिक नहीं था तो आप उसको देख के भी कर सकते हैं जी ए, ठीक है। फिर उसके जी टी है, यहाँ पे होना चाहिए था जी टी, फिर जी टी नहीं है तो ये गलत हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, palindromic sequence yield blunt end. क्या ये ब्लंट एंड बनाता है? नहीं बेटा, ये स्टिकी एंड्स बनाता है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया, है ना। चलो नेक्स्ट स्टेटमेंट है, इको आर आई का ई जो है वो किसके लिए स्टैंड करता है? एंटाबीमा के लिए स्टैंड करता है। नहीं बेटा, ई जो है वो किसके लिए स्टैंड करता है? इकोलाई में करता है। इकोलाई से हमने ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को आइसोलेट किया है, ठीक है।
फोर्थ स्टेटमेंट है कि phosphodiester bond between five dash G and A is digested by this enzyme. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डाइजेशन किसका हो रहा है, ये लिंक तो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से ही है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का ब्रेकेज हो रहा है, इसी वजह से ये आंसर क्या होगा, ये स्टेटमेंट जो होगा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि select the incorrect option with respect to cranial capacity. Cranial capacity के हिसाब से हमें बताना है। तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस में क्या होती है, 500 होती है, बिल्कुल सही है। होमो हैबिलिस में भी इतनी होती है, सही है। होमो इरेक्टस में भी सही है। होमो सेपियन सेपियंस में कितनी होती है, 1450 सीसी होता है। तो ये स्टेटमेंट गलत है। आंसर सीधा सीधा फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, आपको फैक्ट याद रखने हैं और अगर आपको फैक्ट याद हो गए तो ये 4 नंबर आपके हो गए। ठीक है, फोर्थ होगा इसका आंसर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। During the processing of pro insulin into mature insulin क्या होता है? जो ये प्रो इंसुलिन होता है, प्रो इंसुलिन जो होता है उसमें तीन होते हैं, ए बी सी पेप्टाइड की बनी होती है ये। ठीक है, जब इसका मैच्योरेशन होता है, ठीक है, जब ये मैच्योर होती है बेटा, तो क्या होता है वहाँ पे मैच्योर होने पे ये जो सी पॉलीपेप्टाइड है वो हट जाता है और ए और बी बचता है, जिसके बीच में क्या होता है, डाइसल्फाइड लिंकेज होता है, है ना। तो ये होता है। अब ये सी निकल जाता है, तो अब इसमें क्या है, आंसर हमें बताना है। C peptide chain is removed from pro insulin, ये बिल्कुल होता है, सही है। Disulphide bond are broken to form pro insulin, नहीं, ऐसा नहीं है कि प्रो इंसुलिन नहीं बन रहा है, प्रो इंसुलिन से इंसुलिन बन रहा है, तो ये स्टेटमेंट तो सरासर गलत हुई। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, नेक्स्ट स्टेटमेंट बोला B peptide chain is added to pro insulin, नहीं, प्रो इंसुलिन में ऐड कुछ नहीं हो रहा है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हुआ। A peptide chain is remove from pro insulin, नहीं, सी पेप्टाइड चेन हटाते हैं, आंसर सीधा सीधा आंसर है हमारा क्या, 1। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following pair is wrongly matched. हमें बताना है कौन सा पेयर रॉन्गली मैच्ड है। ब्रेड जो है वो किससे बनती है, सैक्रोमाइसिस से बनती है। सैक्रोमाइसिस को हम बेकर्स यीस्ट भी बोलते हैं, है ना बेटा, बेकर्स यीस्ट भी बोलते हैं। ठीक है, स्विस चीज़, स्विस चीज़ का दे दिया हुआ है क्या, पेनिसिलिन। स्विस चीज़ जो होता है वो पेनिसिलिन से नहीं बनता है, वो किससे बनता है, प्रोपियोनी बैक्टीरियम, प्रोपियोनियो बैक्टीरियम शर्मानाई, ठीक है, इससे बनता है। ठीक है, इससे बनता है, पेनिसिलिन से नहीं बनता है, तो ये तो गलत ही हो गया। थर्ड देखते हैं, रॉकर्ट चीज़ जो होती है वो फंगाई से नहीं बनती, वो पेनिसिलिन से बनती है, सॉरी फंगाई से बनती है, पेनिसिलिन होता है उसका, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। थर्ड है कर्ड, कर्ड किससे बनता है, लैक्टोबैसिलस से बनता है, तो ये स्टेटमेंट भी एकदम करेक्ट हो गई। तो आंसर क्या आएगा हमारा, सेकंड।
सेकेंड ऑप्शन है जो हमारा गलत है, ठीक है, सेकेंड ऑप्शन है जो हमारा गलत है, आंसर होगा टू। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Choose the incorrect statement with respect to AIDS. AIDS के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट गलत है वो बताना है, ठीक है। It is caused by AIDS जो होती है that is caused by what, H I V virus से होती है। ये क्या है, एक रेट्रोवायरस है, ठीक है। ये एनवेलप्ड होता है, ठीक है, एनवेलप्ड होता है, है ना। और इसके पास में क्या होता है, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए प्रेजेंट होता है, इसके पास सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए प्रेजेंट होता है। और इसके साथ में प्लस क्या प्रेजेंट होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के मॉलिक्यूल भी प्रेजेंट होते हैं, है ना। तो अब यहाँ पे क्या बोला गया है कि H I V is termed as retrovirus, सही बात है, and it has double stranded RNA in the genome. क्या उसके पास डबल स्टैंडर्ड आरएनए है? नहीं, उसके पास सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो गलत हो गई। आगे के स्टेटमेंट देखते हैं। Latent phase of the disease can last up to six months, हाँ फ्यू मंथ्स लिखा हुआ है, एंड फाइव टू टेन ईयर्स। वो कभी भी लेटेंट फेज में जा सकता है, फिर बाद में अपना इफेक्ट दिखा सकता है। तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। नेक्स्ट स्टेटमेंट हमारी क्या दी हुई है कि macrophages are the factories for H I V multiplication multiplication in the body. H I V का मल्टीप्लिकेशन के लिए मैक्रोफेजेस जो होते हैं वो एक फैक्ट्री की तरह काम करते हैं, जो उसका वायरल आरएनए बनाते हैं, उसकी वो मैकेनिज्म को यूज़ कर कर अपना वायरल आरएनए बनाती है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। It is not a congenital disease. Congenital disease का मतलब क्या है, जो बर्थ से होती है किसी को, तो क्या ये बर्थ से होती है? नहीं, it is not a congenital disease, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या होगा, वन। सबसे करेक्ट आंसर होगा हमारा वन। हम्म, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the opioids like morphine is derived from. और मॉर्फिन को कहाँ से डिराइव किया जाता है? सिंपल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है बेटा। लेटेक्स ऑफ पेपावर सोमनीफेरम से हम जो है वो ओपियोइड को डिराइव करते हैं। तो आंसर हो जाएगा क्या, वन, ठीक है। कैनबिस से कैनाबिनॉइड होता है, ठीक है, तो यहाँ से कोकेन होता है, तो मॉर्फिन का तो जो है पेपावर सोमनीफेरम से ही होता है, ठीक है। तो हो जाएगा first answer. Next question, seminal plasma is rich in source of fructose for sperms, ठीक है। जो फ्रक्टोज होता है वो सीमेन में प्रेजेंट होता है, ठीक है, सेमाइनल फ्लूइड्स में प्रेजेंट होता है। Fructose is release into seminal plasma mainly by, कौन करता है रिलीज? सेमाइनल वेसिकल बेटा। सेमाइनल वेसिकल जो है वो ये रिलीज करता है फ्रक्टोज को, जो कि ज़रूरी है किसके लिए, न्यूट्रिशन के लिए, स्पर्म के न्यूट्रिशन के लिए। कुछ कैल्शियम, कुछ आयंस भी इसको रिलीज करता है। तो आंसर होगा हमारा क्या, वन। सिंपल क्वेश्चन था, फटाफट हम इसको सॉल्व कर पाए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Which one for majority of baculovirus use as a biocontrol agent, ठीक है। बैकुलोवायरस का कौन सा वाला स्ट्रेन हम यूज करते हैं सबसे ज़्यादा?
न्यूक्लियो पॉलीहेड्रो वायरस, ठीक है, ये क्या है? ये स्पीशीज स्पेसिफिक होता है, स्पीशीज स्पेसिफिक होता है, स्पेसिफिक होता है। ये क्या होता है? स्पीशीज स्पेसिफिक होता है। ये क्या करता है कि जो स्पीशीज को अटैक करना उसी को करता है और जो other, other are not affected. इसका इफेक्ट बहुत नैरो स्पेक्ट्रम पे होता है। तो अब क्या दिया हुआ ऑप्शन हमारे पास? They have shown to have negative impact on non targeted insects like cotton boll worm. तो non targeted, non targeted insect को तो वो मार ही नहीं रहा है ना, वो तो सिर्फ टारगेटेड इंसेक्ट को मारा है, तो नेगेटिव इम्पैक्ट तो होगा नहीं। तो ये ऑप्शन तो हमारा क्या हुआ, गलत हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है? These are excellent candidates for narrow spectrum herbicidal application. नहीं, ये किसके लिए इम्पोर्टेंट, ये किसके लिए एक्सीलेंट कैंडिडेट है कि narrow spectrum insecticidal application, simple, ठीक है। इंसेक्टिसाइडल एप्लीकेशन के लिए ये बहुत इफेक्टिव है, तो ये स्टेटमेंट भी हो गई गलत। नेक्स्ट है beneficial insects are being conserved, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि बेनिफिशियल इंसेक्ट को ये नहीं मार रहा है, जो टारगेट ही नहीं है, नॉन मतलब बेनिफिशियल का मतलब जो फ़ायदा तो कर रहे हैं बट वो टारगेट भी नहीं है, ठीक है। तो ये वहाँ पे कर रहा है, तो ये हमें प्रोबेबल सही लग रहा है स्टेटमेंट। नेक्स्ट देखते हैं, they are not species specific. अब ये बताइए ये स्पीशीज स्पेसिफिक होते हैं? बिल्कुल, ये स्पीशीज स्पेसिफिक बिल्कुल होते हैं। यहाँ पे स्पीशीज स्पेसिफिक बिल्कुल प्रेडेटर को मारते हैं ये, and are unstable to harm and are unavailable to harm, harm the useful insect, ठीक है। They are not species specific predator को नहीं मारते हैं ये, they are not species specific predator नहीं, पर ये स्पीशीज स्पेसिफिक प्रेडेटर बिल्कुल होते हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी, ये स्टेटमेंट गलत हुई। आंसर हमारे लिए मोस्ट करेक्ट आंसर हमें ढूंढना है, तो हमारे लिए जो मोस्ट करेक्ट आंसर है वही सही आंसर होगा। तो ये क्या कर रहा है, ये दूसरों को नहीं मारा, तो ये बेनिफिशियल को तो बचा के रख रहा है ना, तो ये आंसर हमारे लिए क्या करेक्ट होगा, थर्ड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Which of the following is not a use of genetic modification in transgenic plant? कौन सा है जो यूज नहीं है किसके लिए, genetic modification in transgenic plant, ठीक है। Making crop more sensitive to abiotic stress. हम जेनेटिक इंजीनियरिंग कर क्यों रहे हैं? ताकि हम प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकें, है ना। हम क्यों कर रहे हैं? ताकि हमारी प्रोडक्टिविटी जो है वो इंक्रीज़ हो, ठीक है, उसका प्रोटेक्शन करने के लिए लॉन्ग लास्टिंग हो, शेल्फ लाइफ इंक्रीज़ करे, तो वो अलग-अलग पैरामीटर्स पे हम क्रॉप्स को ग्रो कर रहे हैं जो हमारे कंजप्शन के लिए और स्टोरेज के लिए सही रहे और उनका ग्रोथ होता रहे, तो हमें कभी उसकी शॉर्टेज ना हो, है ना, बेसिकली ह्यूमन वेलफेयर के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इसे एबायोटिक स्ट्रेस के लिए और सेंसिटिव कर देंगे तो क्या होगा कि कोई भी थोड़ा बहुत स्ट्रेस हुआ तो वो उसे झेल नहीं पाएगा और वो ख़राब हो जाएगा। तो इन टर्न क्या होगा, एबायोटिक स्ट्रेस से, स्ट्रेस से क्या होगा, जो क्रॉप की ग्रोथ होगी वो हैम्पर होगी, और उससे क्या होगा, क्रॉप की जब ग्रोथ हैम्पर हो रही है उससे क्या फ़र्क पड़ेगा कि प्लांट नहीं ग्रो करेगा, प्लांट नहीं ग्रो करेगा तो हमारे पास फूड की जो अवेलेबिलिटी है वो डिक्रीज हो जाएगी। तो ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने का जो मेन मोटिव था वही फुलफिल नहीं हो पा रहा है। तो फर्स्ट जो स्टेटमेंट होगा कौन सा करेक्ट होगा, फर्स्ट स्टेटमेंट ही करेक्ट होगा, ठीक है, क्योंकि बाकी सारी जो चीज़ें जैसे हमने रेजिलेंस बढ़ा दिया बाय केमिकल पेस्टिसाइड, कि हम केमिकल पेस्टिसाइड पर रिलायंस कम कर दें, उसके लिए कैसे करा बीटी प्लांट बनाए हमने, ठीक है, जो इंसेक्टिसाइडल है, है ना, फिर हम या तो इसका इन्हांस कर दें न्यूट्रिशनल वैल्यू, तो वो भी सही है, वो भी हम ट्रांसजेनिक प्लांट से कर पा रहे हैं। फोर्थ स्टेटमेंट है कि increased efficiency of mineral usage by plant, कि हम इसकी इंक्रीज़ कर दें एफिशिएंसी को, कि वो मिनरल को और अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब कर सके और यूज़ कर सके। तो यहाँ पे ये भी सही है कि ट्रांसजेनिक प्लांट से हम फ़ायदे की करेंगे, क्यों हम उसमें चाहेंगे कि हमारा नुकसान हो, है ना। First answer will be correct. <clears throat> Next question है, tobacco consumption is known to stimulate secretion of adrenaline and noradrenaline. The component causing this could be, क्या कंपोनेंट है जो ये कॉज कर रहे हैं? टबैको में क्या प्रेजेंट होता है? टबैको के अंदर प्रेजेंट होता है निकोटीन। निकोटीन क्या है? एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट है। ये जो निकोटीन होता है यही तो ब्लड में जाके एक हाई को फील कराता है लोगों को, तभी तो लोग स्मोकिंग के लिए एडिक्टेड हैं, एडिक्टिव होता है, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा हमारा, क्या? निकोटीन। यही तो जाके रिलीज करने को बोलेगा एड्रेनलिन और एड्रेनलिन को, ताकि उससे क्या होगा हमारा, हमें एक यूफोरिया वाली फीलिंग आती है, है ना। तो ये क्या होता है, ये एडिक्टिव होता है निकोटीन। तो आंसर क्या आएगा, वन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, BT toxin produced by bacillus bacteria does not kill bacillus itself because, क्या ये कहना चाह रहा है कि अगर हमारा कोई एंडोटॉक्सिन है, ये जो बैसिलस प्लांट है, sorry battle bacil sorry bacillus bacteria है, ठीक है, बैसिलस बैक्टीरिया है, वो क्या है, इसके अंदर बन रहा है एक एंडोटॉक्सिन जो कि क्या है, बीटी टॉक्सिन। अब ये प्रोटॉक्सिन के फॉर्म में बना रहता है, तो मतलब ये क्या है, वो टॉक्सिक नहीं है। अब वो क्यों नहीं है उसका हमें आंसर बताना है, ठीक है। The toxin is produced only after the entry of bacillus into host after induction from host protein. तो क्या ये इसका समझ आया आपको कि तो टॉक्सिन प्रोड्यूस होता है कब, एंट्री होती है जब बैसिलस की होस्ट के अंदर में, और वहाँ पे इंडक्शन होता है इस प्रोटीन के बनने का। तो ऐसा तो कुछ नहीं है, बनता है। Toxin exist in inactive protoxin in the bacillus cell. तो ये थोड़ा सेंसिबल ऑप्शन लग रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, activation of toxic requires acidic pH in which is not available in the host, ठीक है। तो ये जो एसिडिक पीएच होता है ये कहाँ प्रेजेंट होता है, इसको एसिडिक पीएच चाहिए ही नहीं, इसको चाहिए क्या, एल्कलाइन पीएच या बेसिक पीएच चाहिए, एल्कलाइन पीएच चाहिए, जो कहाँ प्रेजेंट है, कैटरपिलर की गट में प्रेजेंट है, जहाँ पे जाके ये प्रोटॉक्सिन से टॉक्सिन बन जाता है, है ना, एल्कलाइन मीडियम में बनता है ये। तो ये स्टेटमेंट भी गलत। Next, the the toxin is exotoxin, बाहर बनता है, is not stored in bacillus cell, ये बिल्कुल गलत है, ये सेल के अंदर ही स्टोर्ड रहता है। तो आंसर क्या करेक्ट होगा हमारा, आंसर करेक्ट होगा थर्ड, सॉरी करेक्ट होगा सेकेंड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम। चूज दी इनकरेक्ट स्टेटमेंट, हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। क्या इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है with respect to mammary gland and lactation, ठीक है। तो mammary gland has 15 to 20 mammary lobes, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट है estrogen causes deposition of fat in the mammary gland, ये भी सही है, एस्ट्रोजन जो होता है वो स्टोरेज में हेल्प करता है, ठीक है। थर्ड क्या है, progesterone causes secretion of milk in mammary duct. क्या प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रीशन ऑफ मिल्क करता है मेमोरी डक्ट में? नहीं, ये कौन करता है, प्रोलैक्टिन करता है, ठीक है, प्रोलैक्टिन करता है। और यहाँ पे क्या होता है, ये प्रोलैक्टिन हेल्प करता है, तो प्रोजेस्ट्रॉन नहीं कर रहा है। प्रोजेस्ट्रॉन क्या करता है, नए एल्वियोलाई बने मेमोरी ग्लैंड में, ताकि वो क्या करे, स्टोरेज के लिए रेडी हो सके जब प्रोला-, प्रोलैक्टिन जो है वो कॉज करे सिक्रीशन को मिल्क में, ठीक है। Oxytocin causes ejection of milk, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो आंसर जो इनकरेक्ट के लिए पूछा गया है, तो करेक्ट इनकरेक्ट कौन सा स्टेटमेंट हुआ हमारा, थर्ड स्टेटमेंट। आंसर इनकरेक्ट होगा थर्ड स्टेटमेंट। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, first restriction endonuclease enzyme that was isolated includes, कौन सा था फर्स्ट, हाइन हिंटू, हिंटू था जो फर्स्ट एंडोन्यूक्लियस था जिसको आइसोलेट किया गया था। ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is correct regarding AIDS. Causative agent क्या है उसका, H I V. H I V क्या है बेटा, एच आई वी जो है एक रेट्रोवायरस होता है, है ना, रेट्रोवायरस है ये एच आई वी। अब इसमें क्या पॉइंट्स दिए हुए हैं वो हमको देखना है। H I V is an enveloped virus, बिल्कुल इसका एनवेलप होता है, बाहर कवरिंग होती है, ठीक है। Contains one molecule of single standard R N A genome.
Are single stranded RNA ज़रूर होता है इसमें, पर वन मॉलिक्यूल नहीं होता है, वहाँ आइडेंटिकल टू होते हैं, ident contains two identical molecules of single stranded RNA and two molecule of reverse transcriptase, जो आगे इसके वायरल आरएनए को वायरल डीएनए बनाएगा और उसको फिर इनकॉर्पोरेट करने में होस्ट सेल में हेल्प करेगा, होस्ट सेल के डीएनए में इनकॉर्पोरेट करने के लिए। तो आंसर क्या करेक्ट होगा हमारा? सेकंड, कि सारे कैरेक्टरिस्टिक तो सही है, एचआईवी सिंगल स्ट्रैंडेड होता है पर वहाँ पे टू आइडेंटिकल पेयर प्रेजेंट होते हैं, तो आंसर होगा टू। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, according to 2001 census population growth rate of India. ये NCERT में एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है बेटा, ये आपको याद रखना है। 1.64% था, 1.64% था, इसका मतलब क्या होगा, ये लेस देन 2% होना चाहिए, तो आंसर क्या आएगा हमारा? सेकंड। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Natural method of contraception among which is following, मतलब इनमें से बताना है कौन सा मेथड जो है वो नेचुरल मेथड है। ठीक है, नेचुरल मेथड का मतलब क्या हुआ कि कोई बाहर से चीज़ या कोई बाहर से डिवाइस, बाहर से कोई आ, अब इंस्ट्रूमेंट, कुछ भी चीज़ जो है वो इसमें मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन में पार्ट नहीं ले रही है, कि हमने बाहर का कोई एक्सटर्नल इंटरवेंशन नहीं है, नेचुरल ह्यूमन बींग्स में कैसे आप कॉन्ट्रासेप्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे vasectomy medical surgery surgical procedure होता है जहाँ पे हम स्निप कर देते हैं किसको, वास डिफरेंस को, है ना। तो इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि हमारे स्पर्म का ट्रांसपोर्ट ब्लॉक हो जाता है, है ना। यहाँ पे भी क्या होता है, सर्विकल सर्वाइकल कैप में भी क्या करते हैं हम, ये सर्विक्स के ब्लॉक कर देता है। ठीक है, तो इससे क्या होता है, स्पर्म यूट्रस में नहीं जा पाता, एंट्री बैन होती है। आईयूडीज, आईयूडीज क्या करती हैं कि अगर यूट्रस में पहुंच भी गया स्पर्म तो वहाँ पे फैगोसाइटोसिस कर देती है, सप्रेस कर देती है मोबिलिटी, तो वो हॉस्पिटल इन हॉस्पिटल बन जाता है यूट्रस। ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। कॉइटस इंटरप्टस, कॉइटस इंटरप्टस क्या होता है कि यहाँ पे <clears throat> विड्रॉल करते हैं तो इजैकुलेशन जो होता है, इजैकुलेशन जो होगा वो बॉडी से बाहर होगा, फीमेल बॉडी से बाहर होगा, ठीक है, आउटसाइड। तो यहाँ पे क्या होगा कि आप इंटरप्ट करते रहे तो इजैकुलेशन जब बाहर होगा तो स्पर्म पहुँच ही नहीं सकता अंदर आगे फर्टिलाइजेशन के लिए। ठीक है, तो आपका आंसर क्या, फोर्थ। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, analogous organ are represented by. Analogous organ का मतलब क्या हुआ कि इसकी एनाटमी जो है वो भले ही डिफरेंट हो, ठीक है, एनाटमी डिफरेंट हो, पर फंक्शन जो होगा, फंक्शन जो प्ले कर रहा होगा वो सेम होगा। ठीक है, ये एग्जाम्पल NCERT में दिया हुआ है, आप आराम से बता सकते हैं आंसर क्या होगा इसका, flipper of penguin and dolphin. ठीक है, अलग अलग क्लास से आते हैं, जैसे ये एवीज है, ये मैमल है, इनकी एनाटमी अलग है बट फंक्शन क्या है, स्विमिंग में दोनों हेल्प कर रहे हैं, स्विमिंग में दोनों का रोल है फ्लिपर का, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, फोर्थ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, recombinant colonies in insertional inactivation are differentiated on the basis of. Differentiated किसके बेसिस पे होता है? देखो यहाँ पे क्या होता है, हम ऐड कर देते हैं हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट को टू आ, अ, मार्कर के अंदर, ठीक है, हमारे रिकॉम्बिनेशन के जो मार्कर है उसके अंदर डाल देते हैं। जैसे हमने क्या करा, एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज के अंदर हम डाल देते हैं, तो क्या होता है, ये एंजाइम डिसरप्ट हो जाता है। अगर एंजाइम डिसरप्ट हो गया तो वहाँ पर नो कलर कॉलोनी आएगी, और अगर डिस्टर्ब नहीं हुआ तो क्या होगा, ब्लू कलर कॉलोनी आएगी। तो मतलब अगर रिकॉम्बिनेशन हो गया तो कोई कलर नहीं होगा, और अगर रिकॉम्बिनेशन नहीं हुआ, नो रिकॉम्बिनेशन, नॉन रिकॉम्बिनेंट जो होंगे, वो नॉन रिकॉम्बिनेंट कैसे होंगे बेटा, नॉन रिकॉम्बिनेंट में ब्लू कलर आएगा। तो आंसर क्या होना चाहिए, production of no colour. Answer होगा हमारा क्या, सेकंड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Theory of spontaneous generation attempts to explain the origin of. ये जो स्पॉन्टेनियस जनरेशन की जो थ्योरी थी वो किसको एक्सप्लेन करती है, वो एक्सप्लेन करती है किसको, लाइफ ऑन अर्थ। उन्होंने ये अटेम्प्ट करा बोलना कि डेड डिकेइंग मैटर से लाइफ बनी है, ठीक है, ये इन्होंने बोला कि स्पॉन्टेनियसली जनरेट हो गए हैं। तो आंसर आएगा हमारा क्या, सेकेंड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the odd one with respect to auto immune disease. Auto immune disease के रिस्पेक्ट में हमें बताना है कि कौन सा ऑड है इसमें बीमारी, ठीक है। मायस्थीनिया ग्रेविस, ये क्या होता है, यहाँ पे न्यूरो मस्क्यूलर जंक्शन पे को ख़राब करने लगता है क्या, अपना immune system. Auto immune sensitive हो जाता है तो वो वहाँ पे उसको ख़राब करता है, इससे मसल वीकनेस आती है, एक्शन का ट्रां-, जो एक्शन पोटेंशियल है उसका ट्रांसपोर्ट में दिक्कत होती है, क्योंकि यहाँ मस्कुलर वीकनेस इसलिए आई है कि न्यूरो मस्कुलर जंक्शंस ख़राब होने लगते हैं, ठीक है। रियोमेटिक अर्थराइटिस, अर्थराइटिस वहाँ पे भी इन्फ्लेमेशन कर देता है वो, उसको अपनी ही इम्यून सेल्स अपने ही, अ, जॉइंट्स में इन्फ्लेमेशन कर देंगे, ठीक है, वहाँ पे, इसलिए आर्थराइटिस हो जाता है। तो ये भी ऑटो इम्यून डिसीज़ है। अल्जाइमर, अल्जाइमर क्या है, एक न्यूरो डीजेनरेटिव डिसीज़ है। न्यूरो डीजेनरेटिव डिसीज से क्यों बोला गया है कि ये क्या करता है, वहाँ पर कुछ अक्यूमुलेट होने लगता है ब्रेन में, जो क्या करता है, डिग्रेड कर देता है न्यूरल कनेक्शंस को। तो ये जो बीमारी है ये this is in caused by our immune system, ये इम्यून सिस्टम से रिलेटेड नहीं है, ये इम्यून सिस्टम से रिलेटेड नहीं है। तो आंसर हमारा क्या आएगा, third, Alzheimer disease. Alzheimer disease जो होती है that is not caused by our auto immune system, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा हमारा, थर्ड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, मैच द फॉलोइंग करना है, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, जिफ्ट। जिफ्ट का मतलब क्या हुआ, जाइगोट का ट्रांसफ़र होगा इंट्राफेलोपियन ट्यूब में, ठीक है, जाइगोट का ट्रांसफ़र होगा इंट्राफेलोपियन ट्यूब में। तो आंसर क्या आना चाहिए यहाँ पे? हम्म, ये early embryo up to 8 blastomere is transferred into fallopian tube. Fallopian tube में डालेंगे क्योंकि जिफ्ट लिखा हुआ है, तो ए का आंसर तो आएगा 2, ए का आंसर होगा 2, ए का 2, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। I U T intra uterine transfer, इन सीधा यूट्रस के अंदर ट्रांसफर हो रहा है, तो यहाँ क्या होगा? Embryo with more than 8 blastomere is transferred into uterus, uterus के अंदर ये ट्रांसफर होगा। तो इस सेकंड का आंसर क्या आएगा? बी का 3, ठीक है, बी का 3 होगा। थर्ड दिया हुआ है क्या? गिफ्ट, गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, ठीक है, तो गैमीट का इंट्राफेलोपियन में ट्रांसफर होगा, तो क्या होगा यहाँ पे हम गैमीट को ट्रांसफर करेंगे। फर्स्ट कि हम ट्रांसफर करेंगे ओवम और स्पर्म को into oviduct of infertile female, तो हम वहाँ पे देंगे और वहाँ पे नेचुरल चांस देंगे फर्टिलाइजेशन का। तो बी सी का आंसर होगा 1, ठीक है। अब उसके बाद में बचता है क्या हमारा लास्ट इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, ठीक है। तो यहाँ स्पर्म को हम डायरेक्टली इंजेक्ट कर देते हैं ओवम के अंदर, ठीक है। तो आंसर इसका क्या होगा? डी का फोर्थ आंसर हो गया हमारा क्या? 1, 1 होगा हमारा आंसर, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Agrobacterium tumefaciens delivers a piece of DNA into dicot plant. The piece of DNA is called. जो piece of DNA transfer करता है उसे क्या कहते हैं? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसको कहते हैं क्या? टीडीएनए, ठीक है, टीआई प्लाज्मिड से वो ट्रांसफर करता है, ठीक है। चलो तो आंसर क्या होगा इसका? 2। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Retroviruses in animal including human are able to change normal cell. Normal cell को ये क्या बना देता है? नॉर्मल सेल को ये बना देता है कैंसेरियस सेल, ठीक है, कैंसरस सेल बना देता है, ठीक है। ये वायरस के अंदर एक प्रॉपर्टी होती है जिसके अंदर वो अगर ह्यूमन में इन्फेक्ट करेगा कोई सेल को, उसे कैंसेरियस सेल बन, कैंसरस सेल बना देगा और उसमें वहाँ कैंसर हो जाएगा, राइट। तो इसको हम डी डिसार्म करके किसके लिए यूज़ करते हैं? जीन ट्रांसफ़र के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आंसर होगा हमारा क्या? 2। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ring worm is. Ring worm क्या है? रिंग वर्म एक फंगल डिसीज है बेटा, ये सारे फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। जो रिंग, रिंग वर्म डिसीज है वो एक फंगल डिसीज है। तो आंसर क्या आएगा हमारा? 2। जिस किससे होती है ये? डर्माटोफाइट से, ठीक है, ये इस फंगाई से होती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the test use to diagnose, diagnosis और use for diagnosis of typhoid fever is. Typhoid fever का डायग्नोसिस के लिए हम क्या यूज करते हैं? वाइडल टेस्ट होता है। क्या होता है? वाइडल टेस्ट होता है जो हम यूज़ करते हैं किसको डिटेक्ट करने के लिए? टाइफॉइड को डिटेक्ट करने के लिए, ठीक है। आंसर क्या आएगा हमारा? फोर्थ, ठीक है, टाइफॉइड इससे डिटेक्ट होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a contraceptive device which also provides protection against sexually transmitted diseases, ठीक है। तो हमें बताना है कि कौन सा डिवाइस होगा जो कि यूज जो प्रोटेक्ट करेगा किससे? एसटीडीज से, ठीक है। तो पहला चीज़ है क्या, फर्स्ट इज कॉन्डम। कॉन्डम क्या है? कॉन्डम विल प्रिवेंट कि कोई ट्रांसफ़र ऑफ फ्लूइड ना हो, है ना। कॉन्डम से, कॉन्डम से प्रोटेक्शन होगी मेल पार्ट की भी और फीमेल पार्ट की भी, और कोई ट्रांसफ़र ऑफ फ्लूइड्स नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, फर्स्ट फर्स्ट आंसर ही करेक्ट होगा। और भी ऑप्शंस हम देख लेते हैं, ठीक है। एल एन जी ट्वेंटी और कॉपर टी क्या है, ये आई यू डीज़ हैं। इसका मतलब क्या है, वहाँ पर कोई बैरियर नहीं है टू प्रिवेंट फ्लूइड ट्रांसफ़र को। तो यहाँ पर क्या होगा कि ये यूट्रिन डिवाइस तो है, बट ये ये क्या काम करेगा, ये कॉन्ट्रासेप्शन कैसे करेगा, ये कॉन्ट्रासेप्शन क्या करेगा कि ये <clears throat> स्पर्म्स जो हैं उसको मार देगा, ठीक है, उसकी मोटिलिटी डिक्रीज कर देगा, ठीक है, या उसकी फर्टिलाइजेशन पावर को डिक्रीज कर देगा, ठीक है, फर्टिलाइजेशन को डिक्रीज कर देगा, या फिर उसका फेगोसाइटोसिस कर लेगा। तो यहाँ पे बट एक्सचेंज ऑफ फ्लूइड तो हुआ ना यहाँ पे। अब सर्वाइकल कैप्स, ठीक है, सर्विकल कैप क्या होता है, सर्विकल कैप क्या करेगा कि ये सिर्फ एक ब्लॉकेज की तरह काम करेगा, but there is a skin contact ना, स्किन कॉन्टैक्ट तो होगा, स्किन कॉन्टैक्ट होने से ही तो ट्रांसफर हो रहा है। तो यहाँ पर आंसर करेक्ट क्या होगा, वन। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे अब हम। Which one of the following diseases cause dry scaly lesion on skin, nails and scalp? ठीक है, तो ये किससे करता है, ये फंगल डिसीज से होता है, जिसको कहते हैं क्या, रिंग वर्म डिसीज। <clears throat> और ये किससे होती है, डर्मेटोफाइट से, डर्मेटोफाइट फंगाई ये, ये डिसीज करता है। ठीक है, चलो सॉरी, ये dermatophyte. Next question, which of the following step are catalyzed by Taq polymerase? Taq polymerase एक एंजाइम है जो किस में काम आता है, पीसीआर में काम आता है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में काम आता है। ठीक है, तो ये क्या करेगा, denaturation of template DNA. Denaturation हम किससे करते हैं, हाई टेम्परेचर से करते हैं, हाई टेम्परेचर। तो डीनेचुरेशन में तो इसका कोई रोल नहीं हुआ, तो ये स्टेटमेंट हटा दो। नेक्स्ट अब देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, annealing of primer to the template DNA. Annealing कैसे होती है, जैसे ही हम हाई डिग्री मतलब 95 डिग्री सेल्सियस से नीचे जब लेकर आते हैं 69 डिग्री सेल्सियस में, तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पे वो खुद ब खुद अनील कर लेंगे due to what, complementarity, complement करेगा ना वो, मेंटालिटी ऑफ जो हमने प्राइमर डाले हैं, प्राइमर कॉम्प्लीमेंट करके ही तो डालें ताकि वो हमारे टारगेटेड डीएनए पे जाके बाइंड करें। तो यहाँ पे, यहाँ पे भी डीएनए पॉलीमरेज का कोई रोल नहीं है, तो सेकंड ऑप्शन भी गलत है। Third, extension of primer and on the template DNA. Extension में काम करेगा ये कि पॉलीमरेज आगे एडिंग ऑफ डीएनए जो हमें जो एम्पलीफाई करना है वो सारे न्यूक्लियोटाइड को ऐड करता रहेगा, तो ये वहाँ काम करेगा। तो आंसर क्या होना चाहिए इसका, थर्ड। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the part cut and tied in male for sterilization, also name the procedure. उस प्रोसीजर को क्या कहते हैं और क्या पार्ट को कट किया जाता है जिससे हम स्टरलाइजेशन को पास अचीव कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, <clears throat> वास डिफरेंस को, ये जो वास डिफरेंस होता है, ठीक है, वास डिफरेंस को स्निप किया जाता है। क्या किया जाता है? स्निप किया जाता है। उससे क्या होता है? उससे ट्रांसपोर्ट ऑफ स्पर्म जो है वो ब्लॉक हो जाएगा, वो ट्रांसपोर्ट ही नहीं होगा, वही तो ट्रांसपोर्ट कर रहा है, टेस्टिस से बाहर ले जा, आगे ले जा रहा है उसको, ठीक है। और इसको, इस प्रोसीजर को क्या कहते हैं? वेसेक्टमी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? वेसेक्टमी। तो आंसर क्या आएगा हमारा करेक्ट? आंसर आएगा हमारा करेक्ट क्या? Second, vas deferens and vasectomy, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following should be chosen for best yield if one were to produce a recombinant DNA, recombinant protein in large amount? अगर हमें कोई, हमने डिजायर्ड रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन के लिए एक ऑर्गेनिज्म बनाया, अब हमें उसको देखना है कि वो सबसे ज़्यादा लार्ज अमाउंट में बनाए, तो हमको क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या प्रोसेस यूज़ करना चाहिए जिससे वो बन सके, ठीक है। तो वो बन स-, वो सब बनाने के लिए क्या होगा यहाँ पे <clears throat> देखो, अगर हम उसको लेबोरेटरी फ्लास्क में लार्जेस्ट कैपेसिटी में भी बनाएंगे तो अगर हमें recombinant protein with pure, pure मतलब उसमें कोई कंटामिनेशन नहीं होना चाहिए, प्योरिटी होनी चाहिए, तो वहाँ पे हमें क्या ज़रूरत है, वहाँ पे हम क्या करेंगे, उसके लिए हम कंटामिनेशन फ्री एरिया बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए हमने क्या पढ़ा था, हम क्या यूज़ करते हैं, बायो रिएक्टर्स यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें लार्ज क्वान्टिटी में, लार्जेस्ट भी कितना बड़ा ही वेसल होगा लैब में, है ना। तो ये स्टेटमेंट तो गलत है। नेक्स्ट देखेंगे स्टर्ड बायोरिएक्टर, ठीक है, स्टर्ड टैंक बायोरिएक्टर है विदाउट इनलेट्स एंड आउटलेट्स, कोई आउटलेट नहीं है और कोई इनलेट नहीं है, तो वो ग्रो कैसे करेगा, उसे क्या ऑक्सीजन चाहिए अगर, तो कैसे पहुंचेगी, ठीक है, अगर हम सप्लाई भी करें तो आउटलेट नहीं है तो बाहर कैसे निकालेंगे, तो ये भी गलत है स्टेटमेंट। नेक्स्ट है a continuous culture system. A continuous culture system का मतलब क्या होगा कि आप उसमें जैसे ही, जैसे ही हमारा, क्योंकि ग्लूकोज अगर हमने डाला तो हमारा बैक्टीरिया या जो भी हमारा रिकॉम्बिनेंट होस्ट होगा जिसके अंदर हम ग्रो करा रहे होंगे, तो वहाँ क्या होगा, एक पॉइंट के बाद जो न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिएंट्स है, वो तो डिप्लीट होंगे, तो वापस से हम उसे रिप्लेनिश कर सकते हैं ना, वापस से हम डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अगर कंटिन्यूअस सिस्टम है तो जैसे ही ख़त्म हो, हमें पता है कि इतने आवर्स में ख़त्म होगा तो वापस से हम डालेंगे, तो कंटिन्यूअस चेन ऑफ प्रोडक्शन चालू रहेगा। तो लार्जेस्ट अमाउंट में हमें जब रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन बनाना है तो हम सिर्फ यही मेथड यूज़ कर सकते हैं, कंटिन्यूअस कल्चर सिस्टम, जिसकी मदद से क्या होगा, लार्जेस्ट अमाउंट में हमें हमारा रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन मिलेगा। तो आंसर होगा क्या, थर्ड, ठीक है। चलो ये था आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। I hope आप सब बहुत अच्छा स्कोर कर पाए होंगे, और अगर नहीं स्कोर पर कर, कर पाए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने आप को चेक करें, आप कहाँ गलत कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करें, मेहनत करते रहें और इसी तरीके से पढ़ाई को जारी रखें, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट और थैंक यू, बाय।